हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम देखने जा रहे हैं responsive dynamic website using React version 19। तो बेस्ट पार्ट ये कि हमारा ये जो आज का React website है ये फ्यूचर प्रूफ website होने जा रहा है, क्योंकि हम वर्जन 19 के साथ काम करने वाले हैं, जो कि फिलहाल अभी रिलीज कैंडिडेट स्टेज पे है। And maybe like after six month वो एकदम स्टेबल भी हो जाएगा, तब तो ये सबसे बेस्ट प्रोजेक्ट होने वाला है। इस React प्रोजेक्ट पे गाइस हम React Router DOM क्या यूज़ करने वाले हैं to create a single page application, basically हमारा नेव बार के लिए। हम इसमें Axios का यूज़ करेंगे डेटा फेच करने के लिए, हम इसमें React आइकन यूज़ करेंगे आइकन्स को यूज़ करने के लिए। एंड द बेस्ट पार्ट, इसमें कुछ चीज़ें ऐसी है तीन चार जगहों पे जहाँ पे मैं आपको React 19 का जो फीचर है वो अप्लाई करके दिखाऊंगा, ये बताने के लिए कि भाई अब जहां पहले इतना लंबा 100-200 लाइन का कोड होता था, अब अब एक या दो लाइन में complete with the help of React version 19 का लेटेस्ट फीचर। कुछ नए हुक्स आपको सीखने मिलेंगे एंड बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो मेरे website पे मैं अभी आगे आपको दिखाऊंगा, जहां पे बेस्ट तरीका क्या है एक website को क्रिएट करने का, वो मैं आज आपको इसके साथ शेयर करने वाला हूं। तो बिलीव मी गाइस, इस वीडियो को आप देखिएगा एंड तक, बहुत मजा आएगा। इस वीडियो को एट द एंड में मैं फ्री में भी होस्ट करके बताऊंगा, लाइव होस्ट करके भी बताऊंगा। सोर्स कोड बिल्कुल फ्री है ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। बस गाइस एक बेस्ट टिप मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहूंगा, आप जब जब जो जो कोड मैं लिख रहा हूँ आप मेरे साथ फॉलो कीजिए, लगे तो पॉज करके आप खुद से भी उसको और एक्स्ट्रा कुछ चीज़ें ऐड कर सकते हो, लेकिन डायरेक्टली कॉपी पेस्ट मत करना, क्योंकि इससे आपको कुछ सीखने मिलेगा नहीं एंड लाइक लाइफ टाइम आप फिर आप वो कॉपी पेस्ट वाली दुनिया में फंसते रह जाओगे। दैट्स वाई गाइस मुझे सिर्फ अपनी लाइफ के तीन घंटे दीजिए। तीन घंटे में मैं आज आपको फ्रॉम स्क्रैच सब कुछ बताऊंगा कि कैसे ये जो ऑसम website है आप इसको क्रिएट कर सकते हो। ऑलराइट गाइस, तो अब हम बिना किसी देरी के अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं। ऑलराइट गाइस, तो फाइनली अब हमारा जो फाइनल प्रोजेक्ट है उसका टूर मैं आपको कराता हूँ। बिलीव में आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। तो आप देख सकते हो गाइस, सबसे पहले हमारा जो ये पार्ट है ये कुछ इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है। This is our home page and believe me मैंने पूरी कोशिश की है throughout this page, I mean throughout this website React 19 app basically React के जितने भी फंक्शनैलिटी उसको मैं आपको दिखा सकूँ, रेदर देन सी एस एस में स्टाइलिंग कैसे करना है, website को और ऑसम कैसे बनाना है। हालांकि ये ऑसम है बट हमारी पूरी फोकस रहेगी कि React की best practices की मदद से ये जो website है इसको हम कैसे क्रिएट कर सके। बहुत कुछ है, ठीक है। तो आ, सबसे पहले तो गाइस आप यहाँ पे देख ही सकते हो and that is we have our header part, ठीक है। इस हेडर में हम क्या यूज़ करने वाले, React Router DOM, जो कि लेटेस्ट है अभी एकदम, ठीक है। Then we have our hero section guys, यहाँ पे आप देख सकते हो we have our hero section जो कि प्यारा सा रख रहा है। एंड मैंने बिलीव भी मैंने जस्ट अपने मन से जो मुझे सही लगा वो मैंने किया एंड best practices मैं आपको बताऊंगा। And then guys we have this particular, here are the interesting facts we are proud of. Basically हम ये पूरा देखो ना, world at least, it's all about the world. हमारे बेसिकली इस अर्थ में कितने कंट्रीज है, उसमें क्या स्पेशलिटी है, क्या uh, मतलब फैक्ट्स क्या इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, तो वो सब मैंने यहाँ पे रखा है। जैसे वर्ल्ड का हो गया, नेपाल का हो गया, इजिप्ट का दिखा रहा है, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया, चाइना, फ्रांस, पता नहीं इस तरीके से दिखा रहा है, ठीक है। मुझे जो मिला वो मैंने ऐड की, डोंट वरी। बट ब्यूटी ये है ना कि ये जो पीस ऑफ कोड आपको दिख रहा है अभी फिलहाल, ये जो भी इस तरीके से आपको जो दिख रहा है ये, बिलीव मी, अगर हम नॉर्मल तरीके से करते तो ये जो पर्टिकुलर पीस ऑफ कोड आपको दिखाई दे रहा है, इसको करने के लिए हम एक बार पूरा का पूरा कोड लिखते, राइट। हमें पूरा एक कोड लिखते, लेट से दस लाइन का हमने कोड लिखा इसको पाने के लिए। वहीं अब ये जो सेकंड वाला जो डब्बा है अपना, ये जो सेकंड डीव है, हम सबको मालूम है कि अगर हम H T M L and C S S या इवन अगर बूटस्ट्रैप भी हम यूज़ करते तो ये सेकंड डब्बे के लिए भी मुझे उतना ही दस लाइन लिखना पड़ता, सिर्फ हम यहाँ पे उनकी जो वैल्यू है उसको चेंज करते। एंड then ये जो थर्ड वाला है, थर्ड वाले के लिए भी सेम मुझे वापस वो लाइन लिखना पड़ता उतने ही बार, एंड खाली डेटा हम जो उसको चेंज करते। तो मतलब एक सेम पीस ऑफ कोड में जस्ट हमारी वैल्यू चेंज हो रही है, लेकिन फिर भी मुझे एक दो बार टोटल यहाँ पे जितने भी सभी एक डिप, दो डिप, तीसरा डिप, चौथा डिप, पांचवा डिप लिखना पड़ता। बट मैं आपको बेस्ट तरीका बताऊंगा इन React कि कैसे आप बस एक बार सिर्फ गाइस आपको एक डिप बनाना है एंड ये सारे के सारे अपने आप आ जाएंगे। मैं आपको पूरा तरीका बताऊंगा रियल एपीआई के थ्रू कैसे आप ये सब कर सकते हो, ठीक है। एपीआई ने अपना खुद का डेटा भी बताऊंगा। एंड हाँ, ये जो पार्ट आपको दिख रहा है बॉटम पे, ये जो पार्ट है, इसमें भी हम एपीआई अपना खुद का जेसन फाइल यूज़ करें। तो मैंने पूरी कोशिश की आपको ये दिखाना, क्योंकि अगर आप इसको भी अगर एकदम ध्यान से देखोगे, ये वाला जो पर्टिकुलर पोर्शन है यहाँ पे भी, तो ये अगर जो पार्ट है एंड ये जो पार्ट है, बोथ आर सेम, इनका स्टाइलिंग सेम है, इनमें डीप सेम है, सिर्फ डिफरेंट है तो एक चीज़ की इनमें हाँ आइकन डिफरेंट है एंड इनकी वैल्यू डिफरेंट है। बाकी जो भी डीप, उसका हेडिंग, उसका आइकन का जो हम, हम पेरेंट एलिमेंट लेने वाले हैं, हमारे जो डिटेल्स है उनको एक को राइट एक को लेफ्ट करने के लिए जो भी है वो सब तो सेम होने वाले। तो क्यों मैं बार बार सेम पीस ऑफ कोड को रिपीट करूँ? Do not repeat yourself वाला जो फंडा है, मैं आपको पूरा कंपोनेंट की मदद से बताऊंगा। एंड एकदम बॉटम पे वी हैव दिस, आप देख सकते हो, uh, एकदम बॉटम पे बेसिकली आप नैप बार भी कह सकते हो, बट फुटर का नैप बार जिसमें home, social, source code, contact. तो बताना चाहूँगा सब कुछ फ्री है। सोर्स कोड अगर पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो कि गाइस फिलहाल जो ये वीडियो है, ये, ये पूरा website, इसका सोर्स कोड बिल्कुल फ्री है। If you want my entire YouTube video source code then guys उसके लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ टू फोर्टी नाइन रुपीज़ रखा है। आप, आप बिलीव करोगे कि लाइक सिर्फ टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में सारे के सारे सोर्स कोड, पूरा A to Z H T M L, C S S, Bootstrap, React, MERN stack, Node, Express, P H P, MySQL भरे पड़े और भी होंगे बहुत, तो वो सब कुछ सिर्फ टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में, जस्ट बिकॉज यूट्यूब से मिल कुछ नहीं रहा है, टू बी वेरी फ्रैंक, तो मैं आपके भरोसे बैठा हूँ। तो अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो देन गाइस दिस इज़ द वे आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं एंड उसके बदले मैं भी अपना प्यार एंड देन आप ये सब कुछ आपके साथ शेयर कर ही रहा हूँ। विन विन सिचुएशन है। एंड इसका जो सोर्स कोड होगा वो मैं बिल्कुल फ्री में गिटहब का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में शेयर कर दूंगा। ऑलराइट, होम पेज हो गया। अब मैं अगर अबाउट पेज पे आता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो अबाउट पेज सेम वही है जो मैंने होम पेज पे यहाँ पे रखा है। इट मीन्स कि हम सेम कंपोनेंट को कहीं पे भी रेंडर कर सकते हैं। एंड द ब्यूटी ये है, इतना सब कुछ एंड अबाउट पेज में इतना सब कुछ पाने के लिए मैं सिर्फ एक कंपोनेंट क्रिएट करूंगा एंड खाली मुश्किल से 10 लाइन का कोड है। ये सब कुछ मेरा 10 लाइन के कोड से मुझे ये सब कुछ मिलने वाला है। उस एपीआई में मैं 100 भी डाल दूंगा तब भी मेरा वो सिर्फ 10 लाइन का ही कोड रहेगा। तो ब्यूटी ये है, ठीक है। एंड कंट्री वाले पेज पे जाने से पहले कॉन्टैक्ट पे मैं जाना चाहूंगा। सो now guys हमारा ये जो कॉन्टैक्ट है ये बहुत ही ऑसम होने वाला है because in React 19 we have something called action attribute या एक्शन मेथड भी आप इसको कह सकते हो, जिसको गाइस आपको सिंपल फॉर्म टैग में ऐड करना है। एंड चुटकी में गाइस आपका जितने भी यहाँ पे फील्ड्स हों दो, चाहे 100 इनपुट फील्ड्स हों दो, कितने भी हों दो, कुछ भी नहीं करना है आपको। खाली आप एक्शन में जाके वो एक फंक्शन डाल दोगे, डेटा अपने आप आ जाएगा। डोंट वरी, मैं बताऊंगा एंड कितना ब्यूटीफुल हो गया है, कितना ईजी हो गया, आपको तब पता चलेगा। And finally we have our country. तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस दिस इज आवर कंट्री वाला टैब। ये पूरा प्योर एपीआई से मुझे डेटा मिल रहा है। यहाँ पे इसको मैं चाहूँ तो असेंडिंग ऑर्डर में कर सकता हूँ, पूरे कंट्री में जितने भी है, देखो अफगानिस्तान ये ए ए से स्टार्ट हो रहा है। इसको मैं चाहूँ तो डिसेंडिंग ऑर्डर से भी दिखा सकता हूँ, जिम्बाब्वे, जाम्बिया। चाहूँ तो मैं यहाँ पे इसको सर्च कर सकता हूँ, जैसे पी ए लिख देता हूँ। पी ए इसलिए क्या, क्योंकि एन ई पी एल नेपाल आता है, एंड पी ए में बहुत सारे कंट्री मैंने नोटिस किए आते हैं जिसको मैं अच्छे से दिखा सकता हूँ। सो कुछ इस तरीके से दिख रहा है। चाहूँ तो अब मैं इसको असेंडिंग कर दूँ तो कुछ ऐसा दिखाई देगा। अब इतने सारे कंट्री में मुझे ये देखना है, we have a filter also. यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो filter भी है एंड ये जितने भी डेटा आ रहे हैं ना, ये सब कुछ हम गाइस एपीआई से प्राप्त करने वाले हैं। तो मैं बोलता हूँ कि अफ्रीका में कितने कंट्री है, तो आप देख सकते हो गाइस अफ्रीका में कुछ भी नहीं है। मतलब बेसिकली हमने जो सर्च की थी उस, उसमें से अफ्रीका के अंदर कुछ भी नहीं था। बट हाँ, अमेरिका, आई मीन अमेरिका को अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ, पनामा एंड देन पैराग्वे, आपको मालूम है guys, if you remember Paraguay like FIFA world cup में ब्राजील के साथ इनका मैच हुआ था, ठीक है। फिर अगर मैं एशिया पे क्लिक करता तो एशिया में वही है जापान, नेपाल, पाकिस्तान एंड पैलेस्टीन। ये इन सब में P A P A common है ना, अगर आप देखोगे तो पी ए पी ए इसलिए दिखाई दे रहा है। इसको मैं डिसेंडिंग करूं तो डिसेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग करूं तो असेंडिंग ऑर्डर। तो सर्च भी होता है असेंडिंग, डिसेंडिंग। एंड एशिया के बदले यूरोप में जाऊं तो यूरोप में तो ऑब्वियसली स्पेन, अभी रिसेंटली उन्होंने यूरोपियन कप जीता, right. And then we have this Oceania, I don't know ये, बट ये पपुआ न्यू गिनिया, ये जो भी, ये भी ओलंपिक में इसका एक या मेडल जीती थी इन्होंने भी गोल्ड आई गेस। सो इस तरीके से गाइस ये काम करता है। एंड फर्दर इतना देखो, सर्च में भी है, असेंडिंग में भी है, एशिया भी सिलेक्ट कर रखा है। उसके ऊपर से अगर मैं और सर्च भी करूँ तो वो भी काम करता है। देखा, नेपाल, ठीक है। अब मैं इंडिया चलता हूँ, ये देखो इंडिया भी मुझे यहाँ पे इस तरीके से मिल रहा है। अब आपको लग रहा होगा यार ये क्या था, बस इतना ही। नहीं नहीं नहीं, सिर्फ इतना ही नहीं। अब अगर मैं रीड मोर पे क्लिक करता हूँ एंड देखा आपने लोडर भी आपको दिखाई दिया एंड ये पूरा कंप्लीट डेटा आपको इंडिया के बारे में दिखाई दे रहा है कि नेटिव नेम्स क्या है, आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से है ना, इंडिया, भारत एंड ये आई एम रियली सॉरी, ये साउथ का ही कोई लैंग्वेज है, Malayalam, Telugu, I don't know, Kannada, तीनों में से कोई तो भी एक होगा। ये पॉपुलेशन दिखा रहा है, रीजन बता रहा है, सब रीजन दिखा रहा है, कैपिटल बता रहा है, domain dot in, obviously India में डॉट इन अपना डोमेन चलता है, करेंसी क्या है, रुपी है, language English, Hindi and then Tamil, I guess फिर ये तमिल ही होगा, राइट। तो इस तरीके से है। एंड I know आप लोग को एक चीज़ दिख नहीं रहा है, but here we have a back button at the bottom में, बैक बटन भी है कि जब भी मैं इस, आ, क्योंकि मेरे एक सेकेंड गाइस, एक सेकेंड, ये देखो, ये देखो यहाँ पे आई होप इस जगह पे आपको दिखाई दे रहा है, राइट। यहाँ पे है हमारा बैक बटन, तो वो जो बैक बटन है उस पर मैं क्लिक करूँगा तो वापस यहाँ पे आ जाऊँगा। लेट से मुझे अब सिलेक्ट करना है अर्जेंटीना, क्योंकि अभी जस्ट फीफा वर्ल्ड कप जीता था मेसी, you know. सो यहाँ पे देखो अर्जेंटीना का भी सारा डेटा मुझे आ रहा है, मैं बैक जाऊँगा इस तरीके से। एंड ब्यूटी ये है गाइस, यहाँ पे जो कुछ भी आपको दिख रहा है सब के सब एकदम रेस्पॉन्सिव है, ठीक है, कोई आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है। देखो हमारा नेव बार वो भी आपको रेस्पॉन्सिव दिख रहा है, ये देख लीजिए, ये है ना कितना ज़्यादा प्यारा एंड then awesome. सो या गाइस, अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन अभी तक ये इंट्रो देख के गाइस आपको कैसा लगा, एटलीस्ट पसंद आए तो लाइक एंड कमेंट करके बताइए यस वी आर एक्साइटेड। कितने भी बार आप कमेंट कर सकते हो, आप लिख सकते हो बार बार yes we are excited, then हाँ इतना डन हो गया एंड हमने ये फिनिश कर ली। बिलीव मी, इसमें आप जब देखोगे ना कोड, हमने बहुत कम कोड लिखा है एंड best practices को फॉलो किया एंड द बेस्ट पार्ट ये प्योर React 19 के ऊपर है, जो कि अगर आप आज से एक दो तीन साल बाद भी देखोगे तो भी एकदम परफेक्ट आपके लिए काम करेगा, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो आ, यहाँ पे मैं चलता हूँ। ऑलराइट गाइस, तो हम हमारे वी एस कोड एडिटर पे आ चुके हैं एंड वी एस कोड एडिटर पे ही हम पूरा कोड कंप्लीट करने वाले हैं। तो सबसे पहले React में काम करने के लिए we need to install our React application, ठीक है। तो मैं ना विट की मदद से React को इंस्टॉल करने वाला हूँ एंड बताना चाहूँगा गाइस, ये हमारा फाइनल प्रोजेक्ट होने जा रहा है वर्ल्ड बेस्ट React 19 सीरीज का। 99 वीडियो हो चुका है, ये हमारा hundred video, oh my god guys, 100 video upload किया तो मतलब कुछ तो बनता होगा आपको कि यार बंदे ने 100 वीडियो बिल्कुल ऐसे फ्री में रखा हुआ है। तो गाइस प्लीज़ जितना हो सके उतना शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो कुछ भी डाउट हो यहाँ पे जरूर चेकआउट कीजिए, आपको सब मिल जाएगा यहाँ पे। जो कुछ हमने पढ़ा है वही आज हम देखने वाले, थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा भी रहेगा। सो, इस तरीके से गाइस आप देख सकते हो we have this getting started with Vite, आप React पे जा सकते हो, ठीक है। ऑलरेडी ये सब कुछ मैं बता चुका हूँ स्टार्टिंग में, इंट्रो वीडियो React 19 में कैसे कन्वर्ट करना है एंड ऑल। तो गाइस आपको यहाँ पे मज़ा आ जाएगा इस तरीके से, यहाँ पे सब कुछ है, ठीक है। तो आप बस अब मुझे ना फॉलो करना, ठीक है गाइस, आप मुझे फॉलो कीजिए बस, ठीक है। सो देखो कैसे इंस्टॉल करते हैं। सबसे पहले हम React इंस्टॉल करते हैं nowadays with the help of Vite, npm create React app, उसका जमाना गया। So it's npm create Vite at the rate आपको लिखना होगा लेटेस्ट, ठीक है। N P M create Vite at the rate latest. आपसे ही आपका प्रोजेक्ट का नाम पूछेगा, आप लिख दो React and, uh, React underscore country, uh, underscore Thapa. Project क्या लिखना, बस इतना लिख के छोड़ देता हूँ मैं। मुझे चाहिए React, मुझे चाहिए जावास्क्रिप्ट एंड इट्स डन, ठीक है। अब मुझे ये कह रहा है कि इस तरीके से ये जो तीन लाइन है ये आपको लिखना पड़ेगा। सबसे पहले तो मेरी जो डायरेक्टरी है React एप्लीकेशन का, डैट इज सी डी, उसके अंदर जाना है, चेंज डायरेक्टरी। उसके बाद मुझे जितने भी मेरे पैकेजेस हैं उनको इंस्टॉल करना है, डिपेंडेंसीज, एंड देन मुझे उसको रन करना है। सो ये तीन कमांड मुझे लिखने पड़ेंगे, ठीक है। ये खुद मुझे बोल रहा, तो सी डी मैंने लिख दिया, ऑल राइट सॉरी सी डी मैंने लिख दी। इसको मैं एक बार क्लियर कर देता हूँ। वो लिखने के बाद इन्होंने बोला है एन पी एम इंस्टॉल। सो जब तक मेरा ये इंस्टॉल हो रहा है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारे इस प्रोजेक्ट पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो यूज़ हो रही है। फॉर इंस्टेंस ये जो एक पर्टिकुलर एरो आपको दिख रहा है, तो वो हम React आइकन्स यूज़ कर रहे हैं वहाँ पे, React आइकन्स, ठीक है। तो, आ, इस तरीके का आपका React आइकन्स आपको दिखाई देता है, जिसमें भरे पड़े आप फॉन्ट ऑसम बोलते होंगे, मटेरियल यूआई बोलते होंगे, पता नहीं आइकन्स एट क्या क्या बोलोगे, बट वो सब कुछ ऑलरेडी इसमें दिया हुआ है। आपकी मर्जी, आपको जो चाहे आप यूज़ कर सकते हो। बट इसको अगर इंस्टॉल करना हो तो इसका हमारे पास पैकेज है, तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। मैं एक ही बार में कर दे रहा हूँ क्योंकि कौन बार बार करेगा, राइट। तो ये मेरा हो गया है, राइट, ठीक है। तो मैं साथ ही साथ इसको भी मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ, ठीक है। ऑल राइट, ये जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है हम क्या यूज़ करेगा, इस एक चीज़ आपने नोटिस की या नहीं, एंड डैट इज़ कि जब भी मैं किसी भी पेज पे जाता हूँ मेरा पेज कभी भी रिफ्रेश नहीं होता, बिकॉज वी ऑल नो कि React आपका एक सिंगल पेज एप्लीकेशन है and it's totally based on components. तो सिंगल पेज एप्लीकेशन का मतलब ही कि यही है कि React को लगता है कि वो सिर्फ एक ही पेज है, इसलिए आप जितना भी उसको you know, uh, कभी भी इधर से from one page to another page अगर आप जाने की कोशिश करते हो, उसको वो एक ही पेज लगता है, एक ही पेज में कभी पेज रिफ्रेश होता नहीं है। तो ये जो फंक्शनैलिटी हमें मिल रहा है to navigate from one page to another and then many more, you know like nav bar में अगर कुछ भी डेटा, उसका डेटा को गेट करना है, क्योंकि अभी मैं कॉन्टैक्ट में हूँ, लेट्स से मुझे अबाउट में जाना है, तो मैं डायरेक्टली यूआरएल में टाइप करके भी जा सकता हूँ। तो ये दो दो तरीके यू नो डिफरेंट पेजेस में रिडायरेक्ट होने के या जाने के। तो उसके लिए we need to use React Router DOM. बहुत सभी लोगों को मिस्टेक होता है React Router DOM को इंस्टॉल करना है या React राउटर को इंस्टॉल करना है। तो बताना चाहूँगा गाइस, आपको ना React Router DOM को करना है अगर आप अगर website के साथ काम करते हो तो। So here we have this React Router DOM and you can see the weekly downloads it's use, right. तो यहाँ पे npm install React Router DOM, just इसको कॉपी कीजिए आइए यहाँ पे वो भी इंस्टॉल हो गया एंड then इसको पेस्ट कर दीजिए। So we are done with our React का application, we are done with our this particular, uh, React icons का package, then React Router DOM and one more thing जो इंपॉर्टेंट है एंड that is Axios, क्योंकि यहाँ पे ये जो भी डेटा आपको मिल रहा है ना ये रियल एपीआई से हमें मिल रहा है। मैंने खुद से इतने सारे नहीं बनाए यहाँ पे, ये एक्चुअल एपीआई से मैं डेटा फेच करूँगा एंड उसके लिए हमें Axios भी लगेगा। So N P M install Axios इस तरीके से मैं लिख दे रहा हूँ, तो ये भी मेरा काम हो गया, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पैकेज डॉट जेसन फाइल को कभी भी दिखाना, ताकि इनकेस अगर आप आज से पाँच दस साल बाद इसको देख रहे हो तो मुझे तो गारंटी नहीं है, बट हाँ मुझे लगता है एटलीस्ट तीन पाँच साल तक तो इतना कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, एटलीस्ट तीन साल तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, मैं ये आपको इसलिए दिखाना चाहता था गाइस क्योंकि मैंने बोला है कि हम React वर्जन 19 में काम करने वाले, बट अगर आप यहाँ पे देखते हो it's not 19 it's 18, right. So at present आज है नवंबर, सॉरी नवंबर बोल रहा हूँ, राइट, सितंबर एंड है ये 2024। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 18 एंड then 18, Axios का ये वर्जन है, React आइकन्स का ये है एंड React राउटर का ये है। React राउटर का जो अभी लेटेस्ट 6.4 भी आ चुका है, तो मैं 6.4 के ही कुछ चीज़ों का यूज़ करने वाला हूँ एंड वो हम कर सकते हैं। रही बात React को हमें 19 में कन्वर्ट करने का, तो वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। React 18 टू 19 माइग्रेशन या कुछ भी आप लिख सकते हो। तो here we have this, इस तरीके का डेटा मिलेगा आपको यहाँ पे। एंड यहाँ पे अगर आप देखते हो सो डोंट वरी, ये सब का लिंक मैं बिल्कुल फ्री मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। लिंक नीचे description, description and comment section में आपको मिल जाएगा। सो, uh, ये जो पर्टिकुलर लाइन है N P M install hyphen hyphen save, इधर आप चाहो तो ये लिख सकते हो, else React at the rate R C. देखो ये अभी भी स्टेबल नहीं हुआ है, R C release candidate stage में है, इट मीन्स ऑलमोस्ट 95% इस पे जो आया है स्टेबल वर्जन में वही मिलने वाला है। तो मतलब React 19 आया भी नहीं है, बट मैं आपको React 19 में ये बना के दिखा रहा हूँ। तो ये है ना, हम फ्यूचर प्रूफ हो गया गाइस ये, राइट। एंड ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो React 19 में ही सपोर्ट करेगा खाली, तो वो कुछ, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। जैसे ये कॉन्टैक्ट वाले फील्ड में मैंने कुछ भी नहीं किया, बस दो लाइन का कोड लिखा, मेरे को सबका डेटा मिल रहा है यहाँ पे, वो आपको पता चलेगा वीडियो के एंड तक देखिए बस। चलो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं आता हूँ, क्लियर, ये जो सेम पीस ऑफ कोड है इसको मैं एंटर हिट कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पे अभी तक कुछ भी ऐसा खुद के अपने मन से नहीं किया, जो जो उन्होंने बोला वो मैं कर रहा हूँ, ठीक है। अब ऑल राइट, इतना करते ही मैं जाऊँ and boom guys see now अब हो गया ना, अब तो आपको यकीन हो गया ना कि हमारा ये जो project it's based on React version 19, that's it, ठीक है। ये देखो 19 आपको मिल गया यहाँ पे, ये देखो 19 आ गया, ऑल राइट परफेक्ट, ठीक है। तो हमारा ये पार्ट हो गया इंस्टॉलेशन पार्ट डन। अब हम एक एक काम करते हैं अपना।
ठीक है। तो, uh, let's go with our home page. सबसे पहले होम पेज पे चलते हैं, जहाँ पे भी जाओगे होम पेज पे चले जाओगे। तो what we have in our home page guys, simple है, एक हेडर है, we have one our, uh, hero section, then अगर आप देखोगे तो वी हैव आवर अबाउट का section over here and right. तो ये आपका पहला, ये दूसरा, ये तीसरा। बॉटम पे मैं जाऊंगा, so we have a footer, right. तो इतने चार सेक्शन हमारे इस होम पेज पे है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि हमें ये जो नेव बार है वो क्रिएट करना है। नेव बार से भी पहले हमारा ये फंक्शनैलिटी कि होम पे क्लिक करूँ तो होम, अबाउट पे क्लिक करूँ तो अबाउट पेज आए, तो React Router DOM हमें यहाँ पे लगने वाला है। तो सोर्स के अंदर आप आइए, एक फोल्डर बनाइए जिसका नाम होगा पेजेस, ठीक है। We have a home page dot J S X, then, uh, uh, over here pages पे वापस आइए, we have a contact, and by the way contact, ये जो पेजेस है ना इसको आपको कैपिटल ही करना है, ये ज़रूरी नहीं है क्योंकि कंपोनेंट्स कैपिटल करना रहता है, ठीक है, कन्वेंशन। तो मैं फिर भी यहाँ पे कैपिटल ही कर दे रहा हूँ। तो we have a contact, we have a home, we have a country dot J S X, and at the end, uh, we have one more page left and that is your about वाला पेज, अबाउट डॉट। अब मैं होम पे चलता हूँ, तो मुझे होम पे अपना कुछ तो कोड लिखना पड़ेगा। सो, आप लोगों के लिए थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। सो, uh, I guess ये आप लोग को दिख रहा है क्या, export const we have a home. And guys अगर आपको थोड़ा, uh, स्लो लग रहा है मेरा वीडियो तो देन आप इसको 1.25 या 1.5 स्पीड चेंज कर सकते हो। एंड, uh, एल्स मुझे तो लग रहा है आप बेफिक्र होके बस मुझे दो या, uh, दो या तीन घंटा दीजिए, आपकी पूरी लाइफ सेट हो जाएगी, ठीक है। So let's go with return H one, we have a, uh, home page, perfect. इसको कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है, कॉन्टैक्ट पे आता हूँ, पेस्ट कर रहा हूँ। कॉन्टैक्ट पे होम के बदले let's go with contact page, country पे आता हूँ, होम के बदले let's go with our country का पेज, यहाँ पे आता हूँ, एंड होम के बदले let's go with our about का page. Alright, so we have a country, about, home, contact का पेज इज डन। अब मैं आऊँगा ऐप डॉट जे एस एक्स पे, ठीक है। ऐप डॉट जे एस एक्स को मैं कंप्लीटली डिलीट कर रहा हूँ, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। So what I will do again, const we have a app, इस तरीके से रिटर्न एच वन, ठीक है। एंड, uh, मेक श्योर कि, uh, अगर आप कर ही रहे हो तो स्मॉल में ही करना, इनको स-, इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा इसमें। प्रोजेक्ट, ऑल राइट, ठीक है, मैं यहाँ पे चलूँगा। So we have, uh, export, we have a default and then we have a app, ठीक है। ऑलराइट, परफेक्ट। सी इतना अगर मैं कर देता हूँ एंड मुझे इसको रन करना ज़रूरी है, सो लेट्स क्लियर, कुछ है यहाँ पे नहीं है, ठीक है। सो इसको रन कैसे करना होता है, आपके React प्रोजेक्ट को रन करने का सिंपल तरीका है N P M run and then dev, ये आपको लिखना है सिंपल सा कमांड। एंड आप देख सकते हो ये आपका रन कर रहा है 5174 पे, मेरा 74 पे रन कर रहा है, बट आपका वो 5173 पे रन करेगा पोर्ट नंबर, क्योंकि 5173 पे तो मेरा ऑलरेडी ये वाला प्रोजेक्ट रन कर रहा है आपको रेफरेंस दिखाने के लिए, इसलिए वो 5174 पे रन कर रहा है। मैं चलता हूँ यहाँ पे 5174 C. So we are hello React project मेरा ये काम कर रहा है। मुझे फिर भी थोड़ा सा ब्लैक स्क्रीन पे इसलिए दिखाई दे रहा है, क्यों? क्योंकि मेरा index dot C S S file मैंने कंप्लीटली इसको क्लियर कर दी, index dot C S S file मैंने क्लियर कर दिया। We have a app dot C S S file, इसको भी गाइस मैं बिल्कुल क्लियर कर रहा हूँ। And let me tell you one thing, मेरे पास ऑलरेडी मेरा ऐप डॉट सी एस एस का कोड है, इसको कॉपी कर रहा हूँ, मैं पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दी, ये almost 582 lines of C S S code है, मैंने पेस्ट कर दी। डोंट वरी, आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिएगा इस, जब जब मुझे लगेगा कि यहाँ यहाँ पे ये सी एस एस का कोड इंपॉर्टेंट है या सी एस एस का कोड है, मैं आपको हमारा उस पर्टिकुलर का कोड दिखा के एक्सप्लेन करूँगा, क्योंकि टाइप करने में थोड़ा समय जा सकता है। मैं आपके समय का कदर करता हूँ, मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, आप बिल्कुल भी चिंता मत लीजिए, कुछ भी होगा मैं आपको बताऊंगा। जैसे कैसे बताने वाला हूँ, अब भी मैं आपको डेमो देता हूँ। तो सबसे पहले we have this universal operator, जहाँ पे मैंने मार्जिन जीरो, पैडिंग जीरो किया हुआ है एंड बॉक्स साइजिंग बड़ा बॉक्स ताकि कहीं पे भी एक्स्ट्रा स्पेस ना आए। एंड uh, एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, मैं already world best, if you remember, मैं already world best H T M L, C S S and JavaScript complete कर चुका हूँ। React का मेरा सीरीज़ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस ग्यारह घंटा एंड देन सात घंटे का पूरा सी एस एस है, एकदम फुल्ली एनिमेशन के साथ मैंने आपको एक्सप्लेन की। कभी भी आपको मौका मिले फ्री टाइम, इसको एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड मुझे बहुत खुशी होगी अगर आप इसको और बेटर तरीके से डेवलप करोगे, इसका यूजर इंटरफेस और बेटर करोगे एंड और फंक्शनैलिटी ऐड करोगे। मैं आपको एट द एंड में फ्री एंड देन पेड में कैसे होस्ट करना है वो भी बताऊंगा, तो आप उसको होस्ट करके आप प्लीज़ कमेंट, मतलब जो हमारा ये वीडियो होगा उसके कमेंट सेक्शन पे आप अपना यूआरएल शेयर कर दीजिएगा, ताकि लोग उसको देख के इंस्पिरेशन मिले, उनको मोटिवेट मिले, ठीक है। ऑल राइट, सो यहाँ पे हम चलते हैं। सो ये हमारा एक रूट में मैंने बेसिकली ये सी एस एस वेरिएबल्स हम इसे बोलते हैं, जिसको मैं आपको बताऊंगा इसको अगर एक्सेस करना हो तो हम कैसे कर सकते हैं। एच टी एम एल में बाय डिफॉल्ट एक फॉन्ट साइज मैंने दे रखा है रेस्पॉन्सिव बनाने के लिए, एंड फॉन्ट फैमिली मैंने अर्बनिस्ट ली है। सो बॉडी को एक बैकग्राउंड कलर दे दी ब्लैक, एंड ये मेरा कुछ डिफॉल्ट जितने भी हेडिंग से कलर ये करके रखा है white, paragraph, L I, anchor and then button को मैंने कुछ फॉन्ट साइज इतना बाय डिफॉल्ट, लेटर स्पेसिंग मैंने ये दे रखी है, क्योंकि अर्बनिस्ट में जब भी आप यूज़ करोगे तो ये आपको आइडिया कि इतना मैंने दी है, line height and then colour.
लिस्ट स्टाइल नन कर दी, एंकर टैग को बाय डिफॉल्ट ये कलर दी, हवर करने पे ये हो जाएगा। एंड ये हमारा बटन है कुछ इतना सारा। इफ़ यू वांट गाइस ये आप एक बार पॉज करके इसको चेकआउट कर सकते हो। एंड गाइस कुछ भी अगर आपको डाउट आता है तो जब मैं इस तरीके से इसको स्क्रॉल कर रहा हूँ आप वीडियो को पॉज कीजिए एंड आप एक बार इसको खुद से फिगर आउट करने की कोशिश कीजिए कि मैंने ये पर्टिकुलर जो प्रॉपर्टी है क्यों लिखी है, क्योंकि बेसिक सी एस एस से कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। एंड या चलो फिलहाल अभी इतना ही है, ये इतना नहीं देखते, इतना तो आपको पता चल गया, ये सेवेंटी फाइव लाइन्स तक आपको आइडिया आ गया, एकदम बेसिक नॉर्मल सेटअप करके रखा हुआ है। इसको मैं हटाता हूँ, कॉन्टैक्ट हटाता हूँ, कंट्री हटाता हूँ, अबाउट हटाता हूँ, we have a app dot J S X, ठीक है। इस पर मैं चलूँगा, इसको मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। Import we have a app dot C S S, ठीक है। सो द मोमेंट अगर मैं ये करता हूँ तो अब आपका जो ये प्रोजेक्ट है कुछ इस तरीके से हेलो React प्रोजेक्ट दिखाई दे रहा है। अगर मैं वो सी एस एस को इंपोर्ट नहीं करता तो वो कुछ ऐसा दिख रहा होता। So this is without C S S and this is after C S S, ठीक है, सिंपल, ऑल राइट। सो तो सबसे पहले मैंने जैसे कहा कि हमारा ये काम है कि वो फंक्शनैलिटी बना लेते हैं कि भाई कोई भी किसी भी लिंक पे क्लिक करे तो काम कर जाए, ठीक है। तो उसके लिए वी हैव और React Router DOM, already उसके ऊपर मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा। बट मैं आपको बताता हूँ, देखो so now in latest version उनका कहना ये है कि we need to create a router, हमें एक राउटर क्रिएट करना है या रूटर क्रिएट करना है with the help of create browser router. And guys ये जो हमारा मेथड है इसके अंदर we need to pass an array and उस एरे में we have a multiple objects, ठीक है। एंड मैं आपको बताता हूँ, फॉर एग्जाम्पल uh, सबसे पहले एक प्रॉपर्टी है पाथ की, आप किस पाथ पे जाना चाहते हो, यहाँ पे आपको उसकी वैल्यू देनी है। देन सेकेंड प्रॉपर्टी है गाइस आपकी एलिमेंट, एंड मेक श्योर कि एलिमेंट का जो ई है वो स्मॉल लेटर में होना चाहिए, ठीक है। एंड यहाँ पे गाइस उसकी जो वैल्यू होगी वो आपको वो कंपोनेंट पास करना है कि अगर यूआरएल बेसिकली ऊपर टॉप पे यू नो ब्राउजर की यूआरएल पे अगर कोई ये सर्च करे तो किस पेज पे उसको रीडायरेक्ट करना है। इसको वापस आप कॉपी कीजिए, पेस्ट कीजिए। लेट से अब अबाउट, अगर कोई अबाउट पे क्लिक करता है, एंड बाय द वे इसकी नीड नहीं है हमें, खाली अबाउट, तो हम उसको अबाउट वाला जो पेज है उस पर हम उनको रीडायरेक्ट कर देंगे। वापस इसको मैं पेस्ट करता हूँ, यहाँ पे हटा के इसको मैं कंट्री कर देता हूँ। सो बेसिकली ये वो वैल्यू है जो यूज़र जो है यूआरएल पे after your website name, let's say Thapa technical dot com forward slash country forward slash about वो लिखता है। एंड मैं यहाँ पे चल के country N T R Y country, ठीक है, and one more time paste कर देता हूँ। एंड दिस टाइम ये होगा हमारा कॉन्टैक्ट। एंड uh, मैं यहाँ पे चलता हूँ, so we have a contact. And by the way मैंने एक चीज़ ये नोटिस की कि मुझे ये ऑटोमेटिक सजेशन नहीं आ रहा है, एंड उसके पीछे का क्या रीज़न है एक बार देख लेते हैं। तो मैं control and then P press करूँगा तो मैं उस फाइल पे जा सकता हूँ। एंड अगर आपको मैं दिखाता हूँ तो हमने ऑलरेडी उसको एक्सपोर्ट किया है। We have this contact page, right. So let's check it out कि ये क्यों ऐसा बता रहा है हमें।
Home, okay, finally we have our home, top पे इंपोर्ट हो गया। Let's check it out, about about control and then space. नहीं, ये अबाउट वाला काम नहीं कर रहा है, बट हाँ मैं एक चीज़ ज़रूर कर सकता हूँ, एंड that is कि ये जो मेरा होम एंड then home है, मुझे मालूम है इट्स अबाउट, ठीक है। एंड हाँ एक और चीज़, अभी तक ये मुझे वार्निंग दे रहा है क्योंकि ये जो React ब्राउजर राउटर है, ये जो मेथड है, ये भी तो मुझे फ्री में तो मिला नहीं होगा, एंड ये React का भी पार्ट नहीं है। ये किसका पार्ट है? ये है आपका React और Router DOM का। तो इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, टॉप पे चलता हूँ इस तरीके से। So not const, we need to import this particular method, ठीक है। सो इस तरीके से इंपोर्ट की from where, from our React Router DOM, ये मेक श्योर करना आप, ठीक है। या दिस इज इट। अब मैं कंट्री पे चलता हूँ तो ऑप्शन तो नहीं आ रहा मुझे यहाँ पे, बट इट्स फाइन, मुझे मालूम है कि वो ये वाला कंट्री पे हमें मिल जाएगा। So we have a country, perfect. And उसी तरीके से जो ये कॉन्टैक्ट है उसी के लिए भी मैं यहाँ पे चलता हूँ and let's go over here इस तरीके से, and we have a contact, perfect. See this is it. So ये मेरे कुछ रूट है, ये मेरे सी एस एस के फाइल्स है, एंड ये हमारा एक्चुअल में React Router DOM का एक स्पेशल मेथड है जो हमें चाहिए। सो ये जो राउटर है, अब मुझे क्या करना है, देखो हमें हमारा ये जो ऐप कंपोनेंट है इस जगह पे आना होगा, and we need to now return what. So we have one component जो कि है राउटर प्रोवाइडर, एंड देखो ये हमने अगेन कहाँ से मिलता हमें, ये राउटर प्रोवाइडर मिलता है our React Router DOM की मदद से। तो ये जो कंपोनेंट है इसको हमें कॉल करना पड़ता है, एंड यहाँ पे हमें एक एट्रीब्यूट पास करना पड़ता है जिसका नाम है राउटर, एंड उसके अंदर वही वैल्यू हमें पास करनी पड़ती है राउटर, इस तरीके से। सो वंस आप ऐप कंपोनेंट के अंदर इस तरीके से इसको मेंशन कर देते हो तो अब थ्रू आउट दिस एप्लीकेशन, आपके React एप्लीकेशन में जब भी कोई इस पर्टिकुलर पाथ को एंटर करना चाहेगा या हिट करना चाहेगा तो उस कॉरस्पॉन्डिंग जो भी उस, उनके एलिमेंट है या जो पेज है उस पर वो रिडायरेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। बस इतना करने से आपका काम हो जाता है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ध्यान से देखना, this is our about page, and कहीं ना कहीं इसका कुछ तो होगा, and we have a contact page, तो मैं कॉन्टैक्ट पेज पे आ गया। So boom guys, see here we have this contact page, ठीक है। लेट्स से अब मैं अबाउट पेज चलता हूँ। So here we have this about page. अगर मैं C O U N country पे चलता हूँ, एक सेकेंड, तो मैं कंट्री पेज पे आ गया, एंड मैं क्या बोल रहा हूँ ये बोलने से यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो। So local host five one seven four forward slash country, ये देखो फॉरवर्ड स्लैश कंट्री, यहाँ पे आई होप आपको दिख रहा है। तो मैंने कहा ना फॉरवर्ड स्लैश का जो भी आप लिखोगे तो वो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट में हमने जो भी पेजेस पास किए थे वहाँ पे हम रिडायरेक्ट हो जाते हैं विदाउट पेज को रिलोड करे। This is the beauty of your React Router DOM, जो कि React से अलग है।
ठीक है। सो ये मेरा काम तो हो गया। तो गाइस ऑलमोस्ट मेरा काम हो गया, बट मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ पे अगर आपने नोटिस की होगी then let me tell you one thing कि मेरा ये जो फुटर है नो मैटर what ये ऑलवेज सेम है। इवन मेरा आई मीन सॉरी वो तो मेरा <laughs> हेडर था and this is my footer, ये ऑलवेज सेम है। एंड खाली कुछ भी अगर मैं किसी भी पेज पे जाता हूँ ना तो ये header and footer always same ही रहता है, और मैं उसको क-, वहाँ पे जाके दिखा भी नहीं रहा हूँ कि इसको आप रेंडर करो बोल के, मैं सिर्फ अबाउट का कंटेंट वहाँ पे डालता हूँ। तो अब मैं ऐसा कौन सा लॉजिक लगाऊँ कि ऑलवेज मैं चाहूँ तो किसी भी पेज पे विजिट करूँ, रीडायरेक्ट करूँ, लेकिन मेरा header and footer always same रहे एंड डेटा अगर चेंज हो तो उनके बीच का जो डेटा सिर्फ वो चेंज होना चाहिए, राइट। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें ही गाइस बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, we have something called outlet and we have one special, uh, power in React Router DOM। मैं आपको बताता हूँ कैसे। ये तो आपने इंडिविजुअल कर लिया, लेकिन अब हम क्या करेंगे, हम एक मेन पेरेंट, अ, लेआउट बनाएंगे या एक पेरेंट, अ, कंपोनेंट बनाएंगे जिसके अंदर इनको मैं एज अ चिल्ड्रन की तरह पास कर दूंगा एंड जिसमें header and footer always constant रहेंगे एंड चेंज होंगे तो ये पर्टिकुलर पेजेस के कंटेंट। कैसे मैं आपको बताता हूँ। देखो ऑब्जेक्ट तो आपको लगेगा नो मैटर व्हाट, पाथ आपको लगेगा no matter what. So part में हम जाएंगे इस तरीके से, एक डिफॉल्ट एलिमेंट भी आपको लगेगा no matter what, but this time हम एक हमारा जो मेन, आ, मैं एक ऐप लेआउट बना लेता हूँ, ठीक है। एंड I know अभी तक मैंने बनाया नहीं है, don't worry. And we have one children property, इसके अंदर ये जो कुछ भी मैंने अभी क्रिएट की इसको मैं हटा रहा हूँ एंड ठीक इसके अंदर मैं उसको पेस्ट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। एंड, uh, बाय द वे आप ऑब्जेक्ट के अंदर ऑब्जेक्ट क्या ही कर रहे हो, तो best, I mean not best, यही तरीका ही यही है कि आपको यहाँ पे इस तरीके से एक एरे लेना होगा एंड बाय द वे ये इसका एरे है, ठीक है। एंड सॉरी, जब भी आप कभी भी ऑब्जेक्ट के साथ खेलते हो एंड आपका जब भी आप की एंड देन वैल्यू पास करते हो तो की को अगर कुछ भी वैल्यू अगर आपको असाइन करना हो तो हम असाइनमेंट ऑपरेटर यूज़ ना करके हम यहाँ पे कॉलन यूज़ करते हैं, ठीक है। एंड या मेरा काम हो गया। सो इस तरीके से ये इसका, ये इसका, ये इसका एंड या परफेक्ट सी। सो ये कितनी ब्यूटीफुली हमारा एक मेन पेरेंट है, उसके अंदर एज अ चिल्ड्रन मैंने इनको पास कर दिया। अब ऐप लेआउट तो मैंने क्रिएट नहीं की है तो मैं यहाँ पे चलूँगा, है ना, पेजेस पे मुझे नहीं जाना बिकॉज इट्स अ कंपोनेंट। तो मैं सोर्स पे अगेन चल रहा हूँ, सोर्स फोल्डर पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ inside our source folder and that is your components. उसके अंदर एक न्यू फोल्डर क्रिएट करो जिसका नाम होगा लेआउट, ठीक है। उसके अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट करो जिसका नाम होगा ये app layout dot J S X, ठीक है। So let's export const app layout and अब देखना यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं रिटर्न ये तो आपका React फ्रेगमेंट हो गया। सो, मैं चाहूँगा कि मेरा जो हेडर्स है वो ऑलवेज टॉप पे रहे, मेरा जो फुटर्स है फुटर्स वो ऑलवेज बॉटम पे रहे, एंड इसके बीच में जो भी डेटा है वो चेंज होती रहनी चाहिए। इस मतलब जो हमारा चिल्ड्रेन है वो चेंज, अगर मैं सिर्फ इतना ही करता हूँ, लेट्स सी मैं अगर इतना ही करके छोड़ता हूँ, लेकिन उससे पहले मेरा जो हेडर कंपोनेंट है एंड देन जो मेरा फुटर कंपोनेंट है वो भी तो मुझे चाहिए। सो मैं क्या करूँगा, इसी के अंदर कंपोनेंट्स के अंदर यूआई करके एक मैं आ, नया फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ। उस यूआई के अंदर मैं ये दो ठू जो मेरे फाइल्स है बेसिकली कंपोनेंट्स है, that is one headers dot J S X and another one is your footer dot J S X, ठीक है। सो, uh, मेरा ये जो हेडर्स है फिलहाल के लिए मैं नॉर्मल बनाता हूँ, export const headers header headers, ठीक है। इसी को ही मैं कॉपी कर लेता हूँ and let's go with our footer. ये जो हेडर्स है, हेडर्स के लिए हेलो फुटर्स में बोल देता हूँ, ठीक है। सो एक्सपोर्ट लिखना बहुत ज़रूरी होता है, तो अब मैं इसको कंट्रोल एंड स्पेस, ये एक सेकेंड ये क्या हो रहा है, या परफेक्ट। तो ये मैंने ऊपर इंपोर्ट कर ली, फुटर्स को भी control and then space and मैंने ऊपर इसको भी इंपोर्ट कर लिया, कंट्रोल एस सेव। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि हमने हमारा जो एटलीस्ट जो नेविगेशन वाला जो पार्ट था वो ऑलमोस्ट हमारा डन हो गया है। अब इतना ज़्यादा टेंशन नहीं, हाँ बस एक जगह पे आपका dynamic रूट हमें क्रिएट करना होगा, तब मैं आपको बताता हूँ वो dynamic रूट, वो अभी टाइम है उसको, बट हाँ अभी इतना जो है app layout control space and top पे हमने इसको कर ली इम्पोर्ट, ठीक है। ऑलराइट, इसको थोड़ा ऊपर रख देते हैं इस तरीके से, ठीक है। इसको थोड़ा सा अलग रख देते हैं, ऑलराइट, ठीक है। सो ये डिफरेंट पेजेस, एक लेआउट, एक सीएसएस का फाइल एंड एक हमारा ये वाला पर्टिकुलर पार्ट, परफेक्ट। तो कुछ आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है अभी, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, ये दिस इज आवर कोड, ये देखो हेलो हेडर्स हेलो फुटर्स। अब अगर मैं सपोज अबाउट पे चलता भी हूँ तो अबाउट पे भी मुझे same hello headers hello footers दिखाई देगा। तो अब मैं क्या करूँ, मुझे मेरा डेटा तो दिख ही नहीं रहा। आई मीन मैं होम पे जाता हूँ तो भी hello header hello footers, about पे भी सेम, कंट्री पे भी सेम, कॉन्टैक्ट पे भी सेम। तो मुझे अगर हर जगह पे हेलो हेडर्स हेलो फुटर्स तो चाहिए, हेडर्स एंड फुटर्स ऑलवेज मुझे लगेगा ही लगेगा, नो मैटर व्हाट, बट उसके बीच का कंटेंट भी तो मुझे चाहिए। सो गाइस उसको पाने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, we have one component called outlet and यार दिस इज इट. अब बस आप ये समझ लो, हेडर्स ऑलवेज टॉप पे रहेगा, फुटर्स ऑलवेज बॉटम पे, एंड ये जो भी रूट पे हम विजिट कर रहे हैं उसका डेटा यहाँ पे हमें मिल जाएगा। बस इतना करते ही and three two one and boom guys, see we have about page, क्योंकि मैं अबाउट पे हूँ, कॉन्टैक्ट पेज क्योंकि मैं कॉन्टैक्ट पे, देखो headers and footers always same, country पे कंट्री, होम पे, सॉरी ये भी मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूँ कि कैसे हम अपना खुद का एरर पेज क्रिएट कर सकते हैं, मज़ा आ जाएगा क्योंकि होम करके कोई पेज नहीं है। अगर आपको होम पेज पे जाना है तो डायरेक्ट कुछ मत करो, बस एंटर हिट कर दो एंड आप होम पेज पे आ जाओगे। तो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। अब रही बात तो एरर पेज अभी थोड़ी देर पहले मुझे आया था, तो उसको क्रिएट करना एकदम ईजी है in our React route, and that is you need to create one element called error element. समझ रहे हो, एक प्रॉपर्टी ऑलरेडी इन्होंने दी कि भाई आप एक प्रॉपर्टी लिखो एरर एलिमेंट एंड उस पर आप जो भी कंपोनेंट दिखाओगे एंड कभी भी अगर वो यूआरएल मैच नहीं करता तो हम उस कंपोनेंट को रेंडर कर देंगे। मतलब इतना ईजी, कुछ लॉजिक नहीं, बस खत्म यही है। मैं यहाँ पे आ, मैंने क्या लिखा, एरर पेज लिखा है, राइट। सो एरर पेज करके मैं अपना एक कंपोनेंट बनाना चाह रहा हूँ यहाँ पे। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, here we have U I, U I पे मैं चलता हूँ, error and then page, and by the way not component, it's a page. So हम इसको एक काम करते हैं, पेजेस के अंदर लिखते हैं, ठीक है। सो पेजेस <laughs> लिख रहा हूँ मैं भी, it's your error page dot J S X, error page. And मैं ना अब आपको एक नया हुक के साथ इंट्रोड्यूस कराता हूँ, ठीक है, अब आपको मज़ा आ जाएगा। So let's go with return and let's do one thing, we have one new hook, ठीक है, जिसका नाम है यूज राउट एरर, ठीक है। ये लाइक हमें मिलता है बाय डिफॉल्ट एंड गाइस इसकी जो भी प्रॉपर्टीज एंड मेथड्स रहेंगे वो मैं एरर को पास कर दे रहा हूँ इस तरीके से। अब ये जो पर्टिकुलर पार्ट है कंट्रोल स्पेस आपको गेट करना पड़ेगा again from our React Router DOM. अब ये जो एरर में हमें क्या मिल रहा होगा बोलने से मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। ऑल राइट, एंड हाँ एक और सेकेंड, यहाँ पे आके आपको इसको कंट्रोल स्पेस ऊपर गेट भी करना पड़ेगा। ऑल राइट परफेक्ट। सो मैं इंस्पेक्ट पे चलता हूँ, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इसको हटाओ, मैं थोड़ा सा कम जूम करता हूँ, फॉरवर्ड स्लैश कुछ भी उल्टा फुल्टा लिखा मैंने, तो बहुत क्लियरली देख सकते हो कि देखो एरर पेज आ गया। मतलब अब मतलब कितना ईजी आप समझ रहे हो ना, लाइक एरर पेज दिखाने के लिए अब स्टार भी वाला भी कर सकते थे, लेकिन लॉजिक कितना करना पड़ता है कि ये वो, बट अब तो कुछ भी नहीं है, खाली एरर एलिमेंट लिख दो एंड जो भी कंपोनेंट में आप आपको जैसा डिजाइन बनाना हो, H T M L, C S S, Tailwind, Bootstrap, shadcn, आपका जो मन आपको जैसा चाहिए, डेजी यू आई जो आपको चाहिए उठाओ, कॉपी पेस्ट कर दो, यहाँ पे आपका वो बन जाएगा, ठीक है। फिलहाल ये देखो ना, we have this error, we have this data and internal status, सब कुछ हमें यहाँ पे मिल रहा है। जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको दिखाया था एरर वाला, वो जो न्यू हुक है उसके साथ इतने सारे मेथड्स है, उसके अंदर इतने सारे प्रॉपर्टीज है जो हमें मिल रहा है। तो मैं एक काम करता हूँ, मेरे पास एक कोड है, कॉपी करता हूँ एंड मैं पेस्ट कर देता हूँ। कुछ नहीं किया मैंने, बस एक ये पार्ट ऐड किया, oops and error occurred, and ये सिंपल सा एक लॉजिक मैंने लगाया है। देखो जेएसएक्स के अंदर अगर आपको जावास्क्रिप्ट लिखना है तो we need to enter into JavaScript world and उसके लिए हम कर्ली ब्रेसेस यूज़ करते हैं। सो ये तो नॉर्मल है। एंड अगर एरर प्रेजेंट रहेगा तो ही तो एंड ऑपरेटर का यही काम है, तो ही तो आप एक काम करो पैराग्राफ टैग के अंदर एरर डॉट डेटा, क्योंकि मैंने आपको अभी दिखाया था हमें क्या क्या मिलता है। We have a data, we have a error, we have a internal status and status code. तो error and then dot data, तो एरर नो रूट मैचेस ऐसे करके कुछ आपको मिलेगा। एंड बूम गाइस सी, ये देखो आपको मिल भी रहा है। ये है ना कितना ज़्यादा ईजी। एंड यहाँ पे लगे तो आप एक काम कर दो, यहाँ पे लगे तो आप एक बटन बना दो। बटन भी क्या बनाना, we have let's go with one nav link, ठीक है। एंड ये सब कुछ गाइस मैं ऑलरेडी हमारा जो React Router DOM का जो पार्ट था इसी React सीरीज में, वहाँ पे मैं सब कुछ बता चुका हूँ। गो बैक या गो बैक टू होम जो भी आप लिखो, ठीक है। नैब लिंक में आपको टू देना पड़ता है एंड मैंने एक फॉरवर्ड स्लैश दे दी, तो मैंने आ, बस गो बैक नहीं गो होम कर देता हूँ मैं, ठीक है, इस तरीके से। एंड हाँ, नैब लिंक को भी आपको इंपोर्ट करना पड़ता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। इतना अगर मैं कर देता हूँ, एक बार एक रिफ्रेश, या we have a go back go home over here. And एक काम करता हूँ, ये जो है इसको मैं बटन ही बना देता हूँ, क्योंकि ना बटन को मैंने सीएसएस का पार्ट दिया हुआ है, ठीक है, इसलिए। ऑलराइट, एंड कभी भी अगर आपको इस तरीके का कुछ दिखाई दे तो डोंट वरी, ये बेसिकली आपका कमेंट होता है, तो आप उसको हटा दो और कुछ नहीं करना, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। अब अगर मैं चलूँगा तो कितना प्यारा एंड ऑसम दिख रहा है। गो होम पे क्लिक करूँगा, मैं होम पे आ गया। So guys we are done with our navigation part. Now अब हम स्टार्ट करते हैं creating our actual user interface. तो वहाँ से यूजर इंटरफेस क्लियर होगा, देन हम हमारे कंट्री पे जाएंगे, देन कॉन्टैक्ट पे जाएंगे, आपको बहुत मजा आएगा। सो गाइस यहाँ पे एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा एंड that is, कभी भी किसी भी मोमेंट पर अगर आपको ये लगता है कि हाँ ये वाला जो पर्टिकुलर सेक्शन है ये तो मुझे आता है या इसको मैं और खुद से और बेटर कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, तो guys please feel free to skip, आप उसको स्किप कर सकते हो। You know थोड़ा सा आप आगे करके जाइए, आपको अगर लगे तो ये कंट्री में हम ये सारे पैरामीटर्स कैसे ऐड कर रहे हैं, filters कैसे ऐड हो रहा है, search कैसे हो रहा है, ये असेंडिंग डिसेंडिंग कैसे हो रहा है, इस पर क्लिक करने पे वो इंडिविजुअल का सारा डेटा मुझे कहाँ से मिल रहा है, इस एपीआई में हमने Axios के साथ कैसे काम किया होगा। अगर आपको सिर्फ उसी में इंटरेस्ट है एंड React 19 में ऐसा कौन सा नया एक हुक हमें मिल गया है, ये एक्शन का मेथड का क्या काम है जिसके चलते बिना कुछ करे ही डेटा हमें मिल रहा है बैकएंड को भेजने के लिए, तो वो अगर आपको इंटरेस्ट है तो गाइस चैप्टर्स टाइमलाइंस मैंने दिए हुए हैं, प्लीज़ आप उसको बेफिक्र होकर देखिए, क्योंकि मैं भी नहीं चाहता कि गाइस आपका टाइम वेस्ट हो या आपको लगे यार ये क्या बता रहा है, क्योंकि मैंने बहुत मेहनत की है इस वीडियो के लिए। एंड आप देख सकते हो दो तीन घंटा बनाना एंड मैं थोड़ा बीमार भी हूँ, तो मैं बस चाह रहा हूँ कि गाइस पॉजिटिव, अ, कमेंट आए एंड आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए, है ना। इसलिए मैं जस्ट आपको बेस्ट तरीके बता रहा था। अगर थोड़ा सा बोर फील होता है आप थोड़ी देर पॉज करके वॉक कर सकते हो।
चाय जो भी लेके बैठिए, कोक जो भी हो, चिल करके आप बस देखिए, ठीक है। तो गाइस अब हम ना सबसे पहले हमारा नेव बार क्रिएट कर लेते हैं। सो नेव बार के लिए एक आ, हमने ऑलरेडी सब कुछ तो देख ही लिया, ऐप लेआउट का कोई टेंशन नहीं, वी हैव आवर हेडर, ठीक है। हेडर पे आपको आना है। All right, so this is our header वाला पार्ट। सो हेडर पे आते हैं। देखो अगर आप ध्यान से देखोगे हेडर में ज़्यादा कुछ है भी नहीं। So we have this one left side में एक डेटा है, ये आपका लोगो, एंड राइट साइड में गाइस आपका एक डेटा है, ये पर्टिकुलर नेव बार आपके, ठीक है। तो मुझे किसी भी तरीके से इन दोनों का एक पेरेंट डिव लगेगा एंड उसकी मदद से इधर मैं अब तो ग्रीड यूज़ करूँ या तो मैं फ्लेक्स बॉक्स यूज़ करूँ, एक को लेफ्ट एक को राइट कर दूंगा एंड बहुत ईजिली मेरा ये काम हो जाएगा, ठीक है। सो देखिए, सो एक काम करते हैं, React फ्रेगमेंट की हमें यहाँ पे नीड नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, हेडर के अंदर मैं गया तो बेसिकली हेडर मेरा कंप्लीट। उसके अंदर गाइस मैं एक डिव ले लेता हूँ, उसको एक क्लास का नाम देता हूँ मैं कंटेनर, ठीक है। कंटेनर इसलिए ताकि मैं ना उसका जो पार्ट है उसको मैं डिवाइड कर सकूँ, मतलब कि ये तो मेरा कंप्लीट हेडर हो गया from start till end, width zero से लेके विड्थ हंड्रेड परसेंट तक तो ये मेरा विड्थ हो गया। But guys you can clearly see कि हमारा ये जो पर्टिकुलर पार्ट है वो सिर्फ इतना ही है एंड सिर्फ इतना ही नहीं, हमारा जितने भी सारे के सारे डेटा है वो इस येलो बॉक्स के अंदर है एंड ये एरिया जो है ये पूरा खाली है। तो हम क्या करें, from left side and from right side हम इक्वल पैडिंग दे रहे हैं ताकि हमारा डेटा एकदम अच्छा दिखाई दे, खुला खुला थोड़ा मॉडर्न फील हमें आए, ठीक है। तो डेट्स वाई हम मैंने कंटेनर ली है एंड कंटेनर पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो ऑलरेडी मैंने कोड यहाँ पे लिख के रखा है, मैक्सिमम विड्थ 140, ज़्यादा से ज़्यादा इतना लेना है। एंड गाइस अगर आप लैपटॉप पे काम कर रहे हो तो आप इसको कम कर दो, 110 या 100 या 980 कर दो, 980 नहीं सॉरी 9080 करना, क्योंकि मैंने यहाँ पे रैम लिखा हुआ है, तो आप एक्स्ट्रा जीरो ऐड कर सकते हो। तो ये 1400 पिक्सल है, ठीक है। अगर आप 1200 पिक्सल वाले लैपटॉप पे हो तो गाइस आप फिर 1400 लिख के काम ही नहीं होता, आपके बाहर निकल जाएगा। मैं तो 27 इंच वाले में काम कर रहा हूँ ना, ठीक है। सो कंटेनर, अब इसके अंदर मैं चलता हूँ एक और डिव, यहाँ पे मैं चलता हूँ class, I have a grid, then we have a navbar and then we have a navbar का ग्रीड। अब हाँ इतना मैंने कर दिया। अब इसके अंदर we have our image, image की नीड नहीं है, मैं एच वन में मेरा जो नाम है and that is world atlas, ठीक है। एंड यहाँ पे मैंने इसको एक क्लास दे रखा है दैट इज़ योर लोगो, ठीक है। अब ये जो मेरा एच वन है, मैं चाहूँगा लोगो पे जब भी कोई क्लिक करे तो क्या हो कि वो हमारा जो होम पेज है वो वहाँ पे आ सके। तो उसके लिए we have a nav link always with us, ठीक है। इसको alt and then up arrow key करूँ, प्रेस करूँगा तो मैं इस तरीके से ऊपर नीचे कर सकता हूँ। एंड नेव लिंक में आपको एक एक्स्ट्रा एट्रीब्यूट पास करना पड़ता है, that is your to, and यहाँ पे अब आप बस एक कॉमा दे दीजिए, आई मीन एक फॉरवर्ड स्लैश दे दीजिए, इट मीन्स कि ये आपका होम का जो है पाथ है, ठीक है। नेव लिंक को भी आपको control and then space and आपको इसका जो भी React Router DOM है वहाँ से आपको इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा।
All right, so this is our logo and container के अंदर जो ग्रिड है एक को लेफ्ट एक को राइट करने के लिए मेरा काम हो गया, तो ये मेरा काम हो गया। अब यहाँ पे we need to go with the nav, here we need to go with our U L, here L I into four या five, I guess it's a five है ना, तो कुछ इस तरीके से, and control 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 press कीजिए। अब इस एल आई के अंदर आई गेस मैंने या मैंने यहाँ पे अब नैब लिंक रखा हुआ है इस तरीके से, एंड मैं यहाँ पे चलूँगा एंड चलो मैं होम लिख के छोड़ देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। सो, अब मैं क्या करूँगा यहाँ पे आ, एक काम कर सकता हूँ ना कि बार बार लिखने से बेटर मैं सबको एक साथ यहाँ पे टू पे टारगेट कर देता हूँ एंड फॉरवर्ड स्लैश, ठीक है। कुछ तो गड़बड़ हो गया यहाँ पे, it's a two equal to इस तरीके से एंड एक फॉरवर्ड स्लैश, ठीक है। ऑलराइट परफेक्ट। अब होम का तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट यहाँ पे आई नीड अबाउट किसके लिए, अबाउट कंपोनेंट के लिए, ठीक है। तो जब भी कोई अबाउट वाले पेज पे या हमारा जो नैब बार है उस पर क्लिक करेगा तो वो अबाउट पेज पे चला जाएगा। एंड ये होगा गाइस आपके C O U N T Y T R Y country के लिए। सो ये जाएंगे आपके कंट्री के पास। So we are, we are done with our contact. तो यह मेरा काम हो गया। दिस इज आवर हेडर, एकदम सिंपल था। Logo on the left hand side, nav bar on the right hand side, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे चलूँ तो ये आपका कुछ इस तरीके से आपका ये बन के रेडी भी हो गया। अब आप सोच रहे हो ये कैसे बन गया अपने आप, तो अपने आप तो नहीं बना है, मैंने यहाँ पे कोड लिखा हुआ है। मैं अगर आपको app dot C S S पे लेके चलता हूँ। सो गाइस, जैसे कि मैंने आपसे कहा था आज का हमारा जो फाइनल प्रोजेक्ट है एकदम ऑसम है, मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगा, ठीक है। सो सबसे पहले तो कंटेनर मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ, मैक्सिमम विड्थ 140 मैंने रखा, लेकिन आपको अपने कंप्यूटर का जो पिक्सल साइज है उसके बेस पे रखना है। मेक श्योर लाइक आप fifteen percent on the left hand side and then fifteen percent on the right hand side, उतना छोड़ के बाकी का जो भी सेवेंटी परसेंट में आप गुजारा करो। मार्जिन ऑटो अगर मैं ना करूं तो आपका ये जो डेटा है सबके सब आप देखोगे तो राइट इस तरीके से स्टार्ट हो जाएंगे फ्रॉम लेफ्ट से उतना, एंड ये पूरा जगह खाली हो गया, समझ रहे हो? देखो ना ये जगह। तो मार्जिन ऑटो से क्या होगा, लेफ्ट एंड राइट साइड में इक्वल स्पेस वो छोड़ देगा, बेसिकली पैडिंग। तो मार्जिन ऑटो इसलिए रहता है। ग्रिड का तो ये डिस्प्ले ग्रिड हो गया, एंड ग्रिड टू कॉलम्स, चलो सिंपल है बेसिकली, आ, मुझे दो डब्बे चाहिए, एक लेफ्ट साइड को एक राइट साइड को, that's why grid two columns. Grid three columns मतलब मुझे एक सिंगल रो पे आई नीड थ्री कॉलम्स, एक रो पे तीन कॉलम्स। ये ग्रिड टेम्पलेट कॉलम्स मतलब एक रो पे मुझे चार कॉलम्स चाहिए, चार डब्बे चाहिए। एंड गाइस मैं वन, वन लास्ट टाइम मैं आपसे विनती करता हूँ, आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, ये जो मेरा world best C S S code है ना, आई मीन मेरा जो वीडियो है, बस आप एक बार विनती करता हूँ, बस आप एक बार देख लीजिए, पसंद नहीं आए तो आप अनसब्सक्राइब करके कभी मत देखना मेरा चैनल, इतना भी चलो मैंने दिया गारंटी। जी हाँ गाइस, तो आप देख सकते हो इतना भरोसा है मुझे मुझ पर कि मैंने बहुत मेहनत की, मतलब 12 घंटे का आपको सीएसएस कहीं मिलेगा भी नहीं, and with full guys animation के साथ। आप एक बार देखिए grid and then flex box पूरा एनिमेशन के साथ है, आपको पता चल जाएगा, है ना। क्योंकि मैं अगर इसको एक्सप्लेन करने जाऊँ तो आप में से बहुत सारे लोग गाली करोगे कि भाई एक तो इतना बक बक करा, ऊपर से React में अभी तक एक घंटा हो गया, React का तो कुछ भी बताया नहीं, H T M L C S S भी पढ़ा ही है। बट क्या करें, React में ये होता ही है, ठीक है। टेलविंड यूज़ करोगे तो उसमें तो और झंझट लगता है मुझे वो, ठीक है। सो ये हमारा हेडर आ गया। सबसे पहले जो हमारा हेडर था, एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि मैंने हाइट यहाँ पे 10 दी है, मैंने अगर 30 कर दी होती तो ये आपकी हाइट कुछ इतना बड़ा हो जाता। अगर आप ध्यान से देखोगे आपका हाइट इतना बड़ा हो गया। देखो यहाँ पे आप क्लियरली देख रहे हो, एकदम ब्लैक है, वो ये है। आपको और बेटर तब समझेगा अगर इसको मैं रेड कर दूँ। देखो दिस इज आवर हाइट। तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊँ, ठीक है। एंड या इसको मैं 10 ही रहने देता हूँ। बॉक्स शैडो मैंने हल्का सा दे रखा है, एंड I know ये पूरा ब्लैक इसलिए आपको इतना पता नहीं चल रहा, बट हाँ अगर मैं वाइट कर देता तो आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे आइडिया आ जाता। एंड कहीं ना कहीं ये 1 पॉइंट इसको अगर मैं 5 कर देता तो आपको देखो इस तरीके से यहाँ पे डिफरेंस क्लियर दिखाई दे रहा है यहाँ पे। बट लेट्स को भी 3, मैं भंग नहीं करना चाहता इसको, तो अब ये अच्छा दिखाई दे रहा है, ठीक है। एंड विड्थ 100% रखा है। कंटेनर का भी हाइट मैंने 10 रख दी ताकि इनको मैं सेंटर पे रख सकूँ। And we have this nav bar का grid, if you remember here we have this nav bar वाला ग्रिड, ये देखो नैप बार का ग्रिड, ठीक है। यहाँ पे मैंने बस कुछ नहीं किया है, ग्रिड टेम्पलेट कॉलम्स की मदद से अगर आपको दिखाऊं मैं, ठीक है। So, uh, we have, uh, this particular part, या परफेक्ट, कहीं ना कहीं ग्रिड या परफेक्ट सी, मैं यही आपको दिखाना चाहता था। यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि बाय डिफॉल्ट आपको पूरा बता देता है 1 बाई 2 एंड देन 2 से 3। बेसिकली ये हमारा पहला, ये दूसरा, तो 0.5 एफ आर इसको दिया, ये 1 एफ आर इतना है। तो मतलब यहाँ पे ये जो साइड है उसका हाफ मैंने मेरे जो लोगो है उसको दी हुई है। ये सब के ऊपर मैंने मेरे सी एस एस कोर्स में बताया, प्लीज़ देख लीजिएगा। So this is how grid आपको बताता है ये क्या है क्या नहीं, बहुत सारी चीज़ आप इसके साथ कर सकते हो। तो ये आपका ग्रिड है। मैंने वहीं उसके अंदर ये जो पर्टिकुलर पोर्शन आपको दिखेगा अभी, ये वाला, ये फ्लैक्स है। तो ये देखो फ्लैक्स में भी आपका ये पूरा इस तरीके से हो गया, जहाँ पे ये पता चल रहा है एक तो मैंने पूरा इस साइड को गैप दिया है एंड इनके बीच में भी एक एक गैप है। यहाँ पे अगर आप देखोगे इनके बीच में भी कुछ गैप है, ठीक है। तो ये मैंने कैसे किया होगा, है ना। ऑल, ऑल राइट, यहाँ पे एक एक्स्ट्रा होम आ गया, तो वो भी बहुत ईजी है। नैप के अंदर जो मेरा यू एल है, डिस्प्ले फ्लैक्स किया, justify content flex end, that's why, that's why flex end मतलब एकदम एंड में लेके जाओ, एंड स्टार्टिंग में ये पूरा खाली है, फिर वो एंड से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। And then we have our gap, उनके बीच का जो गैप है इसके कारण कलर ये एंड कलर ये, एंड हैमबर्गर मेन्यू को डिस्प्ले फिलहाल अभी मैंने नन रखा है, वो मैं आपको एट दी एंड में बताऊंगा कि हम उसको रेस्पॉन्सिव कैसे बना सकते हैं, but for the time being now अभी बस आप इतना ही ध्यान दीजिए, ठीक है।
ऑलराइट, तो ये आपका हो गया परफेक्ट। ना ये तो बहुत ईजी है हमारा हीरो सेक्शन। जस्ट एक डिव मुझे लेना है, ये होगा मेरा पेरेंट डिव, उसके अंदर एक मेरा ये चाइल्ड डिव, ठीक है, एंड, uh, दूसरा होगा मेरा एक और ये चाइल्ड डिव। तो ये एक चाइल्ड डिव एंड दूसरा चाइल्ड डिव, तो एक पेरेंट के अंदर दो डिव मुझे लेना है। Now again it's totally up to you, इधर you can go with grid और you can go with the flex box, and उसके बीच का ये जो गैप है आपको देना है, मतलब इस तरीके से ये आपको काम करना है, ठीक है। So, uh, we are done with our, uh, header part, ठीक है, इसको मैं हटा रहा हूँ। Uh, we have our app dot J S X, इसकी कोई मुझे नीड नहीं है, होम पे मैं चलूँगा, ठीक है। सो होम पे मैं गया, let's go with our main. So automatic suggestion आता है वैसे तो मेन, ठीक है। मेन के अंदर we have one main our div, uh, let's go with, uh, class name container, ठीक है। इसी कंटेनर पे ही मैं ग्रिड दे देता हूँ and we have a grid two columns. ये तो अब मैंने आपको अभी दिखाई दिया था grid and grid two columns, एक को लेफ्ट साइड एक को राइट साइड करने के लिए, दोनों को one F R one F R मैंने स्पेस दी हुई है। अब यहाँ पे भी मेरे पास कुछ क्लास नेम है, या it's a hero section, it's a hero and then we have a section and इसको मैंने मेन करके दे दी, ठीक है। ऑलराइट, सो ये जो पर्टिकुलर डिव आपको दिखाई दे रहा है, this is our parent div. इसके अंदर दो मुझे दो डिव लगेंगे, एक होगा मेरा कंटेंट का, दूसरा होगा मेरा इमेज का, ठीक है। इक्वल टू गाइस यहाँ पे आप दे दीजिए, अ, हीरो टेक्स्ट या hero, let's go with, uh, content, ठीक। इसी के नीचे आइए, एक डिव आइए, यहाँ पे क्लास नेम आइए एंड इसको नाम दे दीजिए हीरो आपका इमेज, ठीक है, इस तरीके से परफेक्ट, ठीक है। अब ये जो मेरा डिव है इसके अंदर अगर आप देखोगे, so we have one heading, we have one paragraph and then we have one button, simple right, heading paragraph and button, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे चलता हूँ, so we have our heading, we have our paragraph and इन दोनों को मैंने एक क्लास दे रखा है heading extra large and then paragraph. अब ये जो मेरा बटन है, सो गाइस बटन तो इट्स सुपर डुपर ईजी, मैं यहाँ पे चलूँगा एंड मैंने बटन पास कर दी। अब all right, all right, finally आपके माइंड में आ सकता है what is this F A long arrow alt right. So ये एक कंपोनेंट है। अब अभी तक तो ऐसा कुछ कंपोनेंट मैंने नहीं बनाया, तो यहाँ आई मीन यहाँ पे ये कंपोनेंट कहाँ से आया? तो ये जो कंपोनेंट आ रहा है, याद है मैंने आपसे क्या कहा था, हम एक आइकन्स यूज़ कर रहे हैं एंड वो ऑल इन वन आइकन है आपका React आइकन्स, ठीक है। तो React आइकन्स पे आपको जाना है एंड, uh, बस आप एक काम करो, यहाँ पे आपको क्या चाहिए, एक राइट एरो चाहिए। राइट एरो क्यों चाहिए? क्योंकि मैंने यहाँ पे राइट एरो यूज़ की है इस जगह पे, ये देखो ना राइट एरो यहाँ पे, राइट। तो वो राइट एरो मुझे कहाँ से मिलेगा? ऑब्वियसली React आइकन्स हम यूज़ कर रहे हैं। सो यहाँ पे आप बस क्या लिख दो, right arrow. So the moment आप ये करते हो तो इतने सारे, अ, पैकेजेस जो है आपके आइकन्स के, उसमें से filter होके इतने सारे राइट एरो आपको मिल रहा है। Now it's totally up to you कि आप कौन से राइट एरो को यूज़ करना चाहते हो। सो, अगर आप देखोगे तो मैंने जो यूज़ किया it's F A long arrow, कहीं ना कहीं मुझे वो ये वाला लग रहा है। So it's F A long arrow. तो ये जो पर्टिकुलर या see so here we have this import वाला code and then we have this, ये देखो कंपोनेंट का कोड। तो देखा ना, यहाँ पे मैं अपने मन से कुछ नहीं कर रहा हूँ, जो इन्होंने बताया है वही हम फॉलो कर रहे हैं। तो इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है, एंड मैं यहाँ पे चल के इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। एंड ये जो लोगो है इसको भी, आई मीन ये जो कंपोनेंट है कॉपी की एंड पेस्ट क्या करूँ, ऑलरेडी इधर पड़ा हुआ है, ठीक है। सो या मेरा ये काम हो गया। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ and I think this time इतना क्लियर आपको दिखे, ओ, ओ माय गॉड ये क्लियर दिख रहा है, बहुत अच्छी बात है ये, ठीक है। अब आ, रही बात इमेज की, सो, मैं आपको बताता हूँ कि जब भी आप इमेज के साथ डील करते हो now React application, then best practice यही है कि we have a public folder over here. इस पब्लिक फोल्डर के अंदर आप एक फोल्डर क्रिएट कर लीजिए जिसका नाम होगा आपका इमेजेस या इमेजेस, जो भी आपको मन हो। एंड उस इमेजेस के अंदर गाइस आपके जो भी इमेज है आप पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। मैंने कंट्रोल एस सेव कर दी एंड या we have oh my God, अभी तक सॉरी मैंने इमेज का कोड भी नहीं लिखा। So this is our image वाला कोड एंड यहाँ पे आके आप इमेज आइए एंड जो आपका सोर्स होगा यहाँ पे अब आपको कुछ नहीं करना है, रिलेटिव पाथ एब्सोल्यूट पाथ कुछ लेना देना नहीं है, खाली फॉरवर्ड स्लैश दे देना, खाली इमेजेस लिखना, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट ना हम जब भी हम आई मीन जब भी हम सोर्स के साथ काम कर रहे हैं एंड फॉरवर्ड स्लैश अगर आप कुछ भी लिखते हो ना इमेज में तो बाय डिफ़ॉल्ट वो पब्लिक के अंदर ही चला जाता है वो, ठीक है, आप ऐसा समझना। एंड यहाँ पे वी हैव वर्ल्ड ऑप्शन नहीं आ रहा है, dot P N G, alt tag, it's always important to add alt tag. तो वर्ल्ड वर्ल्ड ब्यूटी लिख देता हूँ, चलो ठीक है, ठीक है, इतना मैंने किया। अब मैं यहाँ पे आता हूँ तो आपको कुछ इतना बड़ा दिखाई दे रहा है। अब हम एक काम करेंगे, obviously we need to add a class name, right. So banner image, ठीक है। ऑल राइट गाइस, तो सिंपली कंट्रोल एस सेव कीजिए, इधर आइए एंड या दिस इज इट. ये कितना ऑसम एंड प्यारा लग रहा है। ऑल राइट, मैं अब आपको इसका जो हमारा कोड है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, बिल्कुल चिंता मत कीजिए, मैं यहाँ पे आऊँगा। So this is our hero section, hero section and then container में अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैंने मार्जिन दी है ऊपर एंड नीचे से नाइन रैम नाइन्टी पिक्सल का। पैडिंग मैंने ऊपर और basically from all the four direction three point two का देकर रखा हुआ है। आई मीन आप ना दो तो भी चलेगा, बट इट जस्ट थोड़ा सा खुला स्पेस दिखाने के लिए। एंड गैप देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि गैप ही है जिसके चलते गाइस यहाँ पे आपको अच्छा लग रहा है वो, ठीक है। Here we have a grid, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देख लीजिए ना, या आपको दिख रहा है, देखो ये बीच का ये जो गैप है ये बिकॉज इसके कारण आया, कहाँ गया, इसके कारण आया गैप 6.4, ठीक है। ये आपका गैप है, ये आपका लेफ्ट साइड, ये आपका right side. And by the way जब हम मोबाइल पे जाएंगे तो मैंने ऑर्डर चेंज किया हुआ है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। सो ये आपका पैराग्राफ का कुछ ये आपका कोड है। पैराग्राफ को मैंने मार्जिन ऊपर और नीचे से अगर आप ध्यान से देखोगे, चलो मैं इसको ऐसा देखो ना, पैराग्राफ के ऊपर और बीच नीचे दोनों साइड गैप है because of this one particular code. ये गाइस आपका हेडिंग एक्स्ट्रा लार्ज उसका ये कोड है। फॉन्ट साइज एक क्लैंप एक न्यू तरीका है, ठीक है।
चेकआउट कर सकते हो what is clamp all about, अभी बताने जाऊँगा तो वो हो जाएगा, बट हाँ मैक्स ये आपका स्टार्टिंग है, मैक्सिमम इतना मिनिमम इतना, कुछ इस तरीके से ही है। Then font height, line height and then letter spacing मैंने करके रखी हुई है यहाँ पे। एंड uh, ये आपका हीरो इमेज है जिस पे मैंने display flex basically horizontally and vertically centre पे पाने के लिए करके रखा है। एंड बैनर का जो इमेज है उसका वेट मैंने हंड्रेड परसेंट कर दी। एंड यहाँ पे जब वो नाइन नाइन्टी के नीचे जाएगा, बेसिकली आपका रेस्पॉन्सिव कोड है, तो बाय the way guys ये ऐसा कुछ कोड है नहीं, वी हैव, ठीक है। सो ये हीरो देखो ऑर्डर मैंने चेंज कर दी, हीरो कंटेंट जो था पहले आगे था ना, वो वन लिखा, इट मीन्स जीरो से स्टार्ट होता है। तो अगर ये वन है मतलब जीरो में तो कोई तो था, तो इमेज ऊपर ये नीचे। देन ये बैनर इमेज जो भी होगा एट्टी परसेंट मैं कम कर दूंगा एंड ऑर्डर इसको मैंने जीरो दिया हुआ है यहाँ पे, बस ख़त्म। तो ये हमारा हीरो पेज जो कुछ ऐसा है बन के रेडी है। So now let's tackle our about page. इधर का अबाउट पेज बन गया तो उसे कोई आप होम पेज पे कैसे दिखा सकते हो मैं वो आपको बताऊंगा। एंड बिलीव मी बने रहिए, हम हमारा ये जो पार्ट है सब कुछ एकदम आराम से देखेंगे। मैं बस ये चाहता हूँ कि एक एक चीज़ आपको पता चले यहाँ पे कैसे हो रहा है, एक एक चीज़ कैसे रेस्पॉन्सिव होती है, ठीक है। सो ऑल राइट गाइस, इसको मैं हटाता हूँ। ऑल राइट गाइस, तो अब हमारा जो अबाउट पेज है उस पर हम चलते हैं, ठीक है। So this is our about page. And about page पे जैसे कि मैंने आपको दिखाया what we need to do, we need to create this beautiful interesting facts वाले जो भी डेटा है वो, ठीक है। एंड ब्यूटी अब ये है कि हम सिर्फ वो एक ही बार वो पीस ऑफ कोड को लिखेंगे एंड ये सब कुछ हमें ऑटोमेटिक मिलेगा। उसके बाद उस जेसन फाइल में आपको जितना डेटा डालना है डालो, ऑटोमेटिक टक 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 वो आता जाएगा। So this is the beauty and it's all about your component. तो फाइनली React का आप कुछ यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है, सिंपल तरीके से। सो देखो कैसे, सबसे पहले अब इतने सारे डेटा है, मैं कहाँ से लिखूंगा, मुझे तो नहीं लिखना, मुझे एक इसका एक एपीआई बनाना है। तो आप चाहो तो हम रियल में एपीआई भी बना सकते हैं। यहाँ पे आप वीडियो देख सकते हो, मैंने कंप्लीट बैकएंड में कैसे एपीआई क्रिएट करना है बताया है। But for the time being now मैं आपको एक जेसन बना के दिखाऊंगा। एंड ये जो कंट्री है यहाँ पे हम एक्चुअल एपीआई के साथ खेलेंगे, ठीक है। तो अभी क्या करना है आपको, सो सोर्स फोल्डर पे आइए, एक न्यू फोल्डर बनाइए एपीआई, उसके अंदर जाइए एक न्यू फोल्डर बनाइए, आई मीन एक न्यू फाइल क्रिएट कीजिए। एंड आप लिख सकते हो country C O U and country data dot A P I, कुछ आप not sorry A P I आपको जेसन लिखना है, ठीक है, जेसन लिख के आप छोड़ दीजिए। अब यहाँ पे मेरे पास ऑलरेडी डेटा है, so copy and then paste. And don't worry, ये आप कहीं से भी उठाओ, मैंने तो चैट जीपीटी से उठाया, मैं खुल्लम खुल्ला बोल रहा हूँ यार, मतलब मैं क्यों लिखूँ खुद से इतना सारा। मैंने चैट जीपीटी को बोला मुझे कुछ भी दस interesting fact about the world, जिसके अंदर आईडी, कंट्री का नाम, capital, population and then interesting fact, ये पर्टिकुलर पांच की होने चाहिए, फील्ड्स होने चाहिए एंड उसकी वैल्यू आप देके मुझे आप दे दीजिए। तो चैट जीपीटी ने मुझे कुछ इस तरीके से इतना सारा डेटा दिया। अब यहाँ पे आप जितना भी डेटा आपको अपने मर्जी से ऐड करना हो, जिस कंट्री के लिए ऐड करना हो, आप यहाँ पे कर सकते हो। सो, मैं यहाँ पे चलता हूँ। ये आपका पहला काम तो यही है। And make sure it's your array of an objects, array of an objects, ठीक है। सो अबाउट पे आइए, ध्यान से देखना। सो, अगर आप अबाउट पेज पे आते हो तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो we have one heading, no matter what we have one heading जिसमें सिंपल एक टेक्स्ट है। But then we have one our card. एक बार वो कार्ड में आपके इतने सारे डेटा आपने एक बार बना लिए, बाकी ये सब ऑटोमेटिक हो रहा है, ठीक है। तो मुझे एक ये हेडिंग एंड मुझे कार्ड का एक लेआउट, एक डिज़ाइन क्रिएट करना है बस। uh, आप सेक्शन अबाउट दे दीजिए एंड इसी को ही आप कंटेनर करके भी दे दीजिए। एंड आपको मालूम है कि कंटेनर में क्या है, कंटेनर में बस जो भी आपका हंड्रेड परसेंट विड्थ है, मैं सेवेंटी परसेंट बोल रहा हूँ ताकि पंद्रह इधर पंद्रह उधर से वो छूट जाए। वंस इतना हो जाता then we need one paragraph. एकदम बच्चा है, एक पैराग्राफ मैंने ली, but let's go with H two. एक क्लास नेम दे दिया मैंने container title and here are the interesting facts. एक बी आर दे दी मैंने and then we are proud of, simple, ठीक है। अब यहाँ पे मैं चलूँगा, एक डिव लेता हूँ, ठीक है। ये बेसिकली अब हमारे कार्ड्स होंगे। So it's a class name and yeah we have I gets gradients card, ठीक है। ये हमारा मेन पेरेंट है, इसके अंदर मैं चलूँगा, लेट्स हैव वन डिव, ठीक है। इसको एक नॉट चिल्ड्रन, इसको एक क्लास नेम देता हूँ। क्या दिया है मैंने, कार्ड दिया हुआ है, ठीक है, कार्ड दे रखा है। अब इतना मैंने कर दिया, ध्यान से देखना क्या है यहाँ पे, ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, क्या ही है, एक वर्ड है, ठीक है। एक एच वन ले लो, चलो एच टू ले लो। एक आ, दिख रहा है कि एक स्पैन टैग में एक वैल्यू दे के रखी हुई है, वो सेम चीज़ मुझे रिपीट करना है एक बार, दो बार, तीन बार, मतलब इतना ईजी है, राइट। सो कैसे होगा देखो। सो गाइस मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे एक और कंटेनर ले रहा हूँ मैं, ताकि उनके बीच भी और स्पेस मुझे मिले। So we have a container and मैंने B G hyphen blue and then box, ये जिसके कारण आपको आउटर ब्लू बॉर्डर दिख रहा है वो ये है। सो गाइस इसके नीचे चलेंगे। अब इस एक पैराग्राफ है सिंपल सा जिसपे we have a card title, ठीक है। यहाँ पे कंट्री का नाम फिलहाल के लिए चलो मैं इंडिया करता हूँ, ठीक है। देन मैं एक और पैराग्राफ लूँगा, इसको एक क्लास नेम दिया है क्या, ऑल राइट, इसको मैंने कोई क्लास नेम नहीं दी, बट हाँ इसके अंदर मैं एक स्पैन टैग ले रहा हूँ जिसको एक क्लास नेम मैंने दे रखी है कार्ड का डिस्क्रिप्शन, ठीक है। एंड uh, यहाँ पे अगर आप देखोगे so we have this capital population ऐसे करके है, तो ये जो कैपिटल है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एंड इसी के अंदर ही मेरा वो वैल्यू होगा एंड that is, एक सेकेंड, कैपिटल जो है, अब न्यू दिल्ली लिखो या आप खाली दिल्ली लिख दो, ठीक है, परफेक्ट, ठीक है। अब इसको ही मैं कॉपी करूँगा, पेस्ट एंड then paste. मैंने ये इसलिए की because we have a population, then we have our interesting fact, right? So it's our interesting fact. And इसको मैं कैपिटल भी कर सकता था एंड आई जस्ट रियलाइज कि मैं एक स्पेस छोड़ सकता था यहाँ पे, एन पी को भी हम कैपिटल कर सकते थे। एंड पॉपुलेशन फिलहाल आई थिंक वर्ल्ड में नंबर वन है हम, ठीक है। तो मैं कुछ भी लिख देता हूँ, मुझे एग्जैक्टली आइडिया नहीं फिलहाल। Interesting fact, awesome, we love India, ठीक है, कुछ भी आप लिख सकते हो। यही ब-, सबसे बड़ी फैक्ट है कि हम प्यार करते हैं, ठीक है, ए-, एकता में ही सबसे बड़ी जीत है। सो, uh, हो गया ये, यहाँ पे हम चलते हैं। सो ऑल राइट, यहाँ पे तो कुछ दिखेगा नहीं, होम पेज पे कुछ दिखेगा नहीं, आपको कहाँ जाना पड़ेगा देखने के लिए, अबाउट पे जाना पड़ेगा। तो आप अगर यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो मुझे कुछ जो इस तरीके से दिखाई दे रहा है। आई I mean mean, कहीं ना कहीं पक्का हमने सी एस एस में कुछ गड़बड़ की है, तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है, मुझे मालूम है कहाँ गड़बड़ हुआ है। यहाँ पे it's not a container, it's your container card. जादू देखोगे, so three two one and boom guys, see this is it. ये देखो आपका ये कार्ड बन के रेडी है ना। अब मुझे आप एक बात बताओ, चलो यहाँ पे तो एक कार्ड था, लेट्स से आपको अब नेपाल ये सेकंड कार्ड बनाना है, आप पता है क्या करते, मुझे मालूम है आप क्या करते। ये जो इतना जो कोड आपको दिख रहा है ये राइट, ये जो कोड आपको दिख रहा है इसको आप कॉपी करते, पेस्ट करते and let's say for Nepal, India के बदले अब आप नेपाल लिख रहे हो इस तरीके से। तो देखो अब ये आपका नेपाल भी बन के रेडी। लेट्स से आप यहाँ पे चले, आपको अब दूसरा पाकिस्तान के लिए चाहिए, सो अब आप क्या करोगे, तो इस तरीके से मैंने लिख दिया, ठीक है, पाकिस्तान। तो अगर आप देखोगे ध्यान से, सो इंडिया नेपाल पाकिस्तान है, लेकिन कहने का मतलब ये है कि यार पूरा का पूरा तो सेम ही तो है, पूरा का पूरा तो सेम है, तो मैं क्यों बार बार यही सेम पीस ऑफ कोड को रिपीट कर रहा हूँ। मैं ये जो मेरा एच टी एम एल का जो कोड है, बेसिकली हमारा ये जो जे एस एक्स वाला कोड है, मैं क्यों बार बार इसको रिपीट कर रहा हूँ। मुझे मालूम है कि खाली चेंज होता है तो ये कंट्री का नाम चेंज होता है, ये उसकी जो भी कैपिटल है, उसकी जो पॉपुलेशन है एंड जो फैक्ट है, बाकी ये पूरा का पैराग्राफ टैग, स्पैन टैग, ये पूरा का पूरा ये डीप कार्ड फाड़, ये सब कुछ तो सेम ही है। तो इसीलिए ही अब हमें यहाँ पे React काम आने वाला है। हालांकि वो आप जावास्क्रिप्ट में भी कर सकते थे, इन सबको मैं हटाऊंगा। मैंने क्या कहा था, सिर्फ दस लाइन में आपका सब कुछ होने वाला है, ठीक है। ये सब कुछ मैंने हटाया। ये देखो एक चीज़ कॉमन है कि ये जो पार्ट है यहाँ पे हर बार वो रिपीट हो रहा है। So that's why we have our A P I, ठीक है। अब इस ए पी आई को मैं गेट करूंगा मेरे अबाउट पेज पे, कहाँ पे, मेरे अबाउट पेज पे, ठीक है। So it's a const, sorry const लिखने की नीड नहीं है, डायरेक्टली इंपोर्ट कर लो। यहाँ पे आप नाम दे सकते हो country फैक्ट्स फ्रॉम आपका ये dot dot forward slash we have A P I forward slash country JSON, ठीक है। ये जो है आपका इसके अंदर वो एरे आ चुका है। इसके अंदर क्या आ चुका है गाइस, हमारा वो पूरा का पूरा डेटा आ गया जो कि एक एरे है। एंड एरे को हम बहुत इजीली मैप मेथड की मदद से लूप चला सकते हैं। तो ये ग्रेडियंट्स के नीचे मैं जाऊंगा, ठीक है, जावास्क्रिप्ट की दुनिया के अंदर मैंने घुसा, कदम रखिए map method. And guys if you don't know what is this map method then I highly recommend to check out my React complete series playlist, आपको यहाँ पे सब पता चल जाएगा, ठीक है। कुछ भी डाउट आता है map method by Thapa Technical, React map by Thapa Technical, इस तरीके से लिखो आपको मिल जाएगा, ठीक है। सो देखो ये आ गया। एंड कभी भी आप मैप मेथड यूज़ करते हो तो we have a current country data या करंट एलिमेंट, ठीक है। तो फिलहाल ना मैं खाली कंट्री कर देता हूँ यहाँ पे, कंट्री, करंट कंट्री जो भी होगा इस तरीके से। एंड यहाँ पे अब आपको रिटर्न करना है। एंड ये वाला जो पर्टिकुलर पीस ऑफ कोड है इसको हटाओ एंड यहाँ पे पेस्ट कर दो। सिर्फ इतना मैंने किया, राइट, सिर्फ इतना अगर मैं करता हूँ, ऑल राइट, तो यहाँ पे अब एक प्रॉब्लम क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। एंड बेसिकली इसके कारण भी हो रहा है वो, ठीक है, ऑल राइट, ठीक है। ये मुझे इस तरीके से वार्निंग बता रहा है क्योंकि जब भी आप मैप मेथड यूज़ करते हो लूप चलाने के लिए, then you need to always pass a key props. आपको एक की प्रॉप्स पास करना है जो कि आपका मेन है, उसी के बेस पे ही वो पूरा बताता है कि कौन किससे अलग है। सो, यहाँ पे आपको की प्रॉप्स पास करना है। एंड बाय डिफॉल्ट कंट्री वाला जो पार्ट है वी हैव आ आईडी जो कि always unique and then different रहेगा वो। So what I can do is over here मैं डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ, कॉन्स्ट वी हैव आईडी, ठीक है। देखो ना आईडी है, कंट्री का नाम है, then we have a capital, then we have a population, and then what we have, we have a interesting fact, ठीक है। सो जस्ट एक कॉमा दे दे दीजिए इनके बीच में ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। Perfect, and it will be equal to our country, this is it. तो ये मैंने डिस्ट्रक्चर कर दी। अब मैं यहाँ पे ना कंट्री डॉट आई डी लिखने के बदले, क्योंकि मैंने तो डिस्ट्रक्चर कर ली है, मैं सिर्फ लिख दूंगा आई डी, ठीक है। इतना मैंने किया। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो ये देखो मुझे वंस बेसिकली एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, मुझे आठ इस तरीके से ये डेटा आ गया। यानी कितना प्यारा, कितना ऑसम लग रहा है। सो गाइस इसी बात पे लाइक, हमारा लाइक टारगेट इस वीडियो का ज़्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ फाइव थाउजेंड लाइक्स, जो कि बहुत कम है, आप कर सकते हो। एंड मैं आशा करता हूँ कि गाइस ये वीडियो देखने के बाद अब हमारा चैनल में जो वन मिलियन सब्सक्राइबर जरूर हो जाएगा। तो देखो कितना ईजीली हमारा इतना सारा डेटा ऑटोमेटिक आ गया। अब बस क्या करना है, ये जो डेटा स्टैटिक था dynamic में बनाऊंगा, मैं लिख दूंगा कंट्री का नाम, ठीक है, इतना करते ही world, Nepal, Egypt, France, Brazil, Australia, Russia, China हो गया, है ना। कैपिटल पे मैं चलूँगा तो ये जो पार्ट है इसको मैं कैपिटल कर दूंगा। पॉपुलेशन पे चलूँगा तो ये जो पर्टिकुलर पोर्शन है उसको मैं dynamic बना दूंगा। ये जो इंटरेस्टिंग फैक्ट है उसको मैं यहाँ से हटा के इसको dynamic interesting fact and boom guys, see this is it, मेरा काम हो गया। हमारा होम देखो ना, ये पार्ट था, right, sorry this is our home and ये दिस इज आवर अबाउट। तो यही अबाउट पेज बन के रेडी मेरा होम पेज है। अब यही अबाउट पेज में जो भी मैंने बनाया उसको मैं क्या करूँगा, होम पे आ, आने की नीड नहीं है, या I guess it's sorry we have a home only <laughs> ठीक है। सो ये आपका होम है, हीरो सेक्शन। एक काम करता हूँ, ये जो मेरा कंप्लीट कोड है इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, मैं एक कंपोनेंट पे चल रहा हूँ, ठीक है। We have a component U I, यहाँ पे जाऊँगा hero section dot J S X, क्योंकि उसको मैं थोड़ा नीट एंड क्लीन बनाना चाहता था। Const we have a hero section, ठीक है, इस तरीके से रिटर्न एंड ये कोड मैं यहाँ पे पेस्ट कर दे रहा हूँ। अब ऑब्वियसली ये वो एक वार्निंग मुझे आ रहा है just because of this particular portion, इसको मैं हटाता हूँ। दिस इज इट, ठीक है। तो मैंने कुछ नहीं किया, जो कोड मेरा होम पेज के अंदर था उसको मैंने फर्दर एक न्यू कंपोनेंट बनाया हीरो सेक्शन एंड वहाँ पे उसको मैंने पेस्ट कर दी। अब होम में आके मैं क्या करूँगा, इसको हटा के इसको, ठीक है, आ, इस तरीके से पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो अब ये कितना इजी हो गया। क्यों मैंने ऐसा किया बोलने से, क्योंकि मुझे मेरे होम पेज पे, ठीक है, सिर्फ एक डेटा नहीं, मुझे अब मेरा जो अबाउट वाला पेज है वो भी चाहिए था यहाँ पे, अबाउट वाला पेज। तो अब देखने में कितना इजी हो रहा है, आपको पता लग रहा है ना कि मेरे होम पेज पे एक हीरो सेक्शन का कंपोनेंट है एंड दूसरा अबाउट पेज का एक कंपोनेंट है, ठीक है। इतना मैं करूँगा। So this is our about page, this is our home page and this is it, हो गया। सो, uh, देखो ये हम प्रोजेक्ट बना रहे हैं एंड इतना हमने बना लिया, ठीक है। सो, uh, एक एक चीज़ भी मैंने स्किप नहीं की, एक एक चीज़ हम यहाँ पे देख रहे हैं एंड कितनी ब्यूटीफुली ये मेरा बन के रेडी है। ऑल राइट, अब आपके माइंड में आ रहा होगा इसका सी एस एस किधर है अबाउट पेज का, क्योंकि ये दिखने में कितना प्यारा लग रहा है, राइट। ये आप खासकर आपका पूरा मन तो इसने ले, ले लिया होगा कि ये बॉर्डर मुझे मिल कैसे रहा है भाई, इतना प्यारा ये ऑसम मॉडर्न ये डार्क थीम हमें मिल कहाँ से रहा है। तो मैं आपको बताता हूँ, वापस आइए, ठीक है। ये आपको पता चल गया ना ट्रिक कैसे, जो भी अगर मल्टीपल डेटा हो तो एक फाइल बना दो आप, एक जेसन फाइल उसका। So let's go with over here about section.
सबसे पहले सेक्शन अबाउट में भी मैंने क्या कर रखा है कि ऊपर जीरो, लेफ्ट साइड से, सॉरी राइट से ऑटो एंड बॉटम से नाइन, नाइन्टी पिक्सल का गैप दी है मैंने, आपको पता चल जाएगा ओवर हियर, यहाँ नीचे इस जगह पे जब हम अभी फुटर बनाएंगे तो आपको क्लियर दिख जाएगा वो, ठीक है। देन ग्रेडियंट्स कार्ड, जो हमारा सारे कार्ड्स है उस पर अगर आप देखोगे तो display grid, grid template columns इतना, एंड मैंने ये करके रखा हुआ है। आप चाहो तो यहाँ पे grid and grid three columns कर दोगे तो भी काम चल जाता है, जस्ट मैंने थोड़ा सा डिफरेंट किया। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो द मोमेंट अगर आप 991 के अंदर जाते हो तब आपका सिर्फ वो एक ही कार्ड कहलाएगा, मतलब हम रेस्पॉन्सिव भी यहीं कर रहे हैं। कंटेनर का जो टाइटल है कुछ इस तरीके से, and by the way container का टाइटल मैंने रखा भी है क्या यहाँ पे? <laughs> या we have a container title over here, right, perfect. See, तो उसको हमने क्या किया हुआ है, टेक्स्ट अलाइन को सेंटर रखा है, पैडिंग जीरो करके रखा है, margin bottom, font size, colour, ये सब वो सब, ठीक है, सिंपल है। ये हमारा कार्ड का एक्चुअल लेआउट है कि मैक्सिमम विड्थ ज़्यादा से ज़्यादा पचपन रैम फाइव फिफ्टी ही होगा, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। बॉर्डर जीरो, विड्थ इतना, ये मार्जिन इनलाइन करके रखा हुआ है। ये कंटेनर का हमारा कार्ड है, याद है, जिसके चलते थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था, लेकिन फिर मैंने बोला अरे कंटेनर नहीं, ये कंटेनर कार्ड है, तो उसके चलते ये आपको दिख रहा है। एंड बैकग्राउंड कलर है, बैकग्राउंड क्लिप दे रखी है, border radius, padding, border position, simple सा है, नथिंग फैंसी। ये हमारा image, by the way we don't have any image, ठीक है, तो हटाओ इसको इस तरीके से। हाँ, अब ये जो पर्टिकुलर कोड है ये मैंने ऑनलाइन उठाया है, ठीक है, ऐसा नहीं मैं बना नहीं सकता, मैं बना सकता हूँ, लेकिन जो चीज़ आपको फ्री में मिल रहा है तो क्यों मेहनत करना उस पर, राइट। तो मैं झूठ क्यों बोलना आपसे गाइस, हम सब यही करते हैं, राइट। एक मतलब अगर आपको वो काम आता है एंड अगर आपको वही सेम चीज़ अगर करना पड़े एंड आपके सामने फ्री में रखा हुआ है तो हम वो काम क्यों करें, वो फ्री वाला उठा लेंगे, कोई प्रॉब्लम थोड़ी उसमें, राइट। वो तो यूज़ करने के लिए ही बनाया हुआ था। तो इस तरीके से यहाँ पे हमने ये डिफरेंट डिफरेंट बॉक्स बनाया। लेट्स से कि कल के यार आपको ये थोड़ा ये ये कलर पसंद नहीं आ रहा है, मुझे ना ग्रीन में, मतलब पूरी वैरायटी है आपके लिए गाइस, यहाँ पे पूरी वैरायटी है आप लोगों के लिए। चलो ब्लू नहीं ग्रीन बॉक्स चाहिए भाई मुझे, तो ये देखो आपका ग्रीन बॉक्स आ गया, ये देखो ज़रा ग्रीन आ गया। अरे ग्रीन नहीं भाई यार थापा भाई, मुझे ना ग्रीन नहीं चाहिए, मुझे येलो चाहिए, ठीक है। सो येलो चाहिए आपको तो येलो ले लीजिए। तो guys it's totally up to you कि आपको कौन सा कलर पसंद आ रहा है एंड आपके प्रोजेक्ट के थीम के बेस पे कौन सा कलर सूट हो रहा है, तो आप इनमें से कुछ भी आप उठा लीजिएगा। फिलहाल मेरे को ब्लू लगा तो मैंने ब्लू रख लिया, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो उसको करने के डिफरेंट तरीके, इस तरीके से एब्सोल्यूट टॉप, बेसिकली सब कुछ माइनस पे रखा है क्योंकि लास्ट के पार्ट में जाके बस मुझे वो दिखाना था। एंड जब भी आप ये बिफोर आफ्टर स्यूडो एलिमेंट्स के साथ खेलते हो, ये कंटेंट वाला प्रॉपर्टी बिल्कुल मत भूलना, वरना आपका सब निकल जाएगा, कुछ काम नहीं होगा फिर। एंड देन अगेन हमने उनको इस तरीके से देखो अलग अलग का अलग अलग कलर है, ठीक है। आप इसको पॉज करके देख लीजिए। And at the end we have this card का title, if you remember we have this card का टाइटल, ये वर्ल्ड नेपाल कंट्री नेम, ये आपका टाइटल है, सिंपल सा basic. And this is our card का डिस्क्रिप्शन जो कि आपका ये है, ये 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 अंदर के जो भी ये डेटा है, ठीक है। So this is your description. I hope guys अब तो आपके लिए सही है, क्योंकि आप यहाँ पे आराम से पॉज करके देख सकते हो क्या हो रहा है, क्योंकि इतना कुछ था ही नहीं, प्योर सी एस सही है। ऑलराइट, ठीक है, हमारा अबाउट भी खत्म हो गया।
एंड मैं ये नोटिस कर रहा हूँ कि यहाँ पे एक एक्स्ट्रा होम है, कंट्रोल पी हेडर पे आइए, एट द एंड में ये जो होम है इसको मारो गोली, उसकी हमें नीड नहीं है। परफेक्ट सी, alright. Now let's go with contact. Contact का हम एटलीस्ट वो यूआई बना लेते हैं। फंक्शनैलिटी तो मैं एंड में बताऊंगा, मतलब वो हालांकि सिर्फ दो ही लाइन का है, बट चलो मैं अभी बता देता हूँ, अभी बता देता हूँ क्यों आपको सस्पेंस में रखना है ना, मज़ा आ जाएगा। फाइनली आपको लगेगा हाँ React 19 का कुछ तो अब मैंने सीख लिया, ठीक है। सो, uh, हेडर्स को हटाइए, अबाउट को हटाइए, हीरो सेक्शन को हटाइए, आप होम को हटाइए, ठीक है। यहाँ पे आइए, let's go with our contact dot J S X file. यहाँ पे आपको आना है, ठीक है। एंड, uh, यहाँ पे अगर हम चलते हैं, हमारा जो कॉन्टैक्ट है, तो अगर आप देखोगे तो कॉन्टैक्ट में, uh, इतना कुछ ज़्यादा तो है नहीं। Like we have one heading, एक इनपुट फील्ड, दूसरा इनपुट फील्ड, एक text area, and then we have one button. I know ये थोड़ा सा यूनिक है, जहाँ पे एक कोने में सेंड लिखा है, ये लंबा रखा हुआ है, तो बस अलग-अलग तरीके मुझे हटके लगा तो हटके कर दिया मैंने बस, ठीक है, ठीक है। इसको हमने क्लास नेम दे के रखी है। So let's go with, uh, class name and, uh, क्या, uh, section hyphen and then we have a contact, ठीक है, ठीक है। इसके नीचे मैं चलता हूँ, ठीक है, क्लास नेम देता हूँ। And if you remember we have something <laughs> called, uh, container title, या राइट कंटेनर टाइटल, ठीक है। कंटेनर टाइटल मैंने आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ हमारे इससे प्रीवियस जो था अबाउट वाले पेज पे। And just we have a contact us, ठीक है। अब इसके नीचे मैं चलूँगा and, uh, let's have a form. फिलहाल अभी एक्शन पे मैं एज इट इज़ रख रहा हूँ। इसके नीचे मैं चलूँगा, we have one, uh, input field, ठीक है। टाइप टेक्स्ट दे दो, रिक्वायर्ड दे दो पहले ही, ठीक है। ऑटो कंप्लीट जो है, ऑटो कंप्लीट, या बाप रे ये भी मानना पड़ेगा, इज इट अ फॉल्स है ऑफ में गाइस, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज में ही हो गया हूँ, बट जो भी हो। एंड हाँ, प्लेस होल्डर आप दे दीजिए, प्लेस होल्डर, ठीक है, जहाँ पे आप लिख सकते हो, एंटर, your name, परफेक्ट, ठीक है। यहाँ पे आइए, make sure, make sure, make sure आपको भूलना नहीं है कभी भी, and that is to add ding the name attribute. You need to add name attribute guys, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एंड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप जो चाहोगे कि बैकएंड में जब आप डेटा पास कर रहे हो तो किस नाम से आप इस इनपुट फील्ड को डिनोट करना चाहते हो, तो यहाँ पे ये बेसिकली आपको लग रहा है कि हाँ ये तो एक यूज़र नेम है, तो आप यूज़र नेम इसको लिख दीजिए, ठीक है, एंड स्पेलिंग सही करके लिख दीजिए। So this is your input, ठीक है। And by the way guys, मेरे पास ऑलरेडी पड़े ये बेसिक सिंपल से। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने जस्ट इसको बाकी के भी कॉपी पेस्ट कर दिए, एक, अ, दूसरा इनपुट एक टेक्स्ट एरिया, ऐसा तो कुछ है ही नहीं यहाँ पे हाई फाई, है ना। सो, दूसरे में मैंने टाइप ईमेल रखा है, फॉर्म कंट्रोल एक क्लास ऐड कर दिया खाली क्लास नेम, ठीक है, थोड़ा सा स्टाइल कर सकूँ। फिर एक प्लेस होल्डर सेम है, नेम मैंने दिस टाइम इसको ईमेल दी है, रिक्वायर्ड रखा है ताकि बाय डिफॉल्ट वैलिडेशन भी हो जाए, ऑटो कंप्लीट ये आपका हो गया। टेक्स्ट एरिया में हमने क्लास का नाम रखा है, रोज दिखाया है 10, प्लेस होल्डर ये रखा है, नेम ये है, रिक्वायर्ड ऑटो कंप्लीट फॉल्स, ठीक है।
Let's go with a button and यहाँ पे आप सेंड लिख दीजिए, ठीक है, ऑलराइट, ठीक है। यहाँ पे आप चाहो तो इसकी वैल्यू दे सकते हो। एंड हाँ, जब भी आप अगर आप बटन लिख रहे हो don't forget to add type, uh, property जिस पे आपको लिखना पड़ेगा सबमिट, ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड, uh, यहाँ पे लगे तो वैल्यू आप पास करो ना करो तो भी ऑलमोस्ट चल ही जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। एंड यहाँ पे लेट्स गो विथ वैल्यू, ठीक है, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। अब अगर इतना मैं करता हूँ, यहाँ पे चलूँगा, this is not ours, this is ours, कुछ तो गड़बड़ हुआ है यहाँ पे। <laughs> कुछ तो गड़बड़ हुआ है कि ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है जबकि दिखना तो ऐसा चाहिए उनको, ठीक है। तो कहाँ क्या हो गया है भाई, form, we have this form, I think यहाँ पे कुछ तो भी क्लास होगा, ठीक है। Let me check guys, let me check, oh my god, इसको तो कोई क्लास नहीं है, बट मैं यहाँ पे क्लास देना भूल गया, बेसिकली एक डिव लेना भूल गया। एंड इसको एक क्लास नेम दे रखा है हमने, container wrapper, okay this is it. So we have a container and then we have a wrapper and at the same time we have a container also, ठीक है। अब ये जो फॉर्म जहाँ ख़त्म होता है उसके नीचे जाके उसको पेस्ट कर दो, क्योंकि क्लोजिंग टैग को बराबर ऐड करना इंपॉर्टेंट है। So container wrapper, I am really sorry, it's not a container wrapper, it's a contact wrapper, ठीक है। तो इतना करने से मैं अब यहाँ पे चलता हूँ, बूम गाइस, सी मेरा काम हो गया। So we are done with our home page, we are done with our about page, and then we are done with our contact page. But yes, I know, I know आप सोच रहे हो भाई कहाँ है वो React 19 का मैजिक, वो जलवा। मैं अब आपको बताता हूँ। देखो मैं अगर यहाँ पे चलूँगा, इंस्पेक्ट करूँगा कंसोल पे, फिलहाल ये सब टाइम पास। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे मेरा जो, अ, डेटा है, नेम, ईमेल एंड देन ये जो भी है मैंने फिल कर दी, ठीक है। अब अगर मैं सेंड पे क्लिक करता हूँ तो पहली बात तो ये कि ये बाय डिफॉल्ट पेज ऑलवेज, अ, वो हो जाता है, लाइक शेयर हो जाता है वो, ठीक है। तो उसके लिए हम प्रिवेंट डिफॉल्ट लिखते थे, आपको मालूम ही है। एंड दूसरी बात ये कि आपका डेटा पूरा टॉप पे आपको दिख रहा है एंड किसी काम का नहीं है ये। अब जादू मैं आपको बताता हूँ, करना कुछ नहीं है, we need to write one action attribute and make sure, make sure, make sure कि आप React 19 पे काम कर रहे हो। React 19 के नीचे आपका ये काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे आपको भी एक फंक्शन बना दीजिए, हैंडल फॉर्म सबमिट, ठीक है, सबमिट, परफेक्ट। सो कॉपी कर रहा हूँ। अब देखो आप बिलीव नहीं करोगे, बिलीव में गाइस आप बिलीव ही नहीं करोगे कि भाई ये क्या हो गया, ऐसा भी होता है क्या। नाउ इसके अंदर गाइस हमें एक न्यू एपीआई देता है React 19 and that is your form on data API, ठीक है। एपीआई लिखने की नीड नहीं, बस इतना आप लिखिए। एंड, uh, मैं यहाँ पे चलूँगा, ठीक है। अब इसके अंदर गाइस आपको ये सबसे पहले एक चीज़ रिटर्न करता है and that is your form data dot we have entries, ठीक है, एंड या दिस इज इट, ठीक है। इतना मैं चलता हूँ एंड अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ ओवर here एंड इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ एंड गाइस मैं जल्दी से डेटा फिल कर लेता हूँ। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे डेटा फिल कर लिया एंड द मोमेंट मैं सेंड पे क्लिक करता हूँ तो वी आर गेटिंग, देखो यहाँ पे आप देख सकते हो we are getting an iterator, ठीक है। एक सेकेंड में दिखाता हूँ इस तरीके से, कंस्ट्रक्टर इटरेटर, आप लेंथ आप दिखा जीरो दिखा रहा है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने आप लोगों के लिए कुछ डेटा, नोट्स रखे हैं, डोंट वरी, ये सब मैं शेयर कर दूंगा, बस इतना समझना है। ये जब भी आप लिखते हैं ना फॉर्म डेटा डॉट एंट्रीज, ये बाय डिफॉल्ट हमें मिलता है एंड ये क्या रिटर्न करता है, it return an iterator of a key value pairs from the form data, iterator of a key value pairs of a form data. For example ये देखो ना, फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हो कि हमारा जो पहला इनपुट फील्ड था जिसमें नेम था user name and let's say user name Vinod Thapa लिखा था बट मैंने जॉन करके रखा हुआ है यहाँ पे। तो ये मुझे क्या रिटर्न करता है, जब आप इस तरीके से फॉर्म डेटा डॉट एंट्रीज लिखते हो देन ये आपको ये वाली वैल्यू देता है जो कि आपको दिखने में एक एरे की तरह दिखाई दे रहा है, बट आप इसको एरे ना बोल के क्या बोलोगे, an iterator of a key value pairs, ठीक है गाइस। प्लीज़ आप मेरा जावास्क्रिप्ट वाला पार्ट जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा ये इटरेटर क्या होता है, इटरेबल हम किसे बोलते हैं, ठीक है। एंड ठीक है, ये जो डेटा आपको मिला, टेल मी वन थिंग, ये डेटा क्या आप बैकएंड को पास करोगे इस तरीके से? ऑब्वियसली नहीं, राइट। आपको चाहिए एक object. So yeah guys, this is what we have this particular code, जहां पे अब आप क्या करोगे, ये जो भी आपने लिखा था फॉर्म डेटा डॉट एंट्रीज, उसको आप एक मेथड के अंदर पास कर दोगे and that is nothing but your object dot from entries. इसका क्या काम है, ये जो iterable of key value pairs जो भी था ये, उसको वो कन्वर्ट कर देगा into plain JavaScript object and वो जो ऑब्जेक्ट है उसको हम बैक एंड को फॉरवर्ड कर देंगे, है ना। इतना सिंपल काम, तो कुछ नहीं करना। अब इसको कॉपी करूंगा, ये जो पार्ट है पेस्ट, इसको मैं हटा रहा हूँ एंड लेट्स से कॉन्स्ट, यहाँ पे आप लिख दीजिए, मैंने क्या लिखा है, फॉर्म इनपुट डेटा। चलो ठीक है, form input data will be equal to this part and ये मेरा काम हो गया यहाँ पे and I know spelling wrong थी एंड कंसोल डॉट लॉग ये जो भी form input data, this is it guys, खत्म, बस इतना ही। लाइक आप समझ रहे हो ना गाइस, बस इतना ही लिखना था आपको। देखो ना, मतलब सिर्फ ये भी नहीं है एक्चुअल में, तो एक एंड देन दो, आपको लगे तो गाइस आप इसको कहीं और भी पास कर सकते हो, बस इतना ही लिखना था, आपका काम हो गया। अब यहाँ पे लगे कितने भी इनपुट फील्ड्स आप बनाओ, जितने भी सौ इनपुट फील्ड्स रख दो, सिर्फ इतना ही आपको लिखना, आपको बाय डिफॉल्ट डेटा आ जाएगा। तो गाइस इसी बात पे लाइक बनता है, क्योंकि ये छोट, अब आप देखो लाइक वरना आपको यहाँ पे यूज स्टेट की मदद से तीन तीन आ, वो बनाने पड़ते हैं यूज स्टेट, या तो एक ही यूज स्टेट में आप तीन ऑब्जेक्ट्स बना के value on change, value on change, कितना कुछ करना पड़ता बताओ। यहाँ पे कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है।
ठीक है। तो ये जो नोट्स है मैं आपको शेयर कर दूंगा, don't worry. All right, perfect, ठीक है, ये मैं रख रहा हूँ यहाँ पे। अब मैं आपको दिखाता हूँ फॉर्म को फिल करके। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने, अ, Vinod Thapa test five at the rate, Codify कर देता हूँ। सो गाइस मैंने यहाँ पे कोडिफाई कर दी क्योंकि कोडिफाई मेरे कंपनी का नाम है, मेरे अपना खुद का प्राइवेट लिमिटेड कंपनी। अगर आप हमसे ऑनलाइन क्लासेस चाहते हो वेब डेवलपमेंट या React या मर्न स्टैक, या अगर आप इंटर्नशिप करना चाहते हो, देन गाइस आप कोडिफाई डॉट कॉम में जो हमारा कॉन्टैक्ट फॉर्म है वहाँ पे आप डेटा फिल कर सकते हो एंड वहाँ पे नंबर भी आप हमसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मुझे बहुत खुशी होगी, है ना। अभी हमने रिसेंटली स्टार्ट किया क्योंकि आजकल यूट्यूब पे नहीं है <laughs> समझ रहे हो ना क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, इसलिए तो मैं अब अलग-अलग सोर्स पे जा रहा हूँ क्योंकि एक के भरोसे नहीं रह स-, रहा, रहा जाता भाई, सच बोल रहा हूँ मैं। That's why two forty nine में पूरा सोर्स कोड दे रहा हूँ ताकि आपका भी भला हो जाए, मेरा भी भला हो जाए, है ना। एंड, uh, इसलिए हम ऑनलाइन क्लासेस भी ले रहे हैं ताकि हम one to one face to face connect हो सके एंड मज़ा आएगा। सब कुछ आपको बहुत कुछ मिलने वाला है वहाँ पे, resume, interview preparation guys, certificates, बहुत कुछ है ना, इंटरव्यू कॉल्स, बट जो भी हो देखा जाएगा। बट फिलहाल मैंने आपको जस्ट हिंट दी है, इफ़ यू आर इंटरेस्टेड आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। रेस्ट कॉन्टैक्ट करने की नीड नहीं है, बस इंटरेस्टेड हो तो ही करना, ठीक है। ऑल राइट, या इतना मेरा काम हो गया। All right, all right, finally वो घड़ी आ गई है। मैं द मोमेंट सेंड पे क्लिक करूंगा, so three two one and boom guys, see ये देखा, ये मैंने लाइक कुछ भी नहीं लिखा था यहाँ पे कि भाई डेटा मेरा एम्प्टी कर दो बोल के, ऑटोमेटिक एम्प्टी हो गया। एंड राइट साइड में अगर आप देखोगे, राइट साइड में या गाइस अगर आप देखोगे तो ये देखो ज़रा, ईमेल, मैसेज, यूज़र नेम, सारा डेटा आ गया। यही तो मुझे बैक एंड को भेजना है, कितनी इजीली आ गया ना। तो ये था गाइस पावर आपका React 19 का। एंड ये अभी तक आपने देखा नहीं होगा बट मैंने आज आपको बता दी, ठीक है। सो गाइस या हम ये इतना सब कुछ कर चुके हैं। एक काम करते हैं, अबाउट हो गया, होम हो गया, कॉन्टैक्ट हो गया, होम पे आ, या जो भी हो हमारा एटलीस्ट एक फुटर बाकी है, फुटर हम जल्दी से कर लेते हैं, ठीक है। सो मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, फुटर के लिए भी वी हैव वन एपीआई, ठीक है। फुटर का भी मैंने एपीआई बना के रखा है। सो एपीआई पे मैं चलूँगा, सॉरी आप इस तरीके से लिख सकते हो footer A P I dot J S X या कुछ भी आप लिख दो, ऐसा कुछ नहीं है। कॉपी कीजिए, पेस्ट कर दो, ठीक है। अब आई होप गाइस आपको पता चल गया होगा क्या करना है हमें। फुटर पे चलना है, जो हमने अबाउट के साथ किया था इसको गेट करना है, लूप पे चलाना है, बात खत्म, ठीक है। सो कॉन्टैक्ट को मैं हटा रहा हूँ, यहाँ इसको एज इट इज़ रखूँ, यहाँ पे आइए, control P footer dot J S X पे आइए, इसको आप हटाइए। So let's go over here, let's go with our footer, क्योंकि बाय डिफॉल्ट हमें फुटर मिलता है, सिमेंटिक लेआउट हमें यही बोलती है। क्लास नेम दे दीजिए, let's go with, do we have a footer section, या we have a footer section, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक डिव लेता हूँ, So let's go with our container, ठीक है। Let's go with grid and let's go with grid three columns. मैंने ग्रिड थ्री कॉलम्स क्यों लिया गाइस, इसलिए क्योंकि अगर आप देखोगे so here we have total three, ये देखो ना, पहला कार्ड, दूसरा कार्ड एंड देन ये तीसरा कार्ड, ठीक है। सो टोटल तीन था, इसलिए ग्रिड थ्री कॉलम्स लिया हुआ है मैंने। ये मेरा काम हो गया। अब इसके अंदर मुझे वो कार्ड दिखाना है, तो मुझे यहाँ पे अब लूप चलाना होगा, ठीक है। अब वो जो लूप चलाने के लिए डेटा तो मैंने गेट नहीं की, तो गाइस हम क्या करते हैं उसको लेट्स इंपोर्ट, ठीक है। It's a footer contact from our dot forward slash dot dot forward slash dot forward slash, एक सेकेंड, या परफेक्ट। सो इट डिपेंड्स, हाँ गाइस, ये जो रिलेटिव पाथ कैसे देना है इस पे भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। And forward slash footer A P I dot we have a JSON, ठीक है। मैंने यहाँ जेसन तो लिखा है ना फुटर ए पी आई में, ओ sorry it's not a JSON, मैंने गलती से जे एस एक्स लिखा है। सो रीनेम करते हैं हम इसको एंड uh, ये जो पार्ट है जेसन मैं इसको कर देता हूँ, परफेक्ट या ऑसम, ठीक है। ठीक, अब मैं यहाँ पे चलूँगा, ठीक है। We have a footer contact. Guys ये थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि अब हम क्या करेंगे, सेम वही पीस ऑफ कोड है, ठीक है। यहाँ पे मैं चलूँगा, यहाँ पे मैंने क्या रखा है, करंट डेटा रखा हुआ है, चलो, एंड एक इंडेक्स भी दे देता हूँ मैं यहाँ पे, and we need to return the data, and यहाँ पे भी मैंने डिस्ट्रक्चर करके रखा हुआ है। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैंने ये जो कोड है एंड ये जो मेरा डिस्ट्रक्चर वाला पार्ट था वो मैंने कॉपी पेस्ट की। क्यों? क्योंकि हम ऑलरेडी ये सेम टू सेम जब हम अबाउट पेज क्रिएट कर रहे थे तब मैंने आपको बताया था। डिफरेंस कुछ भी नहीं है, जस्ट मैंने इसको डिस्ट्रक्चर की, देन रिटर्न के अंदर we have one main parent div जिसके अंदर फुटर का कॉन्टैक्ट, एंड मैंने आपसे कहा था कि we need to pass key no matter what else, आपको ये एरर या वार्निंग देता है। एंड दिस टाइम मेरे पास इस फील्ड के अंदर आईडी नहीं था मेरे पास कुछ भी, एंड uh, या गाइस एक प्रॉब्लम हो गई यहाँ पे, एंड क्या है मैं आपको बताता हूँ, इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ। देखो द मोमेंट मैंने इस पर्टिकुलर पेज को डॉट जे एस एक्स की तरह सेव की, React basically V S code editor या कोई तो भी हमारा प्लगइन है जिसने इसको ऑटोमेटिक कन्वर्ट कर दिया into an actual object. Confuse मत हो जाना, ये जो पार्ट है ये आपका एक्चुअल जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट है, बट द मोमेंट आप जो हमारा ये जो की है उसको भी अगर आप डबल कोट्स के अंदर रख देते हो, इट मीन्स कि key and then value if both are like wrap with your double quotes या सिंगल कोट्स, देन गाइस वो आपका एक जेसन कहलाता है, ठीक है। तो मैं वापस इसको कॉपी पेस्ट कर दे रहा हूँ, जहां पे अब ये आपका एक्चुअल में एक जेसन फाइल डेटा है।
ठीक है। सो या दिस इज इट, इतना मैं करता हूँ। अब, अ, मैं अगर यहाँ चलता हूँ, so this is our code, and यहाँ पे आप देखोगे ध्यान से तो कुछ अलग सा दिखाई दे रहा है आपको। लाइक डेटा तो मुझे आ गया बट आइकन्स मुझे नहीं मिल रहे हैं यहाँ पे। तो उसके पीछे का रीज़न मैं आपको बताता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसलिए मैंने इसको कॉपी पेस्ट नहीं की क्योंकि यहाँ तो बहुत ईजिली हो गया, बट यहाँ पे प्रॉब्लम ये हुआ कि कभी भी आप कंपोनेंट को लूप के अंदर नहीं दिखा सकते इस तरीके से, ठीक है। कहने का मतलब ये कि हमारा ये जो React आइकन्स था, है ना, React आइकन्स पे अगर आप चलोगे, जैसे, आ, हैमबर्गर जो भी है, ये अगर आप कभी नोटिस करना, ये जो अगर एक हैमबर्गर है तो ये ना आपका क्या है, एक कंपोनेंट है। एंड कंपोनेंट को आप इस तरीके से तो कभी ये देखो ना, एम डी प्लेस, ये आपका एक कंपोनेंट है। कंपोनेंट को तो मैं यहाँ पे एज अ कंपोनेंट पास कर ही नहीं सकता जेसन के अंदर। तो हमने क्या की कि ये जो डेटा है, ठीक है, फिलहाल ये जो कंपोनेंट हटा के खाली इसका नाम हमने यहाँ पे रख दिया एज ए स्ट्रिंग, ठीक है। अब यहाँ पे हम लॉजिक लगाएँगे कि स्ट्रिंग तो मुझे मिल गया है, लेकिन यहाँ पे ये आइकन के बदले मुझे उसको एज ए कंपोनेंट डिस्प्ले करना है, आइकन के बदले मुझे डिस्प्ले करना है। कहने का मतलब क्या है मैं आपको बताता हूँ। क्यों ना हम एक ऑब्जेक्ट बना ले, ठीक है, कॉन्स्ट, uh, फुटर आइकन या आइकन डिस्प्ले कुछ भी आप लिख सकते थे। यहाँ पे मैं चलता हूँ, मैं यहाँ पे ये करूँगा, ये वाला पर्टिकुलर एम डी प्लेस कॉलन, मैं यहाँ पे वापस उसी को ही इस तरीके से कर दे रहा हूँ। तो मतलब कि अगर ये फुटर आइकन में, ठीक है, footer icon and then dot, अगर आप सोच रहे हो कि मैं आइकन कर दूँगा एंड आइकन के बदले तो ये आ जाएगा, पहले में तो ये आ जाएगा उसकी वैल्यू, दूसरे में ये उसकी वैल्यू आ जाएगी। अगर आप ऐसा सोच रहे हो फुटर आइकन डॉट ये इस तरीके से, तो अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो गाइस ये आपका काम नहीं करने वाला एंड एक एरर आ गया, oops an error occurred, go home. And, uh, <laughs> I just realise कि गाइस हम ऑलरेडी होम पेज पे ही है, ठीक है, कुछ तो गड़बड़ हुआ है यहाँ पे, uh, या कुछ तो गड़बड़ हुआ है बिकॉज ऑफ दिस पार्ट ये हमें दिखाई नहीं रहा। सो गाइस वो एरर के बारे में आपको बताता हूँ। हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक है, एंड एम डी प्लेस डाल दी। फिलहाल अभी मैं क्या कर रहा हूँ, footer icon dot icon, dot icon तो मैंने इसलिए लिखा क्योंकि we have this icon over here. मुझे ये लग रहा है कि फुटर आइकन डॉट आइकन अगर मैं कर दूंगा तो होगा ये कि फर्स्ट टाइम जो मेरी आइकन की वैल्यू है वो हो जाएगी एम डी प्लेस, राइट। एंड ये फुटर डॉट आइकन के बदले क्या हो जाएगी, एम डी प्लेस, इस तरीके से। तो अगर ये मैं कर देता हूँ तो मुझे मेरा कंपोनेंट यहाँ पे मिल रहा है। अब ये जो पर्टिकुलर कंपोनेंट है ये तो मुझे गेट करना पड़ेगा पहले इंपोर्ट, है ना। तो मैं एक काम करता हूँ, ये जितने भी मेरे, आ, तीन डेटा है इनको मैं कर लेता हूँ इंपोर्ट।
ठीक है, अब यहाँ पे इस तरीके से मेरा ये काम हो गया। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ। So we have a footer and या गाइस सी देखो हमारा काम हो गया, मुझे आइकन मिल गया, यहाँ पे भी आइकन मिल गया। I know थोड़ा सा कन्फ्यूजन आपको लग रहा है, बट कहने का मतलब ये था कि कभी भी अगर आप जेसन फाइल में कंपोनेंट पास करते हो तो हम उसको एक्सेस नहीं कर सकते। उसको एक्सेस करने के लिए हमें अलग से एक कंपोनेंट बनाना है, आई मीन एक ऑब्जेक्ट बनानी है, उस पर एक वैल्यू देनी है, वही सेम वैल्यू जो यहाँ पे आपकी है। फिलहाल अभी मैंने डॉट एम डी प्लेस कर दी, लेकिन अब लाइक खाली मुझे इसी का ही आ रहा है, अब मुझे इसका डेटा कहाँ से आएगा, फिर इस वाले आइकन का डेटा कहाँ से आएगा। तो हम क्या करेंगे, बेसिकली इसका एंड इसका, इनका भी हम डेटा बना लेते हैं। ठीक है, कॉपी करता हूँ, पेस्ट कर दी मैंने, तो इसका भी डेटा बना लिया, ये भी बना ली। Basically now we have one object with three properties and उन प्रॉपर्टीज जो भी की है उनकी वैल्यू एक कंपोनेंट है एंड उन सबको मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। अब मैं क्या कर सकता हूँ कि डॉट अगर मैं लिखूंगा तो या तो मैं एम डी प्लेस लिख सकता हूँ, या तो मैं ये लिख सकता हूँ, या तो मैं ये लिख सकता हूँ, तीनों का मैं एक साथ नहीं लिख सकता। एंड मैं चाहूँ तो डॉट आइकन भी मैं नहीं लिख सकता, अगर आप सोच रहे हो ये तो डॉट आइकन हम नहीं लिख सकते क्योंकि वो फिर कभी काम ही नहीं करता। देखो वो काम नहीं करेगा। हो ये रहा है कि वो ये सोच रहा है फुटर आइकन डॉट आइकन, यहाँ पे तो कोई आइकन वाली कोई वैल्यू है ही नहीं, आई मीन कोई की नहीं है, प्रॉपर्टी का नाम नहीं है। तो हम क्या करेंगे, आइकन को मैं dynamic बना दूंगा। This is it. So now ये इंपॉर्टेंट है कि मैंने footer icon and then icon को मैंने dynamic बना दी है। अब होगा उससे ये कि आइकन की जो वैल्यू है ये वाली एम डी प्लेस, वो यहाँ पे आ जाएगी। First time M D place आएगा। So footer icon dot M D place will be ये वाला पर्टिकुलर हमारा कंपोनेंट। सेकेंड टाइम में ये आई ओ कॉल शार्प आ जाएगा, यहाँ पे फुटर आइकन, अब इसके बदले डॉट वो आई ओ शार्प ये है ऑलरेडी, डॉट लिखने की नीड नहीं पड़ती, बाय डिफॉल्ट ये आपका dynamic वैल्यू वो बता देता है। तो ये इसको कॉल करेगा वो, तो वो इस कंपोनेंट को रेंडर कर देगा। थर्ड टाइम में footer icon dot T B mail plus जब हम यहाँ पे लिखेंगे तो वो इसको कॉल करेगा, जो कि इनडायरेक्टली आपकी इस वैल्यू को वो बेसिकली कंपोनेंट आपका रेंडर करके देगा। एंड बूम गाइस, सी देख लीजिए, यहाँ पे आप देख सकते हो इस पर्टिकुलर जगह पे कि आपको आपका डेटा आ गया है बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। एंड रही बात एकदम बॉटम वाली पार्ट की, तो उसमें तो मुझे नहीं लगता कोई तीर तीस मार खाया है वो, तो उसको मैं कर लेता हूँ कॉपी एंड, अ, यहाँ पे आता हूँ, ठीक, फुटर जो है यहाँ पे आके मैं कर देता हूँ पेस्ट। ये कुछ भी बड़ी बात नहीं है, जस्ट कॉपीराइट एरिया, एक कंटेनर, ग्रिड टू कॉलम्स, एक को लेफ्ट एक को राइट में भेजने के लिए कॉपीराइट के टेक्स्ट है ये कुछ इस तरीके से, जहाँ पे, अ, nav link control space, all right, ठीक है। ये ऑटोमेटिक सजेशन आ नहीं रहा मुझे, बट कोई बात नहीं।
Let's import, we have to import our nav link guys from where, from obvious React Router DOM, ठीक है, दिस इज इट। ये अगर आप कर दोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब ठीक हो गया। सो ये हमारा लेफ्ट साइड का डेटा, आप Thapa Technical पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे चले जाओगे। एंड अगर आप चाहते हो वो पेज एज इट इज़ उधर ही रहे तो आप टारगेट अंडरस्कोर ब्लैंक भी करके रख सकते हो ताकि वो दूसरे पेज पे ओपन हो, वो पेज एज इट इज़ रहे। Then we have this nav link, footer का मेन्यू होम पे होम जाएगा। सोशल पे क्लिक करोगे तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे आ जाओगे। सोर्स कोड पे क्लिक करोगे तो सोर्स कोड के उस पर चले जाओगे। कॉन्टैक्ट पे है तो आप फॉरवर्ड स्लैश कॉन्टैक्ट वाले पेज पे चले जाना, ठीक है, बाकी कुछ भी नहीं है। इतना अगर आप कर दोगे तो आपका ये काम हो गया। देखो ये आपका इस तरीके से। And here we have our one more time, मैं इसको जूम करके दिखाता हूँ आप लोगों को, थोड़ा सा कम जूम या परफेक्ट ओवर here, यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से आपको ये मिल रहा है, home, social, source code and then contact. तो अगर सोशल पे आप क्लिक करोगे तो आप मेरे इंस्टाग्राम के पेज पे आ जाओगे। यहाँ पे गाइस आप मुझे फॉलो कर सकते हो, खुशी होगी मुझे <laughs> ठीक है। And we have a source code पे अगर क्लिक करते हो तो आप मेरे सोर्स कोड वाले फाइल पे आ जाओगे। एंड कॉन्टैक्ट पे करोगे तो आप ऑलरेडी कॉन्टैक्ट पे ही हो, होम पे करोगे तो आप होम पे आ जाओगे। सो गाइस हमारा सब कुछ हो गया है। Now we are left with our country वाला पार्ट। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली वो घड़ी आ गई है जिसका I guess आप बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, and that is our country का पेज, राइट। हमने बाकी सारे पेज तो देख लिए हैं, now we are left with only country वाला पेज। सो गाइस हम स्टेप बाय स्टेप चलते हैं, वन बाय वन चलते हैं एंड आपको पूरा आइडिया आ जाएगा, अच्छा ये इस तरीके से हो रहा है। मतलब बहुत कुछ आपको सीखने मिल रहा होगा क्योंकि अभी आपके माइंड में एक साथ सारे डाउट आ रहे हैं, यार ये कार्ड कैसे बनाएं, ये dynamic routing हब कैसे करें कि पूरा डेटा है, फिर बैक हम कैसे जाए, वहीं हम ये search कैसे करें, ये असेंडिंग कैसे होगा, ये डिसेंडिंग कैसे होगा, एशिया में कौन से कंट्री है, बाकी डिफरेंट जगह पे कौन से कंट्री, डेटा कहाँ से हमें आ रहा है, ये सारे चीज़ों को हम एक साथ कैसे implement करें। क्या इतने सारी चीज़ों को करने से पहले हमें सोचना पड़ता है, सब कुछ फिगर आउट करना पड़ता है, तब जाके हमें कोड लिखना है, या नहीं चलो वन बाय वन टैकल करते हैं। क्या कहना चाहता हूँ मैं आपको बताता हूँ। देखो मोस्ट ऑफ द टाइम तो गाइस अगर आप पूरा फिगर आउट कर लेते हो तो अच्छी बात है, बट ये हो नहीं पाता है, हम इतने होशियार नहीं है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, वो हम वन बाय वन इसको टैकल कर सकते हैं एंड उसमें हम हमारा जो कोड है उसको हम इम्प्रूव कर सकते हैं। आई होप आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। जैसे अभी आप इतना सब कुछ भूल जाओ, इवन ये भी आप भूल जाओ, ठीक है। फिलहाल अभी आप इतना समझो कि मुझे मेरे पास एक रियल एपीआई है एंड uh, यहाँ पे मैं चलता हूँ इस तरीके से। सो, uh, इस जगह पे है एंड मैं कुछ कोड कॉपी करता हूँ एंड इसके बाद इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो मुझे सारा का सारा जितने भी मेरे countries, I mean not my countries, हमारे इस अर्थ में जितने भी कंट्री वो सब का डेटा हमें ये वाला जो एपीआई है वो हमें प्रोवाइड कर रहा है। तो मुझे डेटा आ गया। अब किसी तरीके से ये जो एपीआई का डेटा है उसकी मदद से मैं क्यों ना यहाँ पे एटलीस्ट ये जो आ, जितने भी मेरे ये कार्ड्स है You know one by one उनको मैं दिखा सकूँ, क्योंकि सेम ये हम ऑलरेडी अबाउट पेज में जो हमने किया था एपीआई, बेसिकली एपीआई वहाँ पे हमने जेसन डेटा की मदद से लूप लगाया, तो ये इस एपीआई के डेटा को गेट करके लूप एटलीस्ट वो हम कर लेते हैं स्टेप बाय स्टेप। ये सब कुछ भूल जाओ। सबसे पहला स्टेप ये है कि किसी तरीके से डेटा फेच करके आप इतना एटलीस्ट कार्ड तो दिखाओ, राइट। सो फुटर को हटाओ, इसको आप हटाओ, ठीक है, इसको भी फिलहाल के लिए आप हटाओ। यहाँ पे मैं चलूँगा, we have this API. अब यहाँ पे we need to create one more file, क्योंकि हम Axios की मदद से इसको टैकल करने वाले। If you want you can go with fetch also, इधर you can go with React query also. तो React क्वेरी मैंने सोचा था इसमें ऐड करता हूँ, लेकिन मैंने सोचा फिर थोड़ा ओवर ना हो जाए। मैं आपको, uh, once this project is over then मैं आपको नेक्स्ट एक सीरीज में React क्वेरी भी बता दूंगा, ठीक है। So what we can do is let's go with post A P I dot J S X, ठीक है। सो देखिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे इस जगह पे चलता हूँ। सबसे पहले इस पोस्ट ए पी आई, ये जो हमारा, अ, अ, फाइल है, यहाँ पे we need to create an instance of our Axios, ठीक है। कैसे क्रिएट करेंगे देखो, so we need to write, uh, Axios dot, we have this create method and उसके अंदर we need to pass one object and उसके अंदर एक प्रॉपर्टी आपको पास करना पड़ता है जिसका नाम है base U R L. I know अभी आपको देखो दिख नहीं रहा है कुछ भी, लेकिन उसके पीछे का रीज़न ये है कि अगर आप Axios के साथ खेल रहे हो, अगेन ये कोई, अ, ऐसा कोई मेथड नहीं जो कि आपको React प्रोवाइड कर रहा हो। ये हमने इंस्टॉल किया था if you remember एक Axios वाला पैकेज। सो हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा Axios from our Axios, this is it. So the moment अगर आप ये कर लेते हो तब अब इसको अगर मैं हटाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं चल के देखो बेस यूआरएल ऑटोमेटिक आ गई। अब इसमें आपको जो आपका यूआरएल का जो बेस है ना वो आपको यहाँ पे लिखना है ताकि बार-बार आपको वो एटलीस्ट उससे मुक्ति मिल जाए, ठीक है। सो ये हमारा एपीआई है, कॉपी कर लेता हूँ एंड पेस्ट करता हूँ। अब देखो ये जो एपीआई है यहाँ पे देख के एक चीज़ तो हमें क्लियर है कि कभी भी आप क्वेश्चन मार्क देखते हो इट मीन्स कि आपका क्वेरी स्ट्रिंग वहाँ से स्टार्ट हो गई है, ठीक है। तो ये तो कंफर्म है कि ये जो पर्टिकुलर पार्ट है ये तो मेरा बेस नहीं है, वो कभी भी चेंज हो सकता है। एंड साथ ही साथ ये जो ऑल वाला जो पार्ट दिख रहा है ये भी आपको हटा देना है एंड इतना आपको रखना है बस, ठीक है। सो ये जो पर्टिकुलर पार्ट है ये है आपका बेस यूआरएल, ठीक है। ये हमने इस तरीके से इसका इंस्टेंस क्रिएट की। अब ये जो इंस्टेंस आपने क्रिएट किया Axios का वो कहीं तो आपको पास करना पड़ेगा। सो कॉन्स्ट एपीआई करके एक वेरिएबल मैं क्रिएट कर लेता हूँ एंड हमारा ये जो क्रिएट मेथड के जितने भी अब प्रॉपर्टीज मेथड्स जो भी बेसिकली पूरा का पूरा इंस्टेंस मैंने एपीआई को पास कर दिए। अब हमें यहाँ पे ना फंक्शंस क्रिएट करना पड़ता है। फॉर एग्जांपल मुझे अब क्या करना है, इस एपीआई का डेटा को मुझे मेरे इस जगह पे गेट करना है। तो मुझे एक ऐसा फंक्शन लिखना है जहाँ पे मुझे गेट मेथड का काम आएगा। एंड, uh, आई थोड़ा सा समय मैं आपका लेना चाहूँगा यहाँ पे।
एंड that is एक वीडियो मैंने बनाया पूरा का पूरा, आप देखोगे यहाँ पे React JS CRUD operation with REST API using Axios in one video. दो घंटे की वीडियो है, मैंने पूरा H T T P get method, post method, update के लिए put and patch and then delete वाला मेथड की मदद से रियल एपीआई के साथ पूरा करके बताया है। इस वीडियो को एक बार जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, पूरा डाउट क्लियर होगा यहाँ पे, ठीक है। तो फिलहाल अभी मुझे खाली डेटा को गेट करना है एंड डेटा एपीआई से गेट करने के लिए what we have, we have H T T P get method, ठीक है, परफेक्ट। सो मुझे एक फंक्शन क्रिएट करना पड़ेगा, so it's a const and export कर दो क्योंकि इसको हमें गेट करना पड़ता है, ठीक है, बेसिकली इंपोर्ट करना पड़ता है। Const get not movie, it's your country data, ठीक है, इस तरीके से। एंड यहाँ पे वी नीड टू रिटर्न, अब ये जो आपका एपीआई है ये आपको लिखना है एंड इसके अंदर we have this get method and अब यहाँ पे आपको वो रूट पास करना है रिमेनिंग। इफ यू रिमेंबर, जब मैं फर्स्ट टाइम अगर ये लिखता हूँ, सिर्फ इतना लिखता हूँ, ठीक है, तो ये तो आपका काम नहीं करता है, लेकिन वहीं अगर उसके बाद ये बाकी का ये जो ऑल एंड ये सब कुछ अगर मैं लिखता हूँ एंड इस तरीके से पेस्ट करता हूँ, तब जाके मुझे सारा डेटा आता है। इसका मतलब हुआ ये कि ये जो बाकी की रिमेनिंग पार्ट है वो मुझे यहाँ पे पास करना पड़ेगा इस तरीके से। सो नाउ एक इंस्टेंस हमने क्रिएट किया एंड उस इंस्टेंस की मदद से अब मैं जो गेट मेथड को कॉल कर पा रहा हूँ हमारे एच टी टी पी का। तो मेरा ये यहाँ पे रिक्वेस्ट हमने कर दी है, डबल डबल की नीड नहीं है। तो अब मुझे इस फंक्शन की मुझे नीड है, ठीक है। तो ये मेरा इतना काम हो गया Axios का, हमारा बेस रेडी है। अब क्या करना आपको, आइए आप हमारे कंट्री वाले पेज पे, ठीक है, कंट्री पेज पे मैं आया, एक काम करता हूँ। सो सबसे पहले इस जगह पे है ना, एज इट इज़ रखो, let's go with our use effect. And चाहो तो आप लोडर्स यूज़ कर सकते थे React Router DOM का, uh, अगर आपने कभी लोडर सुना है तो वहाँ पे भी हम डायरेक्टली इसको कॉल कर सकते थे, बट मैं इसको सिंपल रखना चाहता हूँ एंड एक आपको नया हुक दिखाना चाहता हूँ जो कि है आपका यूज ट्रांजिशन। मज़ा आ जाएगा गाइस देखना अभी। So for the time being now let's go with our use effect and यहाँ पे डॉट नहीं, आपको कॉमा देना है, ठीक है। एंड बाय द वे ये जो यूज इफेक्ट है control and then, oh my god, suggestion आ नहीं रहा है आज, कुछ तो भी हुआ है लगता है। <laughs> कॉन्स्ट भी आप नहीं लिख सकते, we need to write import use effect from React, ठीक है, परफेक्ट, ठीक है। अब ये जो पर्टिकुलर पोर्शन है यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इसके अंदर मैं आप एक नया हुक यूज करने जा रहा हूँ, ठीक है, and that is your use transition hook, perfect, ठीक है। तो एक बार जल्दी से मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये यूज ट्रांजिशन हुक का क्या काम है, ठीक है। Use transition hook in React, सो गाइस आप देख सकते हो ये एक हुक है that lets you update the state without blocking the user interface. तो गाइस ये एक ऐसा हुक है जो आपको एक पावर देता है कि आप अपने जो स्टेट है उसको अपडेट कर सकते हो बिना आपका जो यूजर इंटरफेस है उसको ब्लॉक करे बिना। एंड इसमें एक और ब्यूटी ये है कि we have this is pending. Is pending का मतलब ये है कि अगर आप कोड लिख रहे हो एंड आपका डेटा अभी तक लोड नहीं हुआ है, तो पहले हम पता है क्या करते थे, set loading, is loading, is error करके थरी थरी का हम यूज स्टेट बनाते थे। बट यहाँ पे कुछ भी नहीं करना, बाय डिफॉल्ट ये लोडिंग अपने आप ये बताता है कि भाई अगर लोड हो रहा है तो इज लोडिंग, अगर ट्रू है तो लोडिंग का वो आ, जो इफेक्ट है वो दे देना। एंड ये स्टार्ट ट्रांजिशन जो है ये एक फंक्शन है जिसके अंदर आप अपना जो एक्चुअल कोड है है ना, वो लिखोगे, ठीक है। सो आई होप आपको पता चल गया। सो, इस पर मैं चलता हूँ, वी हैव अ कॉन्स्ट, तो is pending and we have this start, ठीक है। <laughs> कॉपी कर लेता हूँ मैं, आ, इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। आ, इस तरीके से मैंने कर ली, ठीक है। तो इज पेंडिंग का तो आपको आइडिया आ गया गाइस। इसका सिंपल फंडा ये है कि हाँ भाई अगर डेटा इज पेंडिंग है अभी भी, सो रिटर्न एच वन, एक सेकेंड, एच वन में इस तरीके से लोडिंग। आई होप आपको समझ गया। वो हमें इज लोडिंग वाला करने की बिल्कुल नीड नहीं, by default out of the box हमें ये मिल रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। सो अब मैं यहाँ पे चलूँगा एंड अब वो जो फंक्शन है ये जो हमने क्रिएट की थी इसको मुझे कॉपी करनी है, वो भैया मुझे पेस्ट करनी है एंड मैंने गेट कर ली। अब इसको कंट्रोल एंड देन स्पेस ताकि इसको भी मैं कर सकूँ इंपोर्ट। तो इस फंक्शन को मैंने की इंपोर्ट, मैं इसको कॉल कर रहा हूँ। एंड कभी भी आप ये फंक्शन को कॉल करते हो इसका मतलब ये है कि आप इस एपीआई को कॉल कर रहे हो। एक सेकेंड, आपको डाउट आ रहा है तो मैं आपको क्लियर बता देता हूँ कि अगर हमें फेच की मदद से करना होता हम क्या करते। मैं सिंपल fetch API यूज़ करता, उसके अंदर ये जो मेरा यूआरएल है कंप्लीट यूआरएल, इसको कॉपी करता, पेस्ट करता एंड हम सबको मालूम है कि ये क्या करता है, ये प्रॉमिस रिटर्न करता, तो हम उसके लिए वेट करते। एंड हम फ्री का तो वेट नहीं कर सकते, we need to make our function async, तो हमें इसको इस तरीके से करना पड़ता, राइट। एंड आपको ये भी मालूम है कि हम हमारे यूज इफेक्ट को डायरेक्टली एसिंक भी नहीं कर सकते। एंड जो भी इसका डेटा आता हम क्या करते, रेस्पॉन्स में डालते, राइट, कॉन्स्ट इस तरीके से रेस्पॉन्स। हम फिर क्या करते, हम एक और इसको डेटा, ये जो भी रेस्पॉन्स आता है इसको हमें फर्दर जेसन में कन्वर्ट करना पड़ता है। एंड फिर हम क्या करते, एक स्टेट वेरिएबल लेते हैं, सेट डेटा, इस तरीके से ये डेटा हम पास करते, मतलब ये एक तरीका था, पहले हम इस इस तरीके से करते थे, राइट। ये आपको आई होप आइडिया आ गया होगा। लेकिन जब आप Axios यूज़ करते हो ना, तो पहली बात ये जो डेटा में आप जो ये कन्वर्जन कर रहे हो, जेसन कन्वर्जन, ये करने की बिल्कुल भी नीड नहीं है, आपको बाय डिफॉल्ट वो डेटा मिल जाता है। एंड अब ये फेच में इतना झंझट की जरूरत भी नहीं है। Axios की मदद से हम क्या करेंगे, ये जो स्टार्ट ट्रांजिशन वाला जो फंक्शन है यहाँ पे आऊँगा एंड सेम आपको इसके अंदर एक कॉल बैक फंक्शन पास करना है एंड ये वाला जो पार्ट है वो यहाँ पे आपको पास कर देना है इस तरीके से। एसिंक आपको यूज इफेक्ट को नहीं देना है गाइस, ठीक है। आपको स्टार्ट ट्रांजिशन जो ये वाला जो फंक्शन है वहाँ पे आपको देना है। एंड ये वाला जो गेट कंट्री डेटा है ये भी प्रॉमिस रिटर्न करता है, तो आपको वेट करना पड़ेगा जब तक आपको डेटा मिल नहीं जाता है। एंड वंस आपको डेटा मिल गया तो आप उसको रेस्पॉन्स करके जो हमारा वेरिएबल है वहाँ पे आप उसको स्टोर कर दीजिए। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको ये रेस्पॉन्स में मिल क्या रहा है, ठीक है। इतना आई होप आपको अभी तक पता आई मीन चल चुका होगा। सो इंस्पेक्ट पे मैं चलता हूँ, कंसोल पे मैं चलता हूँ, एक बार मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा एंड या बूम गाइस सी, देखो थोड़ी देर के लिए लोडिंग आया था एंड देखो मेरा डेटा आ गया। आप देख रहे हो मैंने क्या दिखाया था, अगर आप फेच यूज़ करते हो तो आपको रेस्पॉन्स डॉट जेसन लिखना पड़ता है उसको ट्रांसफर करने के लिए and then we get data. But यहाँ पे आउट ऑफ द बॉक्स हमें डेटा बाय डिफॉल्ट मिलता है। साथ ही साथ सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ पे आपको स्टेटस कोड मिल रहा है, हेडर मिल रहा है, रिक्वेस्ट मिल रहा है, बहुत कुछ मिलता है, ठीक है। इस तरीके से हमारा एक यूज स्टेट बच्चा वाला, इसको भी मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर ली, जिसमें we have this state variable countries and this is our set countries and initial value मैंने एक एरे रखा है, क्योंकि ये क्या है डेटा एरे में ही तो है। तो अब ये सेट कंट्रीज को मैं कॉपी करूँगा ओवर here एंड मैं यहाँ पे रेस्पॉन्स डॉट डेटा में कर दूंगा। अब इसकी मुझे नीड नहीं है। तो कितना नीट एंड क्लीन मेरा ये हो गया। एंड ये जो इज पेंडिंग है, मुझे इज लोडर इज लोडिंग की भी नीड नहीं पड़ी, ये अपने आप हैंडल कर लेगा, ठीक है। एंड बाय द वे ये अपने आप हैंडल क्यों करे, आई हैव uh, uh, एक uh, मेरे पास कोड है हमारा लोडर वाला, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ यू आई के अंदर, let's have a loader, it's a loader dot J S X. So guys अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि लोडर वाले पे मैंने सिंपल एक लोडर फंक्शन क्रिएट किया एंड एक क्लास नेम है खाली, कुछ नहीं। मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो इतने सारे अपने पास ऑप्शन है, जो भी आपको चाहिए कॉपी करो, खत्म। <laughs> इतना ज़्यादा इजी मैंने कहा ना, like I have like lot of resources, जहाँ से यार अगर आपको मिल रहा है तो मेहनत क्यों करूँ, समझ रहे हो। मुझे आपको बेस्ट देना है एंड वो बेस्ट अगर मुझे फ्री में मिल रहा है तो मैं क्यों करूँ खुद से, ठीक है। जो मुझे लगता है कि हाँ ये मैं मेहनत करूँगा, आपको बताऊँगा स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि ये है एक्चुअल नॉलेज। दो ये भी एक्चुअल नॉलेज है, लेकिन फिलहाल अभी किसको चाहिए ये, लोगों को एक सिंपल लोडिंग चाहिए, बट यहाँ पे वैरायटी है तो मैंने सोचा वैरायटी ले लेते हैं, राइट। चलो इसको हटा दो, कोई नहीं। तो आ, मैंने इस तरीके से लोडर ले लिया, ठीक है। यहाँ पे कंट्रोल स्पेस एंटर कर लेता हूँ एंड यार दिस इज इट. सो मैं अब अगर यहाँ पे चलता हूँ over here and for the first time refresh करता हूँ, देखा थोड़ी देर के लिए यूँ एकदम मिली सेकेंड के लिए आया चला गया, बट चलो कोई नहीं, मेरा काम हो गया। अब बस मुझे क्या करना है गाइस, आपको बहुत अच्छे से मालूम है कि डेटा मुझे मिल गया, खाली मुझे लूप चला के डेटा दिखाना है, राइट। सो गाइस मैं एक सेक्शन ले लेता हूँ क्लास नेम दे देता हूँ, मैंने लिखा है country and then we have this section, ठीक है। यहाँ पे मैं चलूँगा, एक यूएल में लूँगा, एक ये ऑलवेज एक बेस्ट तरीका है टू गो विथ यूएल जब भी बात आती है कार्ड्स की। दो मैंने अबाउट वाले पे नहीं रखा क्योंकि मुझे सिंपल रखना था, बट रियलिटी में आप यूएल के साथ जाइए। इसको कुछ क्लास दिया या इसको मैंने क्लास दी है, एंड क्लास देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, हम, अ, इफ़ यू रिमेंबर आप देख सकते हो this is a row, this is first row, right, ये मेरा दूसरा रो है। तो इस रो के अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे सो ये मेरा पहला column and, uh, this one is my, uh, दूसरा कॉलम, राइट। ये अगर आप देखोगे सो ये आपका तीसरा कॉलम एंड अगेन ये आप देखोगे तो ये आपका है चौथा कॉलम। सो, देखा जाए तो एक रो के अंदर मुझे चार कॉलम चाहिए एंड बाय डिफ़ॉल्ट, uh, ये जो पार्ट है एंड ये जो पार्ट है यहाँ पे मुझे पैडिंग भी चाहिए, स्पेस भी चाहिए ताकि थोड़ा अच्छा लगे। And in between them we have space also, ये देखो यहाँ पे भी स्पेस है, बेसिकली हम इसको गैप बोलते हैं, ठीक है। सो, मैं क्या करूँगा, क्योंकि ये जो पार्ट है मेरा लूप जब मैं लगाऊँगा वो एल आई होगा, मतलब मेरा पेरेंट कौन है, यू एल है, तो इसको मैं ग्रिड दे दूंगा, grid we have a four columns, ठीक है, इस तरीके से। एंड कंटेनर दी है मैंने इसको, नहीं कंटेनर तो नहीं दी है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलूँगा। अब इस जगह पे हमारा ये जो, अ, कंट्रीज है इसमें तो सारा डेटा आ गया, राइट। तो countries dot we have a map method इस तरीके से। Let's go with country only, हालांकि आप करंट कंट्री लिख सकते थे but let's go with country only, return, and मैं यहाँ पे कंट्री कार्ड बना लेता हूँ, कंट्री कार्ड एंड या दिस इज इट। एंड मैं यहाँ पे, आ, कंट्री करके ही मैं एक प्रॉप्स पास कर रहा हूँ, ठीक है, एट्रीब्यूट है बट हम प्रॉप्स बोलते हैं, प्रॉपर्टी शॉर्ट में। आ, so country will be equal to ये जो करेंट कंट्री आपको मिल रहा है वन बाय वन, ठीक है। ये एक काम करते हैं ना, करेंट लिख देता हूँ ताकि आपको ये पता चले कि यहाँ पे वन बाय वन एक एक कंट्री आपको मिल रही होती है, ठीक है। अभी जो कंट्री कार्ड है यहाँ पे हम चलते हैं, आ, यू आई जो है, आ, यहाँ पे आते हैं and, uh, let's go with layout, layout पे चलते हैं, यहाँ पे ज़्यादा बेटर रहेगा जे एस एक्स, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आया, so export const we have a country card and या दिस इज इट। अब ये जो पर्टिकुलर पार्ट है कंट्री, इसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे मैं डायरेक्टली इसको डिस्ट्रक्चर कर दे रहा हूँ, दिस इज इट, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चलूँगा, रिटर्न में कर देता हूँ, return, uh, L I, and by the way ये ना आपका की मांगेगा, हाँ, तो भूलना मत कभी भी। So we have a country dot I D, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे, आ, इस तरीके से जा रहा हूँ एंड मैं कंट्री लिख के पास कर देता हूँ, ठीक है। एंड हाँ गाइस एक चीज़, आप ना एक काम करना, ये जो की वाला जो पार्ट है, ठीक है, जब भी आप इस तरीके से मैप मेथड के अंदर किसी कंपोनेंट को कॉल करते हो तो इस कंपोनेंट को ही डायरेक्टली आप की दे दीजिए। And for the time being let's go with, हमें मालूम है कि सबका ज़्यादा डेटा तो है नहीं, गिन के दो सौ टू सिक्सटी थ्री के आसपास का कुछ डेटा है, तो मैंने इंडेक्स इसको दे दी, कंट्री कार्ड को control and then space hit कर रहा हूँ, ठीक है। सो या अब ये जो भी आई मीन अब तो हमारा काम क्लियर हो चुका है, कंट्री कार्ड के पास जाएगा एंड कंट्री कार्ड में ये है सिंपल। एंड uh, ये ऐसा क्यों आ रहा है कंट्रीज, ओके ये वाला जो एक पार्ट है let me clear कि ये जो है ये ई एस लिंट की तरफ से हमें मिलती है, जहाँ पे मुझे ये नहीं चाहिए। सो ई एस लिंट पे आप आइए ओवर here इस जगह पे, ठीक है। हाँ, यहाँ पे एंटर आके इस तरीके से मैंने क्या बोला कि React के अंदर जो भी ये प्रॉप्स टाइप्स है उनको हमें डिफाइन करने की नीड नहीं, उनका डेटा टाइप्स बताने की नीड नहीं, क्योंकि टाइप स्क्रिप्ट में आपको उनका टाइप बताना पड़ता है। एंड ये अच्छा है टाइप स्क्रिप्ट, वैसे मैं ऑलरेडी उसके ऊपर पूरी सीरीज अपलोड कर चुका हूँ, चेकआउट कर सकते हो, बट फिलहाल अब मुझे अब इसकी नीड नहीं है, वरना वो थोड़ा अच्छा नहीं लगता ना। अब देखो अब मुझे वो वार्निंग नहीं आ रही है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये तो ओरिजिनल है, बट मैं अगर यहाँ चलता हूँ, ओ माई गॉड, कंट्री नहीं, कंट्री में कुछ तो गड़बड़ हो गया। So object are not valid as a React child, object valid नहीं है, found object with key, okay, if you mean to render a collection of children use an array instead, okay all right guys, मुझे लग रहा है कि यहाँ पे गड़बड़ कर दी हमने, एंड that is कि कंट्री जो है ये तो पूरा का पूरा डेटा हमें एक साथ मिल रहा है, तो मैं डायरेक्टली एल आई के अंदर वो पूरा कंट्री नहीं लिख सकता, मुझे कंट्री डॉट समथिंग करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे बता भी रहा नाम है, कैपिटल है, भाई कुछ तो करो। सो एक काम करते हैं, country dot name dot common, मुझे मालूम है डॉट कॉमन करके, and boom guys see, and या नाउ कुछ भी एरर नहीं है, पूरा का पूरा कंट्री का डेटा मुझे आ गया। ये देखो कितना ऑसम ये है ना, कितना ज़्यादा ऑसम ये, मतलब मुझे मालूम है छोटी है लेकिन एज अ बिगिनर ये बहुत बड़ी बात है कि आपने डेटा रियल एपीआई का डेटा इस तरीके से गेट की। अब ये जो डेटा है हमें जो ऐसा मिल रहा है उसको कुछ इस तरीके से बनाना है, एंड अब कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि वंस ये डेटा आपको मिल गया तो just country dot population, country dot region, country dot capital, country का नाम तो हमें आ ही चुका है, एंड एक बटन और एक, एक इमेज हमें देना है, सिंपल, ठीक है। सबसे पहले तो गाइस मैं क्या करूँगा, मैं डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ जिसमें मैंने फ्लैग्स ले ली, नाम ले लिया, population, region and then capital मैंने ले ली, ठीक है। अब हमारे पास एल आई है तो मैं एल आई पे चलूँगा, इसको मैं इस तरीके से एल आई को क्लोज कर दूंगा। So now we have this L I जिसको एक क्लास दी मैंने country card and then card, simple, ठीक। यहाँ पे चलते हैं, सबसे पहले वी हैव दैट इमेज, तो उससे पहले मैं यहाँ पे चलता हूँ, we have a Container and we have a container का कार्ड, ठीक है, जो सेम वहाँ पे था, हमने जो अबाउट में बनाया सेम ये भी वही है। एंड मैं एक बीजी कौन सा है यहाँ पे वाइट रखा है मैंने, वाइट बॉक्स, ठीक है, ये मेरा हो गया। सबसे पहले we need an image, and अब इमेज में, uh, we have this flag, is it a flags only या फ्लैग्स डॉट एस बी जी लिखना पड़ेगा मुझे। एंड, uh, एक काम करता हूँ, ऑल्ट पे मेरा जो भी उसका अल्टरनेट टेक्स्ट है वो मैं पास कर देता हूँ। सिर्फ अगर मैं इतना करता हूँ एंड ओ सॉरी मैं तो खुश हो गया था ये आ गया बोल के, बट देखो मेरा काम हो गया। सिर्फ और सिर्फ अब मुझे ये मतलब यार ये भी बहुत औसम लग रहा है। सो नाउ अब ना आप क्या कर सकते हो, मैंने तो ऐसा बना दिया राइट, तो ये तो मेरा यूआई मैंने इस तरीके से बना दी। अब आप क्या कर सकते हो कि ये जो कोड आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे आप सीएसएस की मदद से अगर मैं इस पर हवर करूँ तो ये पीछे से उलट जाए, you know like rotate होके पूरा डिटेल्स दिखे मुझे, एंड मैं वापस जाऊँ तो ये वापस आ जाए। तो समझ रहे हो ना, लाइक, अ, कैसे बताऊँ मैं आपको, जैसे ये मेरे पास ईयरबड है, अब फिलहाल तो दोनों सेम ही है ये, आप कह सकते हो जैसे ये मेरे पास हार्ड डिस्क है, ये जो पार्ट है इस तरीके से आपको दिख रहा है राइट, ठीक है, ये जो भी है I know इतना, बट इसको मैं अगर कोई ऐसे कर दूँ तो ये ब्लैक हो जाता है, ऐसे कर दूँ तो ये आ जाता है, तो वो कुछ आप यहाँ पे इफेक्ट कर सकते हो, ठीक है। मतलब हवर करने पे रोटेट या वो टॉप से आ रहा, बॉटम से ऊपर डेटा आ रहा हो उसकी डिटेल्स, तो कितना कुछ आप कर सकते हो। सो, अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, further we need to add more data and, uh, let's go with our paragraph if you remember. And यहाँ पे क्लास नेम सेम वही क्लास नेम देना गाइस अगर आपको याद हो, ठीक है। यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा, we have a name right, so name dot common. अब ये मैं नेम डॉट कॉमन क्यों लिख रहा हूँ आपको मैं बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा। एटलीस्ट अब मुझे हर एक का नाम यहाँ पे आएगा। मैं एक बार इंस्पेक्ट करना चाहूँगा कंसोल पे, चलो यहाँ पे ही, आ, लेके चलता हूँ, ध्यान से देखना, इस जगह पे देखना, ठीक है। सो यहाँ पे आप देखिए ये फ्लैग है, जब अभी थोड़ी देर पहले मुझे इमेज मिला, वो कैसे मिला, वी हैव दिस फ्लैग, ठीक है, एंड इसको मैंने डिस्ट्रक्चर तो कर चुका है। सो फ्लैग डॉट पीएनजी अगर मैं लिखूंगा तो मुझे पीएनजी का डेटा आएगा, डॉट एसवीजी लिखूंगा तो मुझे एसवीजी में उसका डेटा आएगा, एंड एसवीजी जो है ये इसका डेटा कभी, आई मीन वो जो इमेज है कभी फटता नहीं है वो, ठीक है। एंड मैं ऑलरेडी एसवीजी के ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, आप जरूर देख लीजिएगा। एंड स्केलर वेक्टर बहुत कुछ है। And then we have this alt, ठीक है, तो फ्लैक्स डॉट एस बी जी मैंने सोर्स पे रखा, फ्लैक्स डॉट ऑल्ट मेरा जो अल्टरनेट टेक्स्ट है उस पर मैंने रख दिया। अब उसी तरीके से ठीक थोड़ा सा और नीचे हम चलते हैं। सो, इसी एपीआई के अंदर नेम है, नेम डॉट कॉमन करेगा तो ये आ जाएगा, नेम डॉट ऑफिशियल भी आप लिखोगे तो भी ये आ जाएगा। बट बहुत जगह पे मैंने डिफरेंस देखे हैं कि, आ, नेम पे अगर आप कॉमन लिखते हो तो स्विट्ज़रलैंड आता है, बट वहीं अगर आप इसका ऑफिशियल देखोगे तो ये आपका स्विस कॉन्फेडरेशन दिखा रहा है, ठीक है। बट लोगों को तो स्विट्ज़रलैंड मालूम है ना, स्विस नहीं स्विट्ज़रलैंड मालूम है, सो इसलिए name dot common. I hope आपको पता चल गया होगा। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, लाइक यहाँ पे आप देख सकते हो we have a population, we have a region and then we have this capital. तो कितना ईजी है ये। बट हाँ एक चीज़ ज़रूर है कि कैपिटल में आप देखोगे तो वो क्या है, एक एरे के अंदर है, तो वो सारी चीज़ों को भी आपको ध्यान में रखना है। सो ठीक, इसके नीचे मैं चलता हूँ एंड मैंने पेस्ट कर दी, कोई बड़ी बात नहीं, हम ऑलरेडी देख चुके हैं पैराग्राफ, कार्ड का डिस्क्रिप्शन, कार्ड का डिस्क्रिप्शन, कार्ड का डिस्क्रिप्शन, पॉपुलेशन, रीजन, कैपिटल। मैंने दिखाया population dot to local string ताकि बराबर हमें उसका फॉर्मेट मिले, और जावास्क्रिप्ट का एक फंक्शन है simple. Then we have this region and मैंने अभी आपको दिखाया कैपिटल क्या एक एरे में है, एंड जो जीरो मैंने लिखा it means zero index number पे जो है मुझे वो दे, दे दो बस कैपिटल के नाम पे, मुझे फालतू का एक्स्ट्रा नहीं चाहिए, ठीक है। इतना मैं अगर कर देता हूँ एंड अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो मेरा काम हो गया। मुझे सारा का सारा डेटा देखो कितने ईजीली एंड कितने प्यार से मुझे यहाँ पे मिल गई है, ठीक है। ऑलराइट, अब एक चीज़ ज़रूर है यहाँ पे इस जगह पे, यहाँ पे ये जो कार्ड है एक थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया है, ये थोड़ा सा ऊपर है, ये थोड़ा सा नीचे, एंड रीज़न बस एक था कि इनका जो टाइटल है वो टाइटल में थोड़ा सा मिसमैच हो गया है, तो जिसके चलते ये ऊपर नीचे हो रहा है। तो मैं क्या कर सकता हूँ कि इसको मैं कंट्रोल कर सकता हूँ। भाई मुझे इतना बड़ा, अ, नहीं चाहिए, हम क्या करेंगे कोड में आपको बताता हूँ, यहाँ पे ध्यान से देखना। मैं बोलूँगा नेम डॉट कॉमन डॉट उसकी अगर जो लेंथ है, ठीक है, L E N G T H length, if it's greater than, not hundred, if it's greater than ten, then तो आप क्या करो कि ये जो नेम डॉट कॉमन है डॉट उस पर आप स्लाइस मेथड यूज़ कर दो एंड जीरो से लेके सिर्फ दस तक ही दिखाओ, या तो आप सब स्ट्रिंग भी लिख सकते थे, एल्स नेम डॉट कॉमन को एज इट इज रखो, ठीक है। लेट्स चेक इट आउट, अगर मैं ये करता हूँ तो क्या होता है। ऑल राइट, सी मेरा काम हो गया, देखो मेरा काम हो गया, नाउ सब बराबर है, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो पार्ट है ये ऐसा अधूरा सा लग रहा है, ये सेंट किट ये कुछ और था यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, अगर दस से ज़्यादा वो था तो मैं डॉट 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 ऐड कर दूंगा एट दी एंड, जिससे लोगों को ये लगे अच्छा ये कंट्री का नाम ख़त्म नहीं हुआ है, इसको बीच में काटा गया है। सो आई होप आप समझ गए, राइट। तो हम क्या करेंगे, ये जो पर्टिकुलर कोड था यहीं पर ही इधर I can go with our template literals और else I can go with our concatenation. तो मैं फिलहाल ना मुझे कॉन्केटिनेशन बहुत सिंपल लग रहा है यहाँ पे, तो डॉट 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 मैं कर दूंगा इस तरीके से, ठीक है। इतना मैंने कर दी। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ बूम गाइस सी, तो यहाँ पे आप देख लीजिए सबसे पहले तो ये कि ये पूरा इसका नाम है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हाँ दस से ज़्यादा हुआ तो डॉट डॉट डॉट। एंड साथ ही साथ यहाँ पे भी आप देख सकते हो बहुत क्लियरली दिखाई दे रहा है, कैरिबियन में भी मुझे डॉट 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 मिला, इट मीन्स कि इसका भी नाम एक कंप्लीट नहीं है, बट दस से ज़्यादा था तो हमने उसको हटा दिया। बाकी अगर दस से कम है तो सब अपने जगह पे एज इट इज है। सो या कितनी ईजीली हमारा ये पार्ट तो भी हो गया। Now we just need one button. Alright guys, तो अब एक चीज़ रह गया and that is our awesome button, ठीक है। तो हमारा जो बटन है वो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। जब भी हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमें बेसिकली उस कंट्री का स्पेसिफिक पूरा डेटा हमें मिल जाएगा।
एंड एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पे टॉप पे आप जो देख रहे हो इसमें ना अब पूरा खेल हमारा यूआरएल का है कि यूआरएल में हम जो डेटा पास करें उसको हम कैसे गेट करेंगे एंड उसके बेस पे अगेन हम एपीआई को हिट करेंगे एंड वहाँ से डेटा फैच करके यहाँ पे डिस्प्ले कराएंगे। तो ये सिंपल सा लॉजिक है एंड आपको इसमें और दो तीन हुक्स अब सीखने मिलने वाला है। एंड यहाँ पे आप देखना गाइस, मैं अबाउट पे जाता हूँ, मैं वापस जब कंट्री पे आऊँगा तो मैंने लोडर को थोड़ा सा और बेटर कर दिया। ये ओ माय गॉड कितना प्यारा लग रहा था वो लोडर, है ना। ऑलराइट, तो ठीक है, अब हम वो बटन बनाते हैं। सो गाइस एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब हम बटन बनाने वाले तो यहाँ पे ना हमें वो लिंक देना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये कैसे काम करेगा दे, देखिए यहाँ पे चलता है कंट्री कार्ड, ठीक है, इस जगह पे let's go with button and यहाँ पे आप लिख दीजिए रीड मोर या जो भी हो, रीड मोर कर दीजिए। Obviously here we need to have a nav link, ठीक है, इसको हटाओ, लास्ट पे रख दो, इस तरह थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। ऑलराइट, ठीक है, इसको मैं हटा रहा हूँ। अब जब भी कोई इस बटन पे क्लिक करेगा वो बेसिकली जिस भी कार्ड पे क्लिक कर रहा है उसका डेटा पूरा हमें वहाँ पे डिस्प्ले कराना है। सो हमें नाउ एक dynamic रूट को क्रिएट करना है, ठीक है। तो dynamic रूट तो अभी तक हमने डिफाइन ही नहीं किया है। कहने का मतलब ये कि मैं चाहूँगा कि ये जो भी हमारा रूट है वो कुछ ऐसा हो, मैं आपको बताता हूँ कैसे, ठीक है। फॉरवर्ड स्लैश कॉन्टैक्ट पे जाए, फॉरवर्ड स्लैश आईडी पे वो जाए, ठीक है। बट यहाँ पे मैं अब आईडी लिख के कोई तो फ़ायदा तो है नहीं, क्योंकि आईडी के बदले मैं यहाँ पे क्या दे सकता हूँ, इनका नाम, एंड that is ये वाला पार्ट नेम डॉट कॉमन, ठीक है। सो कुछ इस तरीके से, दिस इज इट। तो जब भी कोई अब इस पर्टिकुलर बटन पे क्लिक करेगा तो वो हमारे forward slash contact forward slash ये आईडी पे जो है वो चला जाएगा। And control and then space, okay suggestion नहीं आया, टॉप पे चलते हैं। So we need to import nav link from, यहाँ पे चलते हैं React Router DOM, ठीक है, ऑलराइट परफेक्ट, ठीक है। तो एक सेकेंड, आई गेस इसको हमें इस तरीके से लेना पड़ेगा या ठीक है। तो ये हमने गेट कर ली, सब कुछ सही है, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान में रखना, ये वाला जो पर्टिकुलर पाथ है ये तो अभी तक हमने क्रिएट किया ही नहीं है। तो नाउ अब वापस हमें ऐप डॉट जे एस एक्स पे जाना पड़ेगा ओवर here, ठीक। इसी के ही नीचे मैं एक और पाथ क्रिएट कर रहा हूँ guys. Now this time country forward slash colon and then I D. So एक चीज़ ध्यान में रखना आप कभी भी, ये जो जस्ट अभी मैंने क्रिएट की ना, तो ये तो आपका एक पाथ, एक सिंपल सा रूट है, लेकिन जब भी आप फॉरवर्ड स्लैश देने के बाद अगर एक कॉलन यूज करते हो, यहाँ पे जो कॉलन दिख रहा है डॉट डॉट वर्टिकल दो डॉट, तो ये अब आपका एक dynamic रूट कहलाता है। ये मेक श्योर करना है कि ये आपको लिखना ही पड़ेगा नो मैटर व्हाट। तो ये जो dynamic रूट का मतलब ये कि आप forward slash I mean country and then forward slash के बाद आप कुछ भी लिखोगे वो पेज विजिट होगा ही होगा। एंड अगर हम कभी भी उस रूट को हिट करते तो हमें कौन से कंपोनेंट को डिस्प्ले करवाना है, कौन से कंपोनेंट को रेंडर करना है, वो हमें यहाँ पे पास करना है। तो this time I will go with country details. I know अभी तक मैंने ये पेज बनाया नहीं है, so let's go over here, pages को हटाओ। ये एक आपका एक, अ, लेआउट होने वाला है। यहाँ पे चलते हैं country details dot J S X, ठीक है, alright perfect. So let's, uh, create ये जो भी हमारा पेज है, ठीक है। अब मैं ना स्ट्रेट अवे, स्ट्रेट अवे मैं एक काम करने वाला हूँ यहाँ पे, डेट इज मैं एक हुक का यूज़ करने वाला हूँ and that is our parameter का जो वैल्यू है उसको गेट करने के लिए। So we has, we have by use param hooks from our React Router DOM and this is it. So the moment आप इसको कॉल करोगे तो इसका जो भी डेटा है मैं परम्स को पास कर दे रहा हूँ एंड कंसोल डॉट लॉग में परम्स यहाँ पे डिस्प्ले करा रहा हूँ, ठीक है। तो इतना आपको पता चल गया, जब भी कोई कार्ड पे क्लिक करेगा वो इस पेज पे आने वाला है एंड उसका जो भी परम था वो मैं यहाँ पे डिस्प्ले कराने वाला हूँ। ऑलराइट, इसको control and then space page को मुझे वो करना पड़ेगा इंपोर्ट, ठीक है। We have this country card, perfect, let's check it out. मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, we have this read more the moment, ठीक है, ध्यान से देखना, द मोमेंट इस पर मैं क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस सी ना, okay okay, so something is going wrong over here guys. मुझे लग रहा है कि हमने कुछ रिटर्न नहीं किया है, सो शायद वो एक रीज़न हो सकता है। आ, मैं एक काम करता हूँ यहाँ पे, आ, हेलो डिटेल्स कर देता हूँ, हाँ, फॉर द टाइम बीइंग बस एज इट इज, डिटेल्स, ठीक है। ये हम करके देखते हैं ओवर हियर एंड इसको मैं एक और बार रिफ्रेश करना चाहूँगा तो सेम एरर आ रहा है। गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने एक मिस्टेक की है, no route matches U R L contact and then ये एंड, uh, एक सेकेंड, मैंने गलती से वहाँ क्लिक कर दिया, ठीक है। तो कहने का मतलब ये हो रहा है यहाँ पे मैंने गलती ये कर दी कि मुझे कंट्री, कंट्री बोल रहा हूँ मैं भी, <laughs> कंट्री जो है हमारा ये था कंट्री एंड देन हमारा dynamic route, and I just realise कि मैंने कंट्री के बदले यहाँ पे कॉन्टैक्ट लिख दिया। सो, आपको करना पड़ेगा कंट्री, ठीक है। तो जब भी कोई, अ, उस कार्ड पे क्लिक करेगा वो कंट्री एंड देन वो dynamic वैल्यू वहाँ पे चला जाएगा, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ चलता हूँ home country, let's go with ये जो भी है पता नहीं, and oh my god see हमें हमारा डेटा आ गया, हमें हमारा पेज आ गया। एंड मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ इंस्पेक्ट कंसोल एंड, uh, इस, इसको एक और बार रिफ्रेश करके इसको एक और बार हिट करता हूँ and boom guys see, okay ये कंट्री का नाम है या किसका नाम है, सिएरा लियोनी, नाम सुना सुना लग रहा है ये, राइट <laughs> जो भी हो, बट गाइस सिएरा लियोनी हमें मिल रहा है यहाँ पे, बट ठीक है ये जो भी देश है, बट कहने का मेन मकसद यहाँ पे ये है कि we are getting an ID, हमें आईडी मिल रहा है एंड मुझे ये पता चल रहा है कि हम किस कंट्री को टारगेट कर रहे हैं। तो इस कंट्री की मदद से मैं उस एपीआई को वापस से कॉल करूंगा एंड इस कंट्री का स्पेसिफिक डिटेल्स फाइंड आउट मैं करूंगा। बस हो गया मेरा काम, ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम चलते हैं हमारे कंट्री डिटेल्स पे। अब यहाँ पे सेम वही चीज़ हमें रिपीट करना है जो हमने यहाँ पे की है, ठीक है। So let's go over here country वाला पार्ट, यही सेम पीस ऑफ कोड को कॉपी करो इतना पूरा का पूरा, यहाँ पे आओ एंड ठीक है काम करते हैं, यहाँ पे आके इसको चिपका देते हैं, ठीक है, इसको ऊपर रखो, इसको ऊपर रखो, ठीक है। ऑलराइट, ये जो पार्ट है अब यूज इफेक्ट के अंदर ये जो हमारा गेट कंट्री डेटा है इसको अब हमें थोड़ा सा मॉडिफाइड करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इस फंक्शन के अंदर मुझे ये वाला जो मेरा पैरामीटर है उसकी जो आईडी है डॉट आईडी वो पास करनी पड़ेगी, ठीक है। क्यों करनी पड़ेगी मैं आपको बताता हूँ, आप ध्यान से देखिएगा, सब कुछ सेम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इट जस्ट ये जो मेरा यूज इफेक्ट है उसको भी मैं करा लेता हूँ, ठीक है। अब सिर्फ एक चीज़ रह गया है ये वाला पार्ट, राइट। तो ये जो फंक्शन है इसको मुझे अब डिफाइन करना होगा। एंड हम क्या काम कर रहे हैं, हम Axios में काम कर रहे हैं। सो पोस्ट ए पे, ए पी आई पे मैं वापस चलूँगा। Again H T T P get method for the individual country, ठीक है, नेम्स, ऑलराइट परफेक्ट, ठीक है। अब ये इंडिविजुअल कंट्री का डेटा पाने के लिए मुझे वापस से एपीआई क्रिएट करना पड़ेगा, बेसिकली एक फंक्शन जहाँ पे गेट कंट्री इंडिविजुअल, ठीक है, इंडिविजुअल इस तरीके से कर, I N D कर देता हूँ, I N D data, individual data आप इस तर, इस तरीके से समझ लीजिए। लेकिन इसमें मुझे क्या चाहिए, इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि यूज़र कब किस कार्ड पे क्लिक कर रहा है एंड उसका नाम हमें चाहिए। उसका नाम देखो ना, हमें यूआरएल पे तो मिलता ही है, ग्रीनेड करके, ग्रेनेडा करके हमें मिल ही रहा है, एंड उसको मैंने गेट कर भी लिया परम्स डॉट I D में, एंड वो जो सेम चीज़ है उसको मैंने ऑलरेडी यहाँ पे पास भी कर दिए। सो ये जो मेरा आ, कोड है, ध्यान से देखिएगा गाइस, कॉपी पेस्ट, एंड मैंने यहाँ पे ये एक आर्गूमेंट पास किए जब मैं इस फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, नेम करके उसको मैं गेट कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एज अ पैरामीटर उसको गेट कर ली है। अब मुझे मेरा यहाँ पे देखो नेम करके है ऑलरेडी यहाँ पे। सो गाइस बताना चाहूँगा now I have U R L जो आपको मैं शेयर कर ही रहा हूँ, तो टेंशन नहीं है। एंड यहाँ पे देखो जो नेम है forward slash dollar and then name, ये जो नेम मैंने गेट की यहाँ पे मैंने ऐड कर दी, तो ये यू आर एल है। तो अब जब भी कोई भी I mean so now guys अब जब भी कोई भी उस कार्ड पे क्लिक करेगा तो वो पर्टिकुलर नेम यहाँ पे आ जाएगा dynamic. लेट्स से मैंने किया इंडिया, तो यहाँ पे इंडिया एंड इंडिया का पूरा डिटेल्स आएगा। मैंने किया नेपाल तो नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, है ना, ईरान, अफगानिस्तान, जो भी इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा वो सिंपल। तो ये ना बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो ये जो फंक्शन है एक्सपोर्ट में कर ही रहा हूँ, यहाँ पे इसको मैं कंट्रोल स्पेस इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो देखो यहाँ पे मेरा ये भी हो गया। तो अब यहाँ पे ना मुझे रेस्पॉन्स में पूरा का पूरा डेटा आ चुका है। एंड एक काम करते हैं, इसको ना हम कंट्री, कंट्रीज के बदले खाली कंट्री कर देते हैं, ठीक है गाइस, ताकि थोड़ा अच्छा लगे, क्योंकि इंडिविजुअल है ना तो। एंड यहाँ पे भी इसको मुझे अपडेट करना पड़ेगा इस तरीके से, ठीक है। सो, यहाँ तो कोई टेंशन नहीं था, हम अब सिंपल से उस एपीआई को फिर से कॉल कर रहे हैं, हम थोड़ा सा वेट कर रहे हैं एंड जो भी रिस्पॉन्स मिलेगा मुझे दिखा दो, मैं ये बोल रहा हूँ। एक काम करते खाली रिस्पॉन्स को ही मैं टारगेट करता हूँ एंड uh, कंसोल डॉट लॉग ये रेस्पॉन्स मुझे देखना है कि क्या मिल रहा है। कंट्री एज इट इज़ रखा है एंड ये यूज ट्रांजिशन हुक थोड़ी देर पहले हमने देख लिया था, ठीक है। यहाँ पे बाकी सब कुछ एज इट इज़ है, इसको भी मैं इंपोर्ट करा लेता हूँ। परफेक्ट, ऑसम। तो ये मेरा काम हो गया है। Let's go over here, over here, ठीक है। एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, तो मैंने सिएरा लियोनी को करके रखा हुआ है। इंस्पेक्ट पे मैं चलूँगा, we have this console and, uh, अभी भी वही दिखा रहा है बाय द वे, या परफेक्ट। सी नाउ अब मुझे डेटा आ गया है एंड यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो इतना सब कुछ डेटा मुझे मिल रहा है। सो, इसमें आप एक चीज़ बहुत क्लियर देख सकते हो, that is we have data, status, header, request, सब कुछ है। डेटा को फर्दर मैं वो करता हूँ तो गाइस आपने देख लिया उस पर्टिकुलर कंट्री सिएरा लियोनी जो कंट्री है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो उसका पूरा डिटेल्स आ गया, like capital, border, currencies, flags, language, name, population, region, okay Africa के अंदर आती है, हमें लगा इंडियन है, जो भी हो, सब रीजन एंड इस तरीके से, ठीक है, ऑल राइट, ठीक है। तो इतना सब कुछ हमें मिल गया है। अब आप तो पता चल गया ना, response dot data and it's an array, तो आपको ये जीरो इंडेक्स नंबर को टारगेट करना है। So response dot data and zero index number को हमने कर दी टारगेट, तो अब मुझे पूरा का पूरा सिर्फ वही डेटा आएगा। सो मैं क्या बोलूँगा, इफ मेरा ये जो रेस्पॉन्स डॉट स्टेटस है, if it is triple equal to two hundred, मतलब डेटा अगर सब सेट है तो ही ये करना, बनना मत करना, ठीक है, परफेक्ट। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे खाली अब कंट्री की मदद से यहाँ पे क्या करना है गाइस, मुझे अब उसको लूप चलाना है, सिंपल। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, हम ऑलरेडी ये सब कुछ देख चुके हैं, ठीक है। सो मैंने एक सेक्शन लिया, एक डिव ली, इसके अंदर हमारा वो कार्ड होगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये सब मैंने क्लासेस दे रखे हैं यहाँ पे। सो इसके अंदर मैं चलूँगा, so we have our country dot, वही मैप चलाना है आपको, ठीक है। एंड हम यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो आप यहाँ पे, बट हाँ सिंपल चलो इसको रख देता हूँ एंड, uh, कंट्री ही कर देते हैं। सो, uh, ओ माय गॉड गाइस, मुझे अब भी रियलाइज हुआ कि हमें अब मैप की तो ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हमें हमारा डेटा आ चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। लेट्स से एच वन, ठीक है, सिर्फ एच वन पे अगर मैं चलता हूँ एंड कहीं ना कहीं we have this country dot name, मेरे को एक बार देखने दीजिए, इज इट, या सेम वही है, नेम डॉट ऑफिशियल्स, ठीक है। सिर्फ मैं एक ये लिखता हूँ एंड अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तब आप देखिए रिपब्लिक ऑफ सिएरा लियोनी। आपने देखा कि डेटा तो मुझे आ गया, तो अब मुझे करना कुछ नहीं है। सो गाइस मैं क्या करता हूँ कि अब उसको वन बाय वन लिखने से कहीं गुना बेटर है मैं डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। मैंने ऑलरेडी आपको दिखाया डेटा गेट कैसे करना है, ये सब तो बस आपको वन बाय वन डिस्प्ले कराना है। बिलीव में अब ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये देखो मेरा हो भी गया। सो, uh, ये लेफ्ट साइड, ये आपका राइट साइड, ठीक है। एंड उसके लिए मैंने grid and then grid two columns की, इतना समझ गए। तो country dot flex dot H B G जो हमने थोड़ी देर पहले देखी थी, राइट, तो ये भी वही है, कोई बड़ी बात नहीं है। अब ये जो डीव है ये हो गया आपका लेफ्ट साइड, एंड ये जो, अ, टू कॉलम क्या ये हो गया आपका दूसरा कॉलम जिसमें कंट्री की डिटेल्स, तो जिसमें country dot name dot official हमारा कंट्री का डेटा आ गया। देन इन्फो कंटेनर में अगर आप देखोगे so we have this much data over here, तो सेम वही है, पैराग्राफ में स्पैन हमने जो किया था थोड़ी देर पहले ये वही है, बट हाँ यहाँ पे थोड़ा सा हमने अलग तरीके से किया है। क्यों? क्योंकि मैं आपको बताता हूँ, we have a country dot name dot native name, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ इंस्पेक्ट पे, कंसोल पे। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि हमें एक, अ, एरर आ गया है, चलते चलते एरर आ गया एंड बता रहा है can not read properties of undefined. तो गाइस सबसे पहले तो मैं एक बात ये बताना चाहूँगा कि, अ, जब भी आप एपीआई को कॉल करते हो यू नो, तो फर्स्ट टाइम गाइस वो अनडिफाइंड ही होता है, एंड द मोमेंट प्रॉमिस हो जा, आई मीन उसका प्रॉमिस थोड़ी देर हमें वेट करना पड़ता है, राइट। तो जब वो प्रॉमिसेस कंप्लीट हो जाती है एंड उसके बाद हमें एक्चुअल में डेटा आ रहा होता है। तो, अ, हालाँकि देखो कोड में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट फिर भी एक सेफर साइड में रहने के लिए हम मोस्ट ऑफ द टाइम क्या करते हैं कि अगर हमारा वो जो स्टेट वेरिएबल है कंट्री, इसका डेटा हमें मिलता है तो ही आप ये जो डेटा है उसको दिखाओ। सिंपल, हाँ ये ब-, कुछ ऐसा नहीं है, सिंपल सा लॉजिक है ये कि अगर कंट्री का डेटा हमें मिल जाता है उसके बाद ही आप इसको रेंडर करो, पहले करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इस बार एक बार रिफ्रेश करो, फिर भी सेम एरर आ रहा है। तो देखो कैन नॉट रीड प्रॉपर्टीज, ठीक है, 90% चांस तो वही होता है जो अभी मैंने किया। उसके अलावा अगर आप देखोगे तो कंट्री का नाम तो सेम है ना, it's a country, oh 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 my god, अरे यार एरे करके रखा है मैंने, क्योंकि कॉपी पेस्ट किया था ना हमने इसको अभी थोड़ी देर पहले हमारे प्रीवियस वाले डेटा, आई मीन जो हमारा कंट्री पेज था, तो वहाँ तो हमें एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट्स मिल रहे थे इतने सारे कंट्री के, बट दिस टाइम हमें सिंपल क्या मिल रहा है, कंट्री का सिर्फ डेटा ही तो मिल रहा है, हमें कोई एरे वेरे नहीं मिल रहा है अब, ठीक है। सो आप इसको ना एम्प्टी रखिए, एक एरे मत रखिए, तो मे बी वो एक रीज़न हो सकता। ऑल राइट परफेक्ट, वही एक रीज़न था, क्योंकि ये तो एक ऑब्जेक्ट है, लाइक एरे था ही नहीं कभी, हमें एरे मिल ही नहीं रहा, राइट। तो कितने अच्छे तरीके से आप देख सकते हो आईडी में स्विट्जरलैंड है, पूरा डेटा यहाँ पे है, एंड जो मैं आपको दिखाने के लिए लेके गया था <laughs> वहाँ पे वो, वो भी बता देता हूँ। It's your country dot name dot native name, ठीक है। सो कंट्री उसमें भी dot native name, okay perfect, see. And, uh, native name में इतने सारे नेम मुझे मिल रहे हैं, क्यों? क्योंकि we have this much name. देखो ये देखो जरा नेटिव नेम में, so we have this native name, name dot native name, उसके अंदर भी फर्दर और डेटा है हमारे पास, एंड जिसमें से we have this common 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 common. तो ये जो डेटा आपको दिखाई दे रहा है इसमें अगर यहाँ पे हटा दूं, so name dot native name and then we have this object. तो ये जो ऑब्जेक्ट है अब आपको इसको लूप चलाना है, एंड इसमें भी जो कॉमन वाला जो पार्ट है, ठीक है, native name dot F R A dot common, कुछ इस तरीके से आपको वो दिखाना है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे ध्यान से देखिए, तो ऑब्जेक्ट का देखो हम डायरेक्टली ऑब्जेक्ट में मैप मेथड एंड ऑल तो कर नहीं सकते, तो हम क्या कर रहे हैं कि हम उसको ऑब्जेक्ट डॉट कीज में कन्वर्ट कर दे रहे हैं। तो द मोमेंट अगर आप ये करते हो तो गाइस आपको सिंपली एक एरे मिल जाता है। कीज से होगा ये कि आपको खाली उसका कीज मिलेगा, ठीक है। डॉट मैप एंड देन मैंने की, तो बेसिकली ये तो आपका करंट एलिमेंट कह लीजिए। So country dot name dot native name में वो की हमने पास कर दी and dot common simple, and हमने ज्वाइन कर दिया कॉमा देके। आई होप गाइस आपको पता चल गया होगा, राइट। मतलब ये लॉजिक सिंपल है, अगर आपको और फर्दर डिटेल में जाना हो देन आई हाईली रिकमेंड आप प्लीज़ मेरा ये जो जावास्क्रिप्ट का वर्ल्ड बेस्ट जावास्क्रिप्ट कोर्स है इसको प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा, ऑब्जेक्ट का ये सेकंड पार्ट। फिर भी मैं आपको ना, चलो एक काम करता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ ये जो पार्ट है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, नेम डॉट नेटिव नेम, चलो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे, ठीक है। यहाँ पे तो रेस्पॉन्स है ना, राइट। सो ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे कंट्री ना लिख के ये लिख रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है। अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड इसको मैं कर देता हूँ कंसोल डॉट लॉग, ठीक है। चलना तो चाहिए, लेट्स सी क्या होता है, बस एरर ना है, है ना। आ, या परफेक्ट, सी दिस वन, ये देखो ऑब्जेक्ट डॉट वो जो भी मैंने की मुझे ये डेटा आ रहा है, F R A G S W I T A N R O H, ठीक है। मुझे पहला डेटा ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, एंड ये क्या है बोलने से, ये है आपके data name and then native name. Native name है F R A G S W I T A N, ये जो है मुझे वो लिखने से मिल गया, इतना लिखने से मुझे मिल गई। अब क्या है ये, ये आपका एक एरे है। एरे को आप मैप मेथड चलाओ, सिंपल है ना। तो एरे में अब आप मैप मेथड चलाओ, ठीक है। ये पता चला, हमने मैप मेथड चला दी। अब वही है country dot name dot native name के अंदर मैंने ये dynamic की पास कर दी। इफ यू रिमेंबर हमने जब कॉन्टैक्ट फॉर्म बनाया था वहां पे भी मैंने इस तरीके से dynamic key, sorry not contact form, हमारा फुटर का बॉटम वाला पार्ट, वहां पे भी मैंने बताया आइकन को आप डायरेक्टली गेट नहीं कर सकते, आपको कंपोनेंट दिखाना है, तो you need to make it dynamic. तो वहां पे भी मैंने ये किया था। तो अब क्या होगा, country dot name dot native name dot F R A dot common, तो जिससे आपका F R A dot common में क्या है, स्वीज, तो ये आपको पहला स्वीज आया। फिर ये वापस लूप चलेगा, तो सेकंड टाइम में फिर से dot native name, second time में इसकी वैल्यू क्या है, जी एस डब्ल्यू है, we have this G S W, तो native name dot G S W dot common, तब आपको यहाँ पे आ जाएगा ये स्वीज जो भी लिखा है ये, तो ये सेकंड वाले का डेटा। थर्ड में आपको ये थर्ड इटालियन वाला data and R O H वाला डेटा मिल जाएगा।
तो ये इस तरीके से काम कर रहा है एंड वो जो चारों डेटा है उनको मैं यहाँ पे क्या कर दे रहा हूँ, ज्वाइन कर दे रहा हूँ। अगर आपको बेसिक जावास्क्रिप्ट आती होगी तो ये आपको यूँ चुटकी में पता चल चुका था। अगर पता नहीं चल रहा है बट थोड़ा बहुत पता चल रहा है तो भी मतलब आप ठीक हो, लेकिन आपको बिल्कुल आइडिया नहीं कि ये क्या हो गया, देन मैं प्लीज़ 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 गाइस, हाँ आपको लगता होगा मैं कितना प्रमोट कर रहा हूँ अपने वीडियो का, मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आपको मालूम ही तो नहीं है। अगर आपको मालूम होता तो आप स्किप कर चुके होते अभी तक ये, बट आप देख रहे हो, मतलब सिर्फ इस पर्टिकुलर पार्ट की बात कर रहा हूँ, इसलिए देख रहे हो क्योंकि आपको और समझना है उसको, मतलब आपको अभी तक समझा नहीं है। तो ये वीडियो को एक बार देख लीजिए, सब क्लियर हो जाएगा। बाकी सब वही है, country dot population dot region dot sub region dot capital, country dot T L D का फर्स्ट एरे में जो भी इंडेक्स नंबर है, ऑब्जेक्ट डॉट कीज करके करेंसी, सेम वही यहाँ पे भी लैंग्वेज एंड यार दिस इज इट, ये हमारा काम तो हो गया। तो कितनी ईजिली मेन ये था कि यूआरएल का डेटा आप कैसे गेट करोगे एंड वापस लूप कैसे वो एपीआई को फेच करके डेटा यहाँ पे दिखाओगे, यही मेन था यहाँ पे। बस एक चीज़ रह गया, that is we need to have this back button, जो कि आपको दिख नहीं रहा है, मेरे पीछे चला गया वो, बट अब आपको दिखेगा। Yes, here we have this back button at the bottom में, ठीक है। सो यहाँ पे तो कोई बैक बटन नहीं है हमारे पास, तो let's create that back button, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे हमारा ये जो कंट्री वाला जो पार्ट है ना खत्म हो रहा था, वहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर रहा हूँ। कुछ भी नहीं है, हम ऑलरेडी देख चुके हैं बटन गो बैक एंड मैंने खाली फॉरवर्ड स्लैश कंट्री को वो कर दिया, क्योंकि मोस्ट हमें ये मालूम है <laughs> कि भाई मैं अगर इस पेज पे हूँ तो मैंने कंट्री के थ्रू ही आया हूँ, इसलिए मैंने नेव लिंक में उसका रूट दे दी कंट्री, ठीक है। ये आप क्या करो, कंट्रोल स्पेस एंड एंटर कर लो, दिस इज इट, आपका ये काम हो गया। एंड सी एस एस हम ऑलरेडी कर चुके हैं, कोई बड़ी बात नहीं। Here we have this go back, इस पर मैं अब ये क्लिक करूँगा एंड मैं अपने होम पे देखो मैं यहाँ पे आ गया। तो गाइस मेरा ये पार्ट भी हो गया, हमारा dynamic रूट भी कंप्लीट हो गई। सिर्फ और सिर्फ फाइनल जिसका I guess आप में से बहुत लोग वेट कर रहे थे कि भाई इसके पीछे का लॉजिक क्या है, ये कैसे हो रहा है, ठीक है। तो वो अब हम वन बाय वन टैकल करते हैं। सो, गाइस हम ना देखो ज़्यादा सोचो मत, पहले हम search filter बनाते हैं और फिर इस वाले filter को बनाते हैं, मतलब ये दो को हम एक साथ काम कर लेते हैं, ठीक है, वन बाय वन। तो, अ, हम चलेंगे हमारे कंट्री के कार्ड पे नहीं, let's go with our country पे, ठीक है। हम गए हमारे कंट्री पे, बॉटम पे आइए, ये जो एक सेक्शन आपको दिखाई दे रहा है, मैं एक बार देख लूँ, या कंट्री सेक्शन, ठीक है, ठीक इसके नीचे आप आइए, ठीक है। यहाँ पे अब मैं एक और कंपोनेंट बना रहा हूँ जिसका नाम मैंने रखा है search filter, ठीक है। अब ये जो search filter है इसके अंदर मैं ये सारे के सारे जो भी हमारे, आ, ये in search field, ascending descending button and then ये जो सिलेक्ट ऑप्शन है इसको मैं क्रिएट करूंगा। अब एक चीज़ तो मैं आपको क्लियर बता देता हूँ कि जब भी यूज़र यहाँ पे कुछ भी लिखता है, ठीक है, उसको उसका जो डेटा है उसको मुझे गेट करना है, एंड वही डेटा मुझे इस जगह पे filter करवाना है, हमारे जो भी मेन कंट्री वाला जो एरे है ना वहाँ पे filter करवाना है। तो यूज़र यहाँ पे क्या लिख रहा है उसका डेटा तो मुझे कहीं पे स्टोर करना पड़ेगा। And whenever it comes to your state management, इधर we need to use a use state, या तो आपका यूज रिड्यूसर, या तो आप रिडक्स यूज कर सकते हो, या तो आप React क्वेरी जस्ट भरे पड़े हैं। तो हम क्या करेंगे, एक search के लिए और एक filter के लिए मैं यहाँ पे दो और कांस्टेंट वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। ऑब्वियसली वो डेटा मुझे ऐड करना है ना, यूजर ने <laughs> क्या लिखा भाई, एज search search इस तरीके से यूज स्टेट, ठीक है। फिलहाल मैं एम्प्टी ही रख रहा हूँ। एंड यहाँ पे filter सेट filter, ठीक है, यूज स्टेट। देखो गाइस, आप चाहो तो इसको कॉन्टेक्स्ट एपीआई या बेसिकली या context API plus use reducer hook की मदद से भी कर सकते थे, बट मुझे लगता है कि अभी हम जितना करें उसमें इतना इनफ है, मोर देन इनफ है, वरना आपको एक्स्ट्रा कोड लिखना पड़ जाएगा वहाँ पे। अब ये जो भी डेटा है इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं एज अ प्रॉप्स पास कर रहा हूँ। So it will be equal to वापस से यही search, एंड हाँ हमें कॉमा देने की नीड नहीं पड़ती यहाँ पे, वो भी मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ। क्यों मैं कर रहा हूँ अभी आपको पता चल जाएगा। एंड यहाँ पे मेरा जो सेट, वो सॉरी मेरे को उसको वो देना था, so we have a set filter, and यहाँ पे सिंपल filter रहेगा। एंड हाँ बाय द वे आपको कॉमा नहीं देना, ऑलराइट। तो मेरा ये जो कंपोनेंट है उस पर मैं चार प्रॉप्स पास कर रहा हूँ, कुछ ये इस तरीके से। तो ये जो search filter है मैं यहाँ पे चलूँगा एज अ कंपोनेंट, uh, यूआई के अंदर, एंड, uh, यहाँ पे मैं उसको पेस्ट कर रहा हूँ dot J S X simple, ठीक है। So guys let's, uh, create that, uh, okay मैंने स्पेलिंग रॉन्ग लिख दी, बट इट्स फाइन, चलो कोई नहीं, ठीक है। रिटर्न एंड, uh, रिटर्न की भी स्पेलिंग रॉन्ग है, बट जो भी हो इस तरीके से, ठीक है। अब ये जो स्पेलिंग मैंने यहाँ पे मिस्टेक कर दी है, चलो यार ठीक कर, कर ही देते हैं, को, कोई प्रॉब्लम नहीं है। So it's a search filter and इसको कैपिटल कर देता हूँ, ठीक है। एंड हाँ अब एक चीज़ आपको ये पता चला कि भले ही कंपोनेंट का नाम कुछ भी हो, अब यहाँ पे जब उसको डिफाइन करो तो यहाँ पे आप कुछ भी नाम लिख सकते हो, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे ये कर रहा हूँ कंट्रोल स्पेस एंड मैंने हिट कर दी। तो आप देख सकते हो कि इस तरीके से मैंने यहाँ पे बराबर नाम लिख ली है एंड ऊपर में हमने उसको इंपोर्ट करा लिया है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये जो मेरा search वाला जो सेक्शन है इसके अंदर what we need, we need that, uh, search वाला फील्ड, ठीक है। तो इनपुट फील्ड पे मैं चलता हूँ, टेक्स्ट ही रहने दीजिए, प्लेस होल्डर पे गाइस आप search लिख दीजिए and we need a value and value रहेगा मेरा वो search. अब आपको पता चला कि हमने वो क्यों इंपोर्ट की थी, बेसिकली एज अ प्रॉप्स क्यों पास की थी, क्योंकि मुझे यहाँ पे उनकी नीड है। लेकिन गाइस ये जो वैल्यू है मुझे मिल कहाँ से रहा है, ऑब्वियसली मुझे उसको यहाँ पे, आ, गेट करना पड़ेगा। मैं डायरेक्टली यहीं पे ही डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ, एल्स आप props and then dot dot props dot ये प्रॉप्स डॉट ओ भी कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे search सेट search filter and set filter मैंने ये कर दी एंड search तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दी है। अब वी हैव ऑन चेंज, जब भी यहाँ पे वैल्यू चेंज होगा मैं एक फंक्शन कॉल करूँगा हैंडल इनपुट चेंज, ठीक है, हैंडल इनपुट चेंज करके एक मैंने बनाई सिंपल सा लॉजिक। मैं चलूँगा यहाँ पे const handle input change and कुछ नहीं करना है, ठीक है, मुझे कुछ नहीं करना है। एंड I know यहाँ पे थोड़ी सी स्पेलिंग मिस्टेक है, हैंडल, ठीक है। मैं बस क्या बोलूँगा, जब भी ये जो आता है तो मैं यहाँ पे इवेंट पास कर रहा हूँ एंड जब भी यहाँ पे यूजर कुछ भी लिखेगा तो मेरा ये जो सेट search है उस पे, ठीक है, उसके अंदर ये क्या हो रहा है भाई, यहाँ पे चलते हैं, उसके अंदर event dot target dot value, this is it, खत्म। कितनी ईजीली अब यूजर कुछ भी search करेगा उसको मैंने एक स्टेट वेरिएबल में अपडेट कर दी है। सो गाइस उसी तरीके से आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे एक और डिव को जो है कॉपी पेस्ट कर दी जिसमें ऐसा कुछ था भी नहीं, लाइक सेलेक्ट हमें लिखना ही पड़ता है एंड देन उसके अंदर we have lot of options. तो यहाँ पे इतने सारे ऑप्शंस जो है मैंने रखे हुए हैं, आप चाहो तो इसको भी dynamic बना सकते थे, मैंने सोचा छोड़ो रहने दो, इतना कौन वो करे <laughs> समझ रहे हो, बट इतना हो गया। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि चलो ठीक है, इनपुट को तो हमने बहुत बार खेला है, इनपुट में तो हमें मालूम है एक वैल्यू रहती है, दूसरा ऑन चेंज रहता है एंड हम वो वैल्यू जो है यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। लेकिन जब आप सेलेक्ट, ये जो हमारा इनपुट एलिमेंट है, सेलेक्ट एलिमेंट है सॉरी, इसके साथ जब आप खेलते हो तो यहाँ पे तो इतने सारे वैल्यूज़ है, इसकी वैल्यू अलग है, इसकी वैल्यू अलग है, इसकी वैल्यू अलग है। तो यहाँ पे हमें कैसे पता चलेगा कि यूज़र ने out of this many options किसको सेलेक्ट किया है? तो मैं आपको बताता हूँ, ये ध्यान से देखिएगा। तो क्या होता है ना, सेलेक्ट के पास एक पावर है एंड दैट इज़ कि पहली बात तो आप यहाँ पे डायरेक्टली वैल्यू लिख सकते हो एंड इस वैल्यू पे मैं वो filter पास कर दे रहा हूँ। एंड फिलहाल ओ my god, I just realised, I just realise कि filter वाला जो पार्ट है यहाँ पे मैं एक डिफॉल्ट वैल्यू दूँगा एंड दैट इज ऑल। क्यों? क्योंकि ध्यान से देखना, बाय डिफॉल्ट ऑल है ना, देखो ना, बाय डिफॉल्ट ऑल मीन्स सारे कंट्री को दिखाओ, तो बाय डिफॉल्ट वो ऑल ही रहता है, तो डेट्स वाई मैंने यहाँ पे ऑल दे दी, ठीक है। अब बाय डिफॉल्ट वैल्यू ऑल है, एल्स अब यूजर किसी पे भी क्लिक करेगा वो वैल्यू मुझे यहाँ पे अपडेट कर देना है, तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ? तो गाइस यहाँ पे भी we have this on change, ठीक है, यहाँ पे भी we have this on change event and handle, uh, select change, मैंने क्या लिखा, या हैंडल सेलेक्ट चेंज या रीजन चेंज, कुछ भी आप लिख सकते थे, ऐसा कुछ नहीं है, बट मैंने सेलेक्ट लिख दी एंड इस तरीके से। एंड ऑब्वियसली यहाँ पे भी आपको इवेंट तो मिलता ही है, तो सेम इसी को ही मैं कॉपी करता हूँ, पेस्ट, सेट filter को यहाँ पे पास कर देता हूँ इस तरीके से। तो कितनी ईजिली मेरा काम हो गया यहाँ पे कि यूज़र क्या लिख रहा है उसको मैंने अपडेट कर दी, यूज़र ने इतने सारे ऑप्शन में से किसको सेलेक्ट किया वो भी मैंने यहाँ पे अपडेट कर दी। एंड एक काम करो कि फॉर्म दो ये फॉर्म तो मैं एग्जैक्टली नहीं बोलूँगा बट फिर भी सेफर साइड में रहने के लिए इवेंट डॉट प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट ये हम लिख के छोड़ देते हैं, ठीक है। तो मेरा काम हो गया है इतना। अब इसका जो लॉजिक है वो मुझे मेरे होम पेज पे करना पड़ेगा। लिफ्टिंग द स्टेट अप वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा ये आपको लग रहा होगा, ठीक है, जहाँ पे पेरेंट चाइल्ड, चाइल्ड पेरेंट उनके बीच कम्युनिकेशन हो रहा है, सिंपल, ठीक है। अब ध्यान से देखना, द मोमेंट यूजर ने कुछ भी लिखा डेटा अपडेट हो चुका है, वो डेटा ना अब हमारे यहाँ सर्च पे वो हमें मिल चुका है। मैं आपको दिखाऊं, देखना, हाँ, कंसोल डॉट लॉग सर्च, ठीक है, ये एंड कॉमा मैं filter भी चिपका देता हूँ यहाँ पे साथ ही साथ, ध्यान से देखना। अब देखो सर्च एंड ये तो मुझे मिल गया यहाँ पे console, and by the way ये मुझे इसलिए मिल रहा है क्योंकि हम ऑलरेडी सी एस एस भी इस पर अप्लाई कर चुके हैं। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ सपोज पी ए एल, ये देखो पाल, ठीक है, एक काम करता हूँ N E P A L लिख देता हूँ, N E P A L, ये देखो ना, देख रहे हो guys, Nepal and then all तो मेरा बाय डिफॉल्ट filter का। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि मेरा वो जो सर्च स्टेट वेरिएबल है वहाँ पे हमारा डेटा आ गया कि यूजर क्या लिख रहा है। तो बहुत ईजिली आप मैं लाइक filter मेथड यूज़ करूंगा ना, कैसे मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना एक सेकेंड। ये जो ऑल को भी मैं अगर सपोज, अ, एशिया कर देता हूँ तो हो गया ना मेरा काम, नेपाल एंड एशिया दोनों का दोनों डेटा, आई मीन डेटा मेरे पास मिल गई है। And for some reason I guess कुछ तो भी क्लास मैंने मिस की है यहाँ पे। ओके कोई बात नहीं गाइस, इसको मैं टैकल कर लूँगा, आपको टेंशन नहीं लेना, इसको मैं टैकल कर लूँगा, ये तो बराबर हो चुका है, ठीक है। बट जो भी हो यहाँ पे हमें सर्च एंड filter मुझे यहाँ पे डेटा आ चुका है। अब मैं एक देखो क्या करने वाला हूँ यहाँ पे। तो guys now here is the main logic, here is the main logic, and ये लॉजिक हर जगह यूज होती है जब भी सर्च की बात आती है। अब ध्यान से देखिए guys, we have a countries dot filter, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आपके पास 100 डेटा है, 100 डेटा में लेट से आप, आ, अलग-अलग कलर्स के डेटा, अगर आपको रेड कलर्स के डेटा चाहिए तो आप क्या करोगे, filter करोगे उन 100 में से कौन सा रेड कलर मैच करता है, सिर्फ उसको दिखाओ, बाकी को हटा दो। दैट्स वाई हम filter यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। एंड मैं कंट्री करके पास कर देता हूँ एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब मुझे मालूम है कि यार मुझे सर्च भी करना है, मुझे वो जो, अ, ऑप्शंस मिलेंगे हमारे जो सेलेक्ट ऑप्शंस थे उसमें, उसमें से भी मुझे जो भी यूजर सेलेक्ट करता है उसको एंड इसको दोनों को मुझे साइड बाय साइड देखना है। तो फिलहाल मैं सर्च के लिए, अ, सर्च, अ, कंट्री करके फंक्शन बना रहा हूँ एंड वहाँ पे ये जो कंट्री है मैं पास कर दे रहा हूँ, ठीक है। अब ये जो पार्ट है इसको ठीक इसी के ऊपर मैं डिफाइन करूँगा कंट्री, एंड इसको फिलहाल मैं कमेंट कर देता हूँ इस वाले पार्ट को, ठीक है। ध्यान से देखना, यहाँ पे मैं ये जो कंट्री है वो मैं पास कर देता हूँ। तो बेसिकली ये जो मेरा कंट्री है ना, ये इंडिविजुअल कंट्री, हाँ गाइस वन बाय वन मुझे ये कंट्री मिल रहा होता है, समझ रहे हो ना क्या कहने, पहला लूप चलाएगा ये जब, तो इसमें मुझे सबसे पहला जो कंट्री वो मिलेगा, इसमें सिर्फ मेरा पहला कंट्री है। सो इफ एंड हमें मालूम है कि अगर search कोई कर रहा है so we have our country, basically ये वाली कंट्री, बेसिकली जो कंट्री हम गेट कर रहे हैं, dot name dot common, oh sorry it's a common, okay common ही रखा है। अब यहाँ तक आपको मालूम है मैं यहाँ पे टू लोअर केस ये जो मेथड है वो कॉल कर दे रहा हूँ, डॉट मैं इंक्लूड वाला जो हमारा मेथड है, एंड ध्यान रखना इंक्लूड्स होता है वो, ठीक है, वो पास कर रहा हूँ। तो गाइस थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे आ, बताना चाहूँगा, डैट इज़ कि मैंने कंट्री पास की है। इस कंट्री में ना मुझे वो इंडिविजुअल वो कंट्री का पूरा डेटा आता है। सबसे पहले वी हैव अ पाकिस्तान, तो पूरा पाकिस्तान का डेटा इसके अंदर है। तो मैंने यहाँ पे गेट की search, अगर यूजर ने कुछ लिखा तो ये ट्रू होके इसके अंदर घुसेगा। Country dot name dot common में हमें मालूम है कि अफगानिस्तान मिलने वाला है, तो ये क्या हो जाएगा आपका इस तरीके से अफगानिस्तान, आई एम सॉरी अगर स्पेलिंग मिस्टेक हो गई हो तो, ठीक है, इस तरीके से वो हो गया। अब मैं डॉट इंक्लूड जब कर रहा हूँ ना, एंड लेट से यूजर ने टाइप कर दिया इस तरीके से पी, सॉरी पी नहीं एन आई एस, तो ऑब्वियसली अफगानिस्तान के अंदर एन आई एस जो है वो तो आता है, तो ये ट्रू हो जाएगा एंड इसका डेटा हमें वहाँ पे दिख जाएगा। तो ऐसे हो रहा है ये, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। अब यहाँ पे लेकिन मुझे कैसे पता चलेगा यूजर ने क्या टाइप की, तो गाइस वो तो हमें मालूम है, search पे हमें ऑलरेडी डेटा मिल ही रहा है। तो मैं क्या बोल दूंगा, search dot to lower case, this is it, बस यही है। दुनिया का कोई भी search उठाओ यहाँ पे यही लॉजिक लगेगा आपको। एंड ये जो लॉजिक है इसको मैं आ, क्या कर रहा हूँ, स्टोर कर रहा हूँ एक न्यू वेरिएबल में, आ, filter कंट्रीज करके, ठीक है। कॉपी करता हूँ। अब यहाँ पे कंट्रीज के बदले मैं filter कंट्रीज कर दूंगा, दिस इज इट, मेरा काम हो गया। अगर नहीं है तो रिटर्न कंट्री, सिंपल इस तरीके से, ठीक है। और एल्स इफ यू वांट आप यहाँ पे रिटर्न ट्रू भी कर सकते हो। मैं अगर यहाँ पे चलूँगा तो ध्यान से देखना, पी ए एल, ये देखा मेरा हो गया काम, N E P A L Nepal, देखो हो गया, कितनी इजीली मेरा search functionality हो गया, ठीक है। इस तरीके से ये आपका काम कर रहा था। अब मुझे वो सिलेक्ट वाला भी चाहिए, तो मैं क्या बोलूँगा, इसके साथ साथ ये कंडीशन भी आप लगा दो, and that is filter select या filter रीजन कंट्री, ठीक है, filter रीजन कर देते हैं, चलो filter रीजन, एंड यहाँ पे भी ये जो कंट्री है वो मैं पास कर देता हूँ। ये तो बहुत ईजी है ये वाला तो, ठीक, इसके नीचे मैं चलना चाहूँगा, कॉन्स्ट filter रीजन, ठीक है, यहाँ पे भी सेम यही कंट्री लो पास करो। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा गाइस, ये भी सच में आपको सिंपल लगेगा। सबसे पहले कंडीशन ये होगा कि हमारा अगर ये जो filter है, ठीक है, filter अगर उसकी वैल्यू होती है इक्वल टू ऑल तो रिटर्न कंट्री या एज इट इज़ जो भी है सब रिटर्न कर दो। अगर ये नहीं होता है, अगर ऑल नहीं होता तब जाके मुझे क्या करना है, उसको छाटना है। तो रिटर्न मेरा ये जो कंट्री है उसके अंदर we have one property called region, ठीक है, property called region triple equal to हमारा ये जो filter है, दिस इज इट, खत्म, बस इतना ही। ये filter का लॉजिक, ये search का लॉजिक, एंड दोनों को मैंने यहाँ पे एंड ऑपरेटर जो है उससे मैंने कंबाइन कर दी एंड उसको मैंने यहाँ पे पास कर दी एक वेरिएबल में, एंड उस वेरिएबल से ही मैं लूप चला रहा हूँ। तो ट्रिक यही है, एट दी एंड में आपको उससे लूप चलाना है। तो अगर ये इतना आपका कर देते हो ना, लेट से मैंने ये पी ए कर दिया, ठीक है, इतने सारे डेटा मुझे मिल गए। अब मैं यहाँ पे चल के मैं अगर एशिया पे क्लिक कर दूंगा, बूम गाइस सी मेरा काम हो गया। आप देख सकते हो कि मेरा ये पूरा का पूरा काम हो गया, ठीक है। Now I need that ascending and then descending वाला पार्ट। तो वापस हम यहाँ चलते हैं, यहाँ पे मैं चलूँगा इस जगह पे, ठीक, इनके बीच में मुझे वो दो फंक्शंस चाहिए, ठीक। यहाँ पे आइए, let's have a button, ascending लिख देता हूँ, एंड जब भी कोई इस बटन पे करेगा क्लिक, ठीक है, तो मैं एक फंक्शन कॉल करना चाहूँगा यहाँ पे, एंड मैं आ, इस तरीके से कर रहा हूँ, एंड मैंने एक वैल्यू पास कर दे रहा हूँ यहाँ पे, and that is A S C, क्योंकि मेरे को मालूम है ना कि मेरे पास दो दो बटन होंगे, तो मैं क्यों दो अलग अलग फंक्शन बनाऊँ, मैं क्यों ना एक ही फंक्शन बनाऊँ एंड उसको मैं चेक करूँगा कि वो असेंडिंग के लिए है या डिसेंडिंग के लिए, सिंपल। एंड यहाँ पे मैं इस तरीके से डिसेंडिंग कर दूंगा। तो मैंने ये सिंपल सा कोड लिखा, ठीक है। And by the way guys, मैं सिंपल इसलिए बोला क्योंकि मैं कर चुका हूँ, लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम करो तो ये आप क्या करोगे मुझे मालूम है, sort countries ascending, sort countries descending, ऐसे करके आप दो बनाओगे। लेकिन फिर मैं ऑलरेडी वो दो, आई मीन दो जो है कर चुका था, तो मैंने सोचा क्यों ना हम उसको एक ही कर दें, राइट। तो आप देखना इस तरीके से, एंड यहाँ पे मेरे पास वैल्यू होगी कि वो असेंडिंग है कि डिसेंडिंग। अब हम यहाँ पे चेक करेंगे वो जो वैल्यू है, if it is triple equal to ascending, अगर असेंडिंग होता है तो। अब यहाँ पे <laughs> सोचने वाली बात यह कि आप कंपेयर कैसे करोगे, क्योंकि हमें यहाँ पे ना क्लियर है ये तो कि मैं अगर असेंडिंग पे क्लिक कर रहा हूँ तो हम क्या कर रहे हैं कि हमारा ये जो लेटर्स है, ठीक है, एंड मैं सिर्फ एक पर्टिकुलर जो प्रॉपर्टी है उसके बेस पे यहाँ पे मैं असेंडिंग एंड डिसेंडिंग कर रहा हूँ, and that is with the help of this name, ठीक है, जिसमें J N P P P P, अरे कितने पी से है भाई, एंड लास्ट में एक एस, ठीक है। तो मैं उसके बेस पे यहाँ पे सॉर्ट कर रहा हूँ, एंड सॉर्ट से भी बेटर हम कंपेयर कर रहे हैं, कंपैरिजन ऑपरेटर। सो गाइस, अगर आपने मेरा React देखा था या अगर आपने किसी का भी React देखा हो, तो यहाँ पे we have one operator called comparison operator, and basically हमारे पास एक सॉर्ट मेथड होता है, बहुत ईजिली हम उसको सॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको फिलहाल मैं हटाता हूँ, sort कंट्रीज कर देता हूँ, ठीक है, इक्वल टू, ओके सॉरी दोनों सेम है, सॉर्ट कंट्री कर देता हूँ, चलो क्या हो गया, तो सॉर्ट कंट्री कर देते हैं, ठीक है, इक्वल टू, मैं ना एक, एक सेकेंड, एक सेकेंड, अब आपके पास तो पूरा डेटा होना चाहिए कंट्री का, तभी तो आप सॉर्ट कर पाओगे। मतलब अगर आपको एक से लेकर दस तक को सॉर्ट करना है तो आपके पास वो एक से लेकर दस का नंबर रैंडम होना चाहिए, बट एटलीस्ट वो नंबर तो होना चाहिए। मेरे केस में तो कहाँ है कंट्री, किसको मैं सॉर्ट करूँ? तो अब यहाँ पे दिमाग ये लगाना है कि मुझे मालूम है कि मेरा ये जो कंट्रीज है एंड then ये जो सेट कंट्रीज है, इस पर मेरा सारा का सारा कंट्री है, पूरा डेटा है मेरे। तो आप वापस इसको आपको कॉपी करना है, वो भी आपको यहाँ पे पास कर देना है, ठीक है। तो आपने देखा ना गाइस मैंने क्या कहा आपको, एक ही बार में मत सोचो, आप वन बाय वन सोचो कि भाई अब क्या, अब बस यही, वरना मैं अगर एक ही बार में इतना सब कुछ डाल देता आप सोचते हम क्यों करें, बट आपको पता चल गया मुझे कंट्रीज तो इसलिए चाहिए ताकि अब मैं यहाँ पे उस कंट्रीज के बेस पे सॉर्ट मेथड लगा सकूँ, राइट, इसलिए मुझे चाहिए। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ कंट्रीज कॉमा सेट कंट्रीज, ठीक है। अब हमने ये जो पार्ट कर रहे हैं, ये आपको मालूम है React में एक चीज़ याद रखना, कभी भी डायरेक्ट जो आपका स्टेट वेरिएबल है उसको हमें कभी भी छेड़ना नहीं है, डेटा हमें म्यूटेट नहीं करना है। डेट्स वाई मैं इसका डुप्लीकेट बना रहा हूँ, है ना, जस्ट आप समझ लो मैं मैंने इसकी कॉपी कर ली with the help of this particular part. एक एरे, एरे के अंदर ट्रिपल डॉट की मदद से मैं अब उसका डुप्लीकेट डेटा के साथ खेल रहा हूँ, and then we have this sort method, ठीक है। सॉर्ट मेथड बहुत ईजी है एंड uh, मैं काम करता हूँ, perfect. So this is your comparison operator जिसमें ए कॉमा बी देते हैं and if A greater than B return A तो वो असेंडिंग हो जाता है, if B greater than A return B तो वो डिसेंडिंग। तो ये फंडा है, ये लॉजिक है, मैंने बहुत अच्छे से अपने जावास्क्रिप्ट में बताया, तो प्लीज़ उसको एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ बार बार, क्योंकि अभी उसको मैं एक्सप्लेन करने जाऊँगा तो दस मिनट तो उसी में चला जाएगा, फिर फिर React क्या है इसमें, तो ये तो जावास्क्रिप्ट ही हो गया ना। तो ये आपका असेंडिंग है एंड कहाँ मिलेगा बोलने से ये पार्ट वन में आपको मिल जाएगा, ये जो सॉर्ट कंपैरिजन फंक्शन है पूरा एनिमेशन के साथ बताया। अब यहाँ पे यूज़र ने अगर असेंडिंग पे क्लिक किया होगा, ठीक है, तो हम यहाँ पे टर्नरी ऑपरेटर यूज़ करें। इफ वैल्यू इज असेंडिंग तो आप उसको असेंडिंग ऑर्डर में कन्वर्ट कर दो। अगर वैल्यू असेंडिंग नहीं है मतलब ऑब्वियसली डिसेंडिंग होगा, तो बी डॉट, देखो ना ये तो कॉमन है, खाली B dot local compare dot A, मतलब इतना भी कर देते तो ये काम हो जाता है यहाँ पे। बिलीव में अगर एक बार इसका लॉजिक समझ गए ना कंपेरिजन ऑपरेटर का, तो आपको मतलब मज़ा आ जाएगा, कुछ है भी नहीं ज़्यादा। असेंडिंग हुआ तो इस कोड को चलाना, अगर असेंडिंग नहीं हुआ बेसिकली डिसेंडिंग हुआ तो इसको चलाना, एंड जो भी होगा वो सॉर्ट होगी, मुझे यहाँ पे डेटा आ जाएगा। तो जो सॉर्ट वाला डेटा है वो मुझे जब मिलता है तब मैं क्या करूँगा, सेट कंट्रीज जो है सेट कंट्रीज कॉपी करूँगा इसके नीचे एंड ये जो डेटा है वो मैं यहाँ पे पास कर दूंगा, ख़त्म। अब आप समझ गए ना, असेंडिंग हो या डिसेंडिंग वो करके मैंने यहाँ पे भेज दी। तो अब मेरा जो कंट्रीज है वो अब एकदम या तो असेंडिंग हो रखा होगा या तो डिसेंडिंग हो रखा होगा। एंड जब वो यहाँ पे आएगा तो वो यहाँ पे अपडेट हो चुका होगा एंड अपडेट जब वो हो चुका होगा तो इसकी मदद से बाकी ये दो काम भी अपने आप हो रहे होंगे। तो उस समय ये जो भी कंट्रीज़ के साथ डील हो रहा होगा वो असेंडिंग या डिसेंडिंग कंट्रीज़ के साथ डील हो रहा होगा। बस इतना ही है गाइस, लॉजिक यही है। हमारा ये काम भी कंप्लीट हो चुका है। मैं इसको एक बार रिफ्रेश करना चाहूँगा। सबसे पहले तो असेंडिंग, ये देखो, and we have this descending. चलो असेंडिंग पे चलता हूँ, पी ए पे सेलेक्ट करता हूँ, इतना सारा डेटा आता है। यहाँ पे मैं चल के अफ्रीका में तो कुछ है भी नहीं, America, Asia, Europe and then Oceania, and again let's go to Asia, ascending, descending, ascending, descending. Further अगर आप इसमें एल भी कर देते हो तो आपको और इस तरीके से ये डेटा मिल जाता है। एंड अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो इसका जो इंडिविजुअल डेटा है वो भी हमें मिल जाता है। एंड या गाइस, हमारा ये ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। सर्च का हम वो स्टाइल दिखा देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड uh, रही बात सी एस एस वाली, एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा एंड that is यहाँ पे सब कुछ हो चुका। तो रही बात गाइस सब छोटी मोटी चेंजेस की, तो मैं आपको बताना चाहूँगा एंड that is कि सबसे पहले तो जब भी आप कॉन्टैक्ट पे कभी भी काम करते हो, you know मैंने फाइंड आउट किया कि ना हम ना यहाँ पे ये फॉल्स नहीं देते हैं, हम यहाँ पे ऑफ देते हैं, ठीक है। एक तो ये मिस्टेक मैंने की थी। एंड uh, दूसरा, हमने अभी तक हमारे ये जो पर्टिकुलर रेस्पॉन्स नेब बार है उसको देखो ना मैंने रेस्पॉन्सिव नहीं किया है। लेकिन फंडा बहुत सिंपल है, हाँ गाइस, फंडा बस इतना ही है कि एक पर्टिकुलर पोर्शन आएगा, एक ऐसा व्यू पॉइंट आएगा, पिक्सल वैल्यू, वहाँ पे आते ही जो ये डेटा है उसको आपको हाइड करना है एंड आपको आपका जो हैमबर्गर मेन्यू है उसको डिस्प्ले कराना है। एंड जब हम इसको इस पर क्लिक करेंगे तब वो डेटा वापस से यहाँ पे हमें दिखाना है, ठीक है, इस तरीके से। एंड बाय द वे यहाँ पे अभी ये जो डेटा है आपको दिख नहीं रहा है, कलर आपको नहीं दिख रहा है, उसके पीछे का <laughs> रीज़न है कि वो वाइट होके बैठे है वहाँ पे। बट या दिस दिस इज इट. आप देख सकते हो home, about, country and contact, वही डेटा को आपको इस तरीके से दिखाना है। ये सिंपल सा लॉजिक है, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। एंड कलर हम चेंज कर देंगे फाइनल वाले पे, पूरा सी एस एस है इसमें, इसलिए मैंने इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया उस पर। बट मुझे मालूम है आपके मन में आ रहा काश भाई बता देता यार वो भी, तो डोंट वरी, नैप के नीचे मैं चलूँगा, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ टॉप पे एंड एक काम करता हूँ, ये जो पार्ट है, ठीक है, ये हमारा React का एक आइकन है, तो उसको मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने इसको इंपोर्ट कर ली, परफेक्ट। अब ये जो, जब भी कोई इस पर क्लिक करेगा तो मुझे एक चीज़ करना है, मैं आपको बताता हूँ। एंड that is यहाँ पे मैं चलूँगा ये, तो ना मैं यहाँ पे एक जादू करूँगा एंड that is कि मुझे खाली शो एंड then hide करना है। मुझे मेरा जो मेन्यू नीचे दिखता है उसको दिखाना है या तो नहीं दिखाना है, सिर्फ यही फंडा है उस। एंड वो अगेन डेटा है ना, वो तो दिखाना नहीं दिखाना स्टोर कहाँ करूँगा, तो उसके लिए अगेन मुझे एक स्टेट वेरिएबल लगेगा, यूज स्टेट And for the timing मैं इनिशियल वैल्यू मैं यहाँ पे फॉल्स कर दे रहा हूँ। एंड मैं यहाँ पे कुछ नहीं करूँगा, सेट शो के अंदर इसका जो शो है वो मैं इस तरीके से कर दूंगा। एंड यहाँ पे आप इसको रिटर्न कर दो, ठीक है। तो फंडा लॉजिक सेम है, सिंपल है, राइट। एंड ये जो शो है, अब यहाँ पे आना है आपको, नैप पे आइए, एक क्लास नेम है जो मैं यहाँ पे, okay I guess already class name के साथ ही मैंने कॉपी की थी <laughs> ठीक है। तो आ, आ, कुछ तो हो रहा है या परफेक्ट सी, ओके मैंने शो मेन्यू कर, किया हुआ है यहाँ पे। एक काम करता हूँ, शो मेन्यू की नीड नहीं है, मैं शो कर देता हूँ बस, ठीक है, दिस इज इट. तो ये जो हमारा डेटा है ना, डेस्कटॉप पे जो जैसा दिख रहा है रहने दीजिए, बट जब हम मोबाइल पे जाएंगे तो वो तो मुझे एक के नीचे एक दिखाना है, तो वो मैं किसके बेसिस पे दिखाऊंगा, वो मैं इस नैप के बेसिस पे दिखाऊंगा, जहाँ पे अगर हमारा ये जो शो है उसकी वैल्यू ट्रू होती है तो मुझे मोबाइल वाला जो नेविगेशन है वो दिखाइए, अगर वो फॉल्स होता है तो मेरा डेस्कटॉप वाला जो नेविगेशन है वो दिखाइए। एंड ये ट्रू कब होगा, ये ट्रू तब होगा जब इंस्पेक्ट मैं इस पर क्लिक करूंगा, इस पर मैं क्लिक करूंगा तो हमारी जो शो की वैल्यू है वो ट्रू हो जाएगी एंड मुझे मेरा मोबाइल वाला नेविगेशन दिखेगा। मैं वापस क्लिक करूंगा वो फॉल्स हो जाएगी तो मुझे कुछ भी नहीं दिखेगा, ठीक है। अब लॉजिक इस एक सेकेंड यहाँ पे इसलिए नहीं दिख रहा है क्योंकि वाइट वहाँ पे ब्लैक कलर था वो। अब लॉजिक यही है, ठीक है। अब पूरा का पूरा खेल यहाँ पे सीएसएस का है, मैं आपको लेके चलता हूँ हमारे। सो आप देख सकते हो गाइस हम सीएसएस पे भी आ गए। सबसे पहले तो मैं क्या कर रहा हूँ, हमारा वो जो हैमबर्गर मेन्यू है, ठीक है, ओके काम तो कर रहा है वैसे, ऑल राइट, ये तो काम कर रहा है पहले से ही। <laughs> अच्छा ये काम इसलिए कर रहा है क्योंकि सीएसएस ऑलरेडी है उसमें, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे काम कर रहा होता है। ये जो पार्ट है, ठीक है, ये हमारा डेस्कटॉप है, ध्यान से देखिएगा, एकदम प्यार से सुनिए, आपको पता चल जाएगा। देखो डेस्कटॉप पे मुझे मेरा जो हैमबर्गर मेन्यू है वो मुझे नहीं दिखाना है, तो हमने उसको डिस्प्ले नन कर दिया, ठीक है। डेट्स वाई हमने हमारा इसको डिस्प्ले नन कर दी। कब? जब हम डेस्कटॉप पे, तो ये कभी दिखेगा नहीं, इतना तो आपको पता चल गया। उसके बाद जब हम मीडिया क्वेरी पे जाएंगे, अब हमारा ये जो मेन्यू वेब जो है, अब उसको मैं डिस्प्ले नन कर दे रहा हूँ। कहने का मतलब ये कि देखो ना, ये जो मेन्यू वेब है, मतलब इसकी वैल्यू अगर ट्रू हो या ना हो, मैं भाई मोबाइल वर्जन पे आप जाओगे मतलब 990 पिक्सल के नीचे, इसको मुझे दिखाना ही नहीं है, मुझे खाली मेन्यू मोबाइल को ही मैं दिखाऊंगा। लॉजिक इतना है, इसको मैंने डिफ़ॉल्ट ही कर दिया है, ठीक है। उसके बाद हमारा हैम मेन्यू, अब फाइनली 998 पिक्सल होते ही मेरा ये जो डेस्कटॉप था, मेरा ये जो डेस्कटॉप वाला जो दिख रहा है 998 यहाँ पे आता है, देखो 1064 है फिलहाल, ये ये देखो 998 होते ही मेरा डेस्कटॉप वाला जो मेन्यू था उसको हमने हाइड करके हैमबर्गर को मैंने दिखा दी एंड मैंने उसको फ्लेक्स एंड करके कोने में भेज दिया, डिस्प्ले फ्लेक्स कर दी, ठीक है। अब मेन्यू मोबाइल जो था मुझे अब जो पहले एक लाइन में था मुझे एक के नीचे एक चाहिए, तो that's why position absolute top से हमने ten pixel sorry one hundred pixel नीचे लेके आए, क्योंकि हमारा हाइट टेन था ना, ठीक उसके नीचे से स्टार्ट हो रहा है। लेफ्ट जीरो, बैकग्राउंड कलर ये, विड्थ इतना, बॉक्स हेड हो ये, तो एक की वो हमें इस तरीके से क्या है ना मैं बताता हूँ, वो ये इसकी बात हो रही है। मैं अगर इसको हंड्रेड कर, हंड्रेड तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, थर्टी कर दूंगा ना, तो ये देखो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है ये इस जगह पे। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर पोर्शन दिख रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये आपका थ्री हंड्रेड पिक्सल है। पहले मुझे खाली इतना का ही गैप आ रहा था क्योंकि ये आपका हंड्रेड पिक्सल था, ये हंड्रेड है, ये थ्री हंड्रेड है। तो मैं वापस यहाँ पे इसको वापस से टेन रैम मतलब आपका हंड्रेड पिक्सल होता है। ये देखो ये वापस यहाँ से आ गया, ठीक है। सिंपल बैकग्राउंड कलर, एक काम करता हूँ ना, बैकग्राउंड कलर ये क्यों देना, let's go with this one. या परफेक्ट, सी मेरा काम हो गया। वाह वाह, ये देखो कितना प्यारा लग रहा है, ठीक है। तो ये मेरा काम हो गया। देखो होम ये उस तरीके से आ गया। लगे तो आप थोड़ा सा बॉक्स शैडो को ना थोड़ा ये चिपका दो आप, या सी अब यहाँ पे देखो ये हल्का सा इस तरीके से दिख रहा है, हमें ये पता चल रहा है कि यहाँ पे मेरा ये जो है ये मेरा बॉक्स का शैडो, मेरा काम हो गया। ये देखो एंड है ना, एंड uh, ये देखो यूएल को एक के नीचे एक मैं इस तरीके से लेके आ रहा हूँ, फर्स्ट चाइल्ड के ऊपर थोड़ा सा गैप दिया एंड यहाँ पे दिया एंड मेरा काम खत्म। यही लॉजिक है, खाली आपको मोबाइल मेन्यू दिखाना है अगर इस यूजर क्लिक करता है, वरना नहीं दिखाना है। और वेब वाले को तो नाइन नाइन्टी एट के नीचे दिखाना ही नहीं, बस यही लॉजिक है, ठीक है। एंड अगर आपको इसको और बेटर समझना है देन प्लीज़ ये वीडियो को चेकआउट कर लीजिएगा, React I mean create a responsive navbar in React JS. बाकी गाइस सब कुछ हमारा हो गया, कुछ अगर रह गया होगा तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। मैं अपना जो सोर्स कोड है कंप्लीट हो तो मैं अपडेट कर ही रहा हूँ, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है कि React का ये प्रोजेक्ट है तो React का जो कोड जहाँ यूज़ होना था वो मैंने कर दिया है। एंड इसमें गाइस आपका जो सी एस एस का पार्ट है वो मैं अपडेट कर दूंगा, ठीक है। बाकी सब कुछ हो गया है। तो गाइस कैसा लगा, आई होप बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। तो एक काम करते हैं, अब हम इसको लाइव होस्ट करके बताते हैं, ठीक है। हमारा प्रोजेक्ट सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, कंप्लीट रेस्पॉन्सिव सोर्स कोड सब कुछ मैं शेयर कर दूंगा। अगर कुछ भी चाहिए तो बॉटम पे तो है ही सोर्स कोड का लिंक वगैरह सब कुछ, टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में सब कुछ मिलने वाला है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, तो गाइस सबसे पहले हम नेटलीफाई पे चलते हैं। मैं यहाँ पे इसको जल्दी से लॉग इन कर लेता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पे लॉग इन पे आ चुका हूँ, बेसिकली हमारा होम पेज है। एंड हाँ, आप जब भी अपने React पेज एप्लीकेशन को गाइस होस्ट करने जाओगे तो जो भी कोड आपने लिखा है ये आपका डिप्लॉयमेंट बेसिकली आप अपने पीसी पे कर रहे हो, राइट। बट जब आप इसको होस्ट करने जाते हो या एक्चुअल में जब दुनिया को शेयर करना है, then we need to have a production version इस कोड का बेसिकली। तो हमें वो प्रोडक्शन रेडी कोड बनाना पड़ता है, ठीक है।
तो उसके लिए we have one code npm run and then build. फिलहाल अभी आप देखना यहाँ पे कि यहाँ पे ना हमारे पास इस जगह पे कुछ भी एक एक्स्ट्रा फोल्डर नहीं है, बट अभी इनके बीच में एक न्यू फोल्डर ऐड होगा जिसका नाम होने वाला है डिस्ट, क्योंकि वो हमारा प्रोडक्शन वाला कोड होगा। तो npm run and then build अगर आप लिखते हो तो आपका वो जो देखो ना बिल्डिंग फॉर प्रोडक्शन ये बता भी रहा है, एंड बूम गाइस सी हो गया। ये देखो डिस्ट फोल्डर हम हमारा बन के रेडी है। बस आपको ये जो डिस्ट फोल्डर है यही आपको आपके जो सर्वर है वहाँ पे आपको शेयर करना है, ठीक है। ऑल राइट, तो इसको मैं कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। परफेक्ट। तो अब मैं यहाँ पे चलूँगा Deploy मैनुअली, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो we have this deploy manually. And मैं इसके बाद आपको पेड सर्वर जो कि है होस्टिंगर वहाँ पे भी बताऊंगा। And believe me I prefer कि आप, अ, होस्टिंगर एक बाय कर ही लीजिएगा, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे सबसे पहले तो ये करता हूँ कि एक्सप्लोरर एंड then dot, मुझे ये तो पता चले कि मैं हूँ कहाँ पे। सो ये जो पाथ है इसको मैं कॉपी करूँगा, मैं यहाँ पे चलता हूँ ब्राउज टू अपलोड। तो गाइस आप देख सकते हो ब्राउज टू अपलोड पे क्लिक करते ये आया एंड मैंने वो पाथ टॉप पे ऐड कर दी। And we have this dist folder, if you remember यही है जो हमें यहाँ पे अपलोड करना है। डिस्ट पे कॉपी की एंड मैं अपलोड पे कर रहा हूँ एंड then upload, सो खत्म। सो या दिस इज इट, इतना ही था ये कि गाइस ये अपलोड हो रहा है मेरा, ठीक है। एंड ये मेरा काम भी हो गया है। एंड I guess ये थोड़ा सा यहाँ पे समय ले रहा है क्योंकि प्रोजेक्ट थोड़ा सा बड़ा है, राइट, या कंप्लीट भी हो गया ये। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको ओपन प्रोडक्शन Deploy पे क्लिक करते हैं। ओ my God, इम्तिहान की घड़ी फाइनली, तब से हम इस पे काम कर रहे थे। एंड या देखो सबसे पहली बात तो इसका जो यूआरएल आता है वो मुझे कभी भी पसंद नहीं आता। ये भाई ये किस जन्म का यूआरएल हमें शेयर कर रहा है ये। एंड ये देखो आपका कोड यहाँ पे रेडी पूरा, एंड ये लाइव होस्ट है ना गाइस, लाइव है ये। कंट्री पे चलते, मुझे कंट्री सबसे, ओ my God, ascending descending, मजा आ गया। कॉन्टैक्ट भी है, सब कुछ है, परफेक्ट, मेरा काम हो गया। आप इसको और बेटर कर सकते हो, साइट कॉन्फ़िगरेशन पे आप आइएगा over here, then we have one option called change site name. यहाँ पे आप इसको चेंज कर दो React, I guess ये नाम ऑलरेडी लोगों ने ले चुका है, या परफेक्ट, मुझे मालूम था लिया होगा। React underscore Thapa, React Thapa कर देता हूँ मैं, ये भी लिया ही होगा या ये तो मैंने ही लिया था। <laughs> React कंट्री, ठीक है, React, uh, country, oh my god ये भी नाम लिया हुआ है। Uh, React JS, uh, project, React JS project, thank God at least ये नाम किसी ने नहीं लिया। तो अब मेरा, uh, यूआरएल का नाम क्या हो गया है, React जेएस, uh, प्रोजेक्ट डॉट, एक काम करता हूँ या आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, react js project dot netlify dot app, ये मेरा प्रोजेक्ट का नाम है, ये हमेशा अब यही रहेगा, है ना। तो ये या गाइस दिस इज इट, ये आपका फ्री में होस्ट हो गया है। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप होस्टिंगर में इसको कैसे होस्ट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं एक चीज़ ये बताना चाहूँगा कि गाइस पेड, आई मीन ये जो फ्री है इसका कोई गारंटी नहीं है। कल को हाँ, हुरुकु की तरह गाइस ये अगर पेड हो गया तो सब आपका डेटा चला जाएगा, नाम आप इसमें देखो चेंज नहीं कर पा रहे हो, बहुत सारे चीज़ें जो आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। आप यहाँ पे बैक एंड मर्न स्टैक आप कभी होस्ट कर भी नहीं पाओगे, बैक एंड आप कर भी नहीं पाओगे। That's why it's always recommend to आप अपना एक सर्वर बाय कर ही लीजिए, ताकि आप उस पर कुछ भी होस्ट कर सको, कैसे भी होस्ट कर सको, पूरा पावर आपके पास रहेगा। Back end, front end, database, ये सब वो सब सब आप यहाँ पे कर पाओगे। उसके लिए गाइस आपको करना होगा कि वी हैव मल्टीपल होस्टिंग, जिसमें से आप ये वीपीएस होस्टिंग जरूर बाय कर सकते हो, ठीक है। एंड इसके ऊपर मैंने पूरा एक detailed video start till end कैसे बाय करना है, कैसे अपना एक कंप्लीट मन प्रोजेक्ट को होस्ट करना है, सब कुछ बताया है। तो ये जो वीडियो अभी आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे दिख रहा है उसको जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड मैं एक चीज़ ये बताना चाहूँगा, फिलहाल आज हमारा वीडियो में अगर आप सिर्फ फ्रंट एंड के साथ काम करते हो तो ब्यूटी ये है ना फ्रंट एंड में कि आप हमारा जो नॉर्मल वेब होस्टिंग है वहाँ पे भी आप React के प्रोजेक्ट को होस्ट कर सकते हो। वेब होस्टिंग बेसिकली आपका काम आता था पीएचपी के लिए, लैरावेल के लिए, अब यहाँ पे आपका माई एसक्यूएल सब कुछ कर सकते हो। एंड इसके ऊपर भी मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। एंड सेकेंड बेस्ट पार्ट ये है कि लाइक सिर्फ one forty nine rupees per month, VPS से कहीं गुना सस्ता, एंड बाकी जो भी मार्केट में उनसे भी कहीं गुना सस्ता है, लेकिन सर्विसेज उनसे कहीं ज़्यादा है। सिर्फ इस एक प्लान पे आपको guys up to hundred website, free SSL certificate, free domain, free email, आपको फ्री एआई वेबसाइट बिल्डर मिलने वाला है। वर्डप्रेस आप यहाँ पे कितने भी वर्डप्रेस क्रिएट कर सकते हो। सिक्योरिटी आपको मिलेगा, थर्टी डेज का मनी बैक गारंटी है। बाय करके तो देखो पैसे देने की भी नीड नहीं, अच्छा ना लगे तो निकाल लो, ठीक है। एंड गाइस ट्वेंटी फोर बाई सेवन का चैट सपोर्ट है, मुंबई में रिसेंट डेटा सेंटर है, बहुत कुछ है, प्लीज़ उसको चेकआउट कीजिएगा। एंड सबसे best part, I have a special coupon code guys, जहां पे अगर आप यूज़ करते हो Thapa seven, then you will get extra ten percent discount on existing discount. तो इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए गाइस, लाइक आपको देखो बाय तो करना ही पड़ेगा नो मैटर व्हाट, लेकिन वहीं गाइस अगर आप मेरा लिंक यूज़ करते हो, अगर कूपन कोड भी ऐड करते हो तो आपको ऊपर से टेन परसेंट का डिस्काउंट, आपके मन में भी ज़्यादा डर नहीं रहेगा कि ये किस टाइप का website है, क्योंकि मैं इसको आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। मैं तो चार साल से यूज़ कर ही रहा हूँ, मेरा सब कुछ, इवन इफ यू रिमेंबर, जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ बॉटम पे सोर्स कोड, ये जो मेरा Thapa Technical डॉट शॉप है तो मर्न स्टैक प्रोजेक्ट है, इसको मैंने वीपीएस पे ही होस्ट कर रखा है। तो इसको आप देख ही लो, आपको आइडिया आ जाएगा कैसा चलता है कैसा नहीं चलता है, ठीक है। तो प्लीज़ बाय कर लीजिएगा एंड वंस ये हो जाए तो आप वापस इसको लॉगिन कीजिए। And by the way guys, अगर आपको थोड़ा बहुत डाउट आता आ रहा है कि कैसे बाय करूँ, कैसे डोमेन एंड ऑल वो सबको मैं क्लेम करूँ, तो उसके ऊपर मैं एकदम डिटेल वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। ये जो वीडियो अभी आपको दिखाई दे रहा है इसको आप चेकआउट कीजिए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। ऑलराइट, सो गाइस मैं एक काम करूँगा, देखो मैंने कोई तो नया डोमेन बाय नहीं की, मैं ऑलरेडी बहुत कर चुका हूँ, आप देख सकते हो। तो मैं क्या करूँगा, मेरा ये जो H T M L course dot online है मैं उसी पे ही मैनेज पे क्लिक कर दे रहा हूँ।
ठीक है। सो, manage your, एक काम करता हूँ मैं आपको अच्छे से ही बता देता हूँ। देखो सबसे पहले तो आप website पे जाइए, लेफ्ट साइड पे आपको website दिखता है, वहाँ पे आप आइए, ठीक है। एंड वंस आपको मिला, आप एक काम करो H T M L course आप इस तरीके से सर्च करो तो आपको आपका ये जो भी कोड है इस तरीके से आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे डैशबोर्ड पे आप क्लिक कीजिए। तो जब आप डैशबोर्ड पे क्लिक करते हो तो on the left hand side आपको मल्टीपल ऑप्शंस आता है, जिसमें से we have one called domain, क्योंकि मुझे अब यहाँ पे एक सब डोमेन बनाना है एंड मैं यहाँ पे अब ये जो सब डोमेन है उस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। तो मैं अब क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मेरा जो एच टी एम एल का जो डोमेन है वहाँ पे मैं एक सब डोमेन क्रिएट कर रहा हूँ। प्रोजेक्ट कस्टम फोल्डर बोल दिया, यही सेम नाम मैं यहाँ पे पेश कर देता हूँ। मेरा जो पब्लिक अंडरस्कोर एच है उसके अंदर वो एक फोल्डर बना देगा इस नाम का। तो अब एक सिंपल लॉजिक मैं आपको बताऊं, आप में से बहुतों को डर लगता है ये सर्वर क्या है, हम कैसे इस पे होस्ट करते हैं। कुछ नहीं है गाइस, देखो ना, मैंने द मोमेंट एक्सप्लोरर डॉट लिखा था, मुझे डेटा आ गया था ये, जहाँ पे मुझे ये पता चला कि मेरा ये जो हार्ड, बेसिकली मेरे पास तो एन वी एम ई है या एस एस डी आप कह सकते हो, उसके अंदर मैंने एक वॉल्यूम है एफ ड्राइव कोडिंग करके फोल्डर बनाई एंड उसके अंदर एक प्रोजेक्ट है React प्रोजेक्ट 2024, उसके अंदर ये सारा फाइल्स मैंने रखा हुआ है, ठीक है। एंड तभी जाके इसको मैं रन कर रहा हूँ, चला पा रहा हूँ, मैं कुछ भी कर पा रहा हूँ, लेकिन ये मेरे लोकल सिस्टम पे है। अब इसी फाइल को ना आपको एक सर्वर पे जाके ऐड करना है। इसका मतलब ये कि सर्वर मतलब वो भी एक आपका हार्ड ड्राइव ही है, जिसमें आप एक बस एक लेट से आपने बोला कि मुझे ना हंड्रेड जी बी बाई करना है, तो वो जो ऑनलाइन हार्ड ड्राइव है उसको आपको बाई करना रहता है एंड उस पर जाके अब आपको बस ये जो फोल्डर है वहाँ पे पुट करना है। एक बार उस जगह पे आपने ऐड कर दिया ना, वो जगह पे आपका ये सारा सोर्स कोड, तब वहाँ से कोई भी उसको एक्सेस कर सकता है। ऐसा समझ लो एक कॉमन वो आपका एस एस डी है, ठीक है, बस यही है आपका सर्वर, इतना कुछ वो नहीं है। तो देखो हमारा एक बन के रेडी है। मैं वापस ओवरव्यू पे जाऊंगा, we have this file manager. तो ये देखो public underscore H T M L double click कीजिए, React प्रोजेक्ट पे आप आइए। तो अब ये जो default dot P H P इसको आप डिलीट कर दो, ठीक है। एंड गाइस अब यहाँ पे देखो टॉप पे ना आपको एक अपलोड का ऑप्शन आता है, इस पे आप क्लिक कीजिए। फोल्डर सेम वही है जो अभी Deploy मैनुअली वाला पार्ट जो था ना, यहाँ पे आइए, डिस्क पे क्लिक करके अपलोड कर दीजिए। मैंने क्या बोला कि एक बार आपको अपना जो React का प्रोजेक्ट है उसको प्रोडक्शन रेडी के लिए deploy I mean production ready वाला कोड बनाना पड़ता है। एक बार वो फोल्डर बन गया, बस उसी को ही जगह जगह आपको कॉपी पेस्ट करना है। ये मेरा बन के रेडी, ये सारा का सारा कोड मेरे React प्रोजेक्ट के अंदर होना है। फिलहाल अभी ये किसके अंदर है, डिस्ट के अंदर है, तो इसलिए मैंने सबको सिलेक्ट की। At the top we have this move वाला बटन, उस पर मैं क्लिक करूँगा, इस पर क्लिक कर दूंगा मेरा बेसिकली मेन होम पेज पे, एंड मैं मूव कर दूंगा, मेरा काम हो गया। अब ये डिस्क को आप डिलीट कर दो and this is it. So ये इतना ज़्यादा सिंपल था गाइस। अब ये जो पर्टिकुलर सब डोमेन जो अभी हमने क्रिएट की, ठीक है, domain, then we have this sub domain, ये जो पर्टिकुलर यूआरएल है इसको मैं कॉपी करूंगा, यहाँ पे मैं आऊँगा एंड पेस्ट कर दूंगा। So three two one and boom guys, see, तो ये है गाइस आपका एक्चुअल जहाँ पे मेरे पास डोमेन था H T M L codes dot online, मैंने वहाँ पे कर दिया। लेट्स से मेरा Thapa Technical डॉट कॉम, ठीक है, यहाँ पे आप React project dot com, React country dot com, world best React project dot com, जो आपको मन हो अपने सर्वर पे आप वो कर सकते हो, बस आपको डोमेन बाय करना पड़ेगा। डोमेन बाय भी नहीं करना है, सॉरी, वो तो आपको फ्री मिल जाएगा। ये बाय डिफॉल्ट आपका एस एस एल सर्टिफिकेट भी ऐड हो चुका है। एंड या सी मेरा ये देखो, ये मेरा आ, लाइव होस्ट भी हो गया यहाँ पे, ये मेरा लाइव होस्ट हो रहा है। तो इसका भी लिंक, नेटलीफाई का भी लिंक, दोनों मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आई होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। One more time, source code मैं बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। एंड अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो एंड अगर आपको गाइस मेरे सारे वीडियो सोर्स कोड चाहिए तो उसके लिए मैंने ये लिंक भी बना के रखा है, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। प्लीज़ इसको भी आप बाई जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो का लाइक टारगेट है सिर्फ और सिर्फ फाइव थाउजेंड लाइक्स में जो बता चुका हूँ आपको। एंड नेक्स्ट टारगेट है हमारा सब्सक्राइबर का वन मिलियन सब्सक्राइबर, हम ऑलमोस्ट सात लाख तो हो ही गया। तो प्लीज़ ये जितना हो सकता है उतना शेयर कर दीजिएगा। एंड इस सोर्स कोड बेसिकली प्रोजेक्ट कैसा लगा let me know in the comment section. And next आप किस पे देखना चाहते हो कमेंट करके जरूर बताइएगा। सो या गाइस, मुझे बहुत खुशी हुई कि आप अभी तक अगर देख रहे हो तो सल्यूट है आपको। तो गाइस मिलता हूँ मैं अब आपको कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.